नमस्कार, ET Now Swadesh पे हफ्ते के पहले कारोबारी सत्र में आपका स्वागत है। ये है खरा सौदा। मैं हूं मनीष मेंडू और मेरे साथ है मेरे सहयोगी दोस्त डिम्पी काला। हमेशा आप दिल्ली से देखते हैं, लेकिन आज मुंबई आए हैं क्योंकि बजट का हफ्ता है, सबसे खास हफ्ता है। और डिम्पी अगर हैं तो इस हफ्ते निश्चित रूप से काफी कुछ देखने को, सुनने को, समझने को मिलेगा।
हाँ मनीष, इस बीच ना बाजार भी थोड़ा ठीक हुआ है। एचडीएफसी के रिगार्डिंग खबर आ गई, आज गिफ्ट निफ्टी आपको थोड़ा ठीक दिख रही है, तो आप ना तैयारी कर लीजिए इस बार के हफ्ते की। जमकर आपके सामने हम इन्वेस्टमेंट्स के trade, trading call, swing trade हम रखने जा रहे हैं। और मैं ना आपको ये विश्वास के साथ कह सकता हूँ मनीष जी, बजट के बाद का तो मेरे को नहीं पता, लेकिन बजट से पहले ही पैसा बनने का बेहतरीन मौका है।
मतलब बजट का हफ्ता है, दमदार कमाई का हफ्ता है।
मैं कह रहा हूँ आपका बजट शुक्र बृहस्पतिवार को आ रहा है, बृहस्पतिवार तक आप इतना पैसा कमा चुके होंगे ET Now Swadesh को देख के कि आपको बजट की ज़्यादा तनाव नहीं रहेगा। ये तो मैं आपको गारंटी से बोल सकता हूँ। मैं इसकी वजह बता रहा हूँ, इसका डाटा है और ये हम एक एक करके आपके सामने रखेंगे सारे पॉइंट्स। लेकिन मैं पहले जरा चार बड़ी अहम खबरें आपकी स्क्रीन पर रखना चाहता हूं, जिसकी वो आप देखेंगे ना, ये सारी चीज़ें बड़ी इंपॉर्टेंट है। जैसा कि यूएस मार्केट्स में मिला जुला बंद हुआ है, गिफ्ट निफ्टी 130 पॉइंट ऊपर है। यूएस मार्केट जब तेज भी होता है ना, तब भी गिफ्ट निफ्टी 130 पॉइंट ऊपर नहीं होता। इसका मतलब कुछ तो ऐसी बात है जो इंडियन मार्केट्स को थोड़ा डीकपल कर रही है। ये इंपॉर्टेंट बात है। दूसरी बात, अगर नैस्डैक ऊपर से टूटा है तो भारतीय बाजारों के लिए भी पॉजिटिव ट्रिगर है। मैं आपको भी बताऊंगा क्यों पॉजिटिव ट्रिगर है, ये हम बात करेंगे। दूसरा, वेदांत, अदानी पावर, चोला माइक्रोटेक के कुछ नंबर्स आए हैं, अच्छे नंबर्स हैं, और उसमें एक नंबर येस बैंक का भी है, हमने लिखा नहीं, लेकिन येस बैंक के नंबर भी काफ़ी अच्छे हैं। देखिए, ट्रेडर्स और शेयर्स को भी लेते हैं, लेकिन येस बैंक में भी लिक्विडिटी काफ़ी अच्छी है और नंबर अच्छे आने से मतलब है। एक और ऐसा पॉइंट है मेरे पास जो आज मैं थोड़ा बैंक निफ्टी के फेवर में बोलूंगा, वो उसमें येस बैंक को भी डाउन करवाऊंगा, आपके साथ लिखवाऊंगा। दूसरा है आईटीसी, बजाज फाइनेंस, बीपीसीएल और एनटीपीसी के नंबर्स हैं, ये बड़े नंबर हैं, सारी आई ये निफ्टी की कंपनीज हैं और इन सब का भी इंपैक्ट मार्केट पे आएगा। देखिए, नंबर्स का इंपैक्ट अच्छा आने पे ना आज रिवॉर्ड मिल सकता है और आने वाले दिनों में भी मिल सकता है, तो इसलिए आप नंबर्स को अब बिल्कुल इग्नोर ना कीजिएगा। हम ET Now Swadesh पे आपके सामने रखेंगे। और एक तो पॉलिटिकल स्टेटमेंट आई है और मनीष उसके बारे में आपको थोड़ा सा डिटेल भी दे देंगे। जो नीतीश कुमार ने आरजेडी को छोड़कर एनडीए का दामन थाम लिया, यूपी और बिहार से ही कहते हैं कि दिल्ली का राजपाट बनता है। क्या ये जो गठबंधन नया हुआ है ये राजपाट को पुख्ता कर रहा है कि 2024 में किसका राज और किसका विपक्ष आने वाला है? तो थोड़ा इसके बारे में भी समझेंगे। चार अहम ट्रिगर हैं जिसके सामने हम आपके सामने कुछ कुछ पॉइंट्स रखेंगे।
निश्चित रूप से डिम्पी, और डिम्पी जो आप 130 अंक गिफ्ट निफ्टी की बात कर रहे हैं ना, उसमें ये मान के चलिए कि 30-40 पॉइंट की तेजी ना, ये पॉलिटिकल फैक्टर है।
अच्छा,
कहीं ना कहीं इंडिया गठबंधन जितना कमजोर होगा, फायदा किसको होगा? एनडीए और बीजेपी को होगा। और बिहार की राजनीति में अगर बीजेपी मजबूत होती है, नीतीश आते हैं साथ में, तो कहीं ना कहीं ये संभावना और प्रबल हो जाएगी कि लोकसभा का चुनाव वो जीतेंगे, अच्छे बहुमत से जीत सकते हैं। और ये कहीं ना कहीं मुझे लगता है गिफ्ट निफ्टी में 30 से 40।
मतलब आप ये कह रहे हैं कि जो बीजेपी को थोड़ा मुश्किल होता है, एनडी को थोड़ा मुश्किल होता है, एक रास्ता और आसान हो गया, तो एक नॉच और गिर गया, हमने एक ब्रेकआउट कर दिया एक और।
पॉइंट की और आसान हो गया और जीत और एक नॉच नीचे और गया, बिल्कुल बिल्कुल। और ये कहीं ना कहीं एक मौका उनको और दे रहा है कि हाँ और आप आगे बढ़ सकते हैं आसानी से।
ठीक है, ये इंटरेस्टिंग है। हम इस पॉलिटिकल चर्चा को थोड़ा सा और भी आगे विस्तार से बीच बीच में करते रहेंगे बातचीत, लेकिन एक काम करें, पहले विश्वमोहन से जुड़ लेते हैं और विश्वमोहन से हम जरा कुछ अहम ट्रिगर यानी कि जो ग्लोबल मार्केट्स वगैरह के हैं वो एक बार जरा समझ लेते हैं। विश्वमोहन जरा बताएं आप। Good morning.
Good morning Dimpy और मनीष जी, आप दोनों को। अब सबसे पहले बात अमेरिकी बाजारों से करेंगे, क्योंकि पिछला हफ्ता अमेरिकी बाजारों के लिए कुछ डेटा ड्रिवन था। एक तो जीडीपी नंबर बाजार को लग रहा था कि दो परसेंट के आसपास चौथी तिमाही में इकोनॉमी ग्रो की है, लेकिन 3.3 परसेंट का आया। ये काफी अच्छे नंबर थे और यही वजह थी कि बहुत सारे ऐसे सेक्टर्स थे जहां पर सपोर्ट मिला। कच्चे तेल में भी यही तेजी आई। एक और आंकड़ा जो चीन की तरफ से आया, आरआरआर में उन्होंने आधे परसेंट की कटौती की, हालांकि ये कटौती पांच फरवरी से लागू होगी। लेकिन इस हफ्ते के लिए अहम ट्रिगर क्या है अमेरिकी बाजारों में, वो है कल से एफओएमसी की बैठक दो दिनों की शुरू होगी और बुधवार को दरों पर फैसला आएगा। और हालांकि 97 परसेंट ट्रेडर्स यही मानकर चल रहे हैं कि दरों में कोई बदलाव नहीं होगा। दरों में कटौती को लेकर मार्च तक इंतजार कम से कम करना पड़ेगा। हालांकि मार्च को लेकर भी बाजार उतना उम्मीद नहीं लगा के रखा है। कुछ और अहम आंकड़े आने वाले हैं जो रिजल्ट्स ड्रिवन, काफी रिजल्ट्स आने वाले हैं यूएस मार्केट में। पांच बड़ी टेक कंपनियों के नतीजे आने वाले हैं, जिसमें Alpha Tech, Meta, Apple, Microsoft, Amazon जैसी कंपनियों के नतीजे इस हफ्ते जारी रहेंगे। इसके अलावा बोइंग और मर्क के भी नतीजे जारी किए जाएंगे, तो उस आधार पर बाजार चलेंगे। लेकिन एक अहम ट्रिगर जो घरेलू बाजार के लिहाज से काफी जरूरी है वो है कच्चा तेल, जहां करीब करीब पांच परसेंट की तेजी हफ्ते भर में आ चुकी है। चौरासी डॉलर के करीब ब्रेंट क्रूड का भाव जा चुका है। तीन वजह है, एक तो ये कि चाइना में लगातार राहत पैकेज, दूसरा यूएस में जो जीडीपी के अच्छे नंबर्स हैं तो डिमांड को लेकर सपोर्ट मिल रहा है, तीसरा जो सबसे अहम ट्रिगर है वो है ईरान बैक मिलिटेंट ग्रुप की तरफ से जॉर्डन में अमेरिकी सेना पर हमला हुआ है, तीन सैनिक के मारे जाने की खबर है, उससे चिंता बढ़ी है। साथ ही लाल सागर में जिस तरह से ऑयल टैंकर पर फिर से हमला हुआ है उससे भी तनाव काफी बढ़ा है और उससे कच्चे तेल को सपोर्ट मिल रहे हैं। तो ओवरऑल आप देखें तो बाजार के लिए, घरेलू बाजार के लिए ज्यादातर ग्लोबल संकेत अच्छे हैं। एक चिंता की बात कच्चे तेल को लेकर है।
निश्चित रूप से शुक्रिया विश्वमोहन ये जानकारी देने के लिए। टिम्पी, एक चीज़ समझना चाहते हैं, सारे संकेत तो ठीक ठाक ही हैं, क्रूड में जो तेजी आई है ना वो कहीं ना कहीं थोड़ी चिंता बढ़ा सकते हैं, या हमारे घरेलू संकेत इतने मजबूत हैं जो बाजार को गिरने नहीं देंगे?
बिल्कुल नहीं है, मैं बिल्कुल पहले बोल रहा हूँ, बिल्कुल भी नहीं है। और उल्टा ये तो अच्छा है क्रूड के अंदर तेजी आना। देखिए चाइना जो काम कर रहा है ना, वो अपनी इकोनॉमी को बचाने के लिए कर रहा है। और विश्वमोहन अभी बता भी रहे थे, मैं सुन रहा था, मैंने सारे पॉइंट्स लिखे भी, उसके अंदर यूएस फेड की, विश्वमोहन ठीक है ना, यूएस फेड की बैठक है एक तारीख को जिसमें स्टेटमेंट आने हैं।
जी, जी,
आप ये सोचो एक तारीख को आप बजट में हो, सुबह आप बजट देखोगे, शाम को यूएस के फेड का बयान का बयान देखोगे, और यूएस की फेड का बयान बहुत इंपॉर्टेंट है। उससे पहले चाइना ने जो रेट कट किया है और अपनी इकोनॉमी को स्टिमुलस दिया। आपको मैं एक और बताऊं, विश्वमोहन ने शायद उसको नोटिस नहीं किया होगा क्योंकि थोड़ा ट्रेडिंग पॉइंट ऑफ व्यू से शॉर्ट सेलिंग के ऊपर रेगुलेशंस बढ़ा दिए चाइना के अंदर, यानी कि अगर आप शॉर्ट सेलिंग अब उतनी आसानी से नहीं कर सकते आप।
समझ उसको
तो ये मार्केट को ठीक करने का, इकोनॉमी को ठीक करने का एक बेहद अच्छा पॉइंट है। तो ग्लोबल मार्केट के अंदर चाइना वाला फैक्टर, यूएस फेड के एक तारीख को बैठक होना, और एक बात मेरे को बताइए मनीष जी, आप 80 डॉलर से चौरा नब्बे डॉलर तक तो आपको चिंता वैसे ही नहीं होनी चाहिए क्योंकि गवर्नमेंट ने डिस्काउंट किया हुआ है।
मैंने बेसिकली मैंने सवाल इसलिए पूछा कि मुझे भी लगता है चिंता की बात नहीं है। कुछ लोग कहने लगते हैं ग्लोबल व्यू के नाम पे कि नहीं नहीं बहुत चिंता की बात है, आप थोड़ा सचेत हो जाइए, थोड़ा डरिए, ऐसा तो बिल्कुल कुछ नहीं है ना।
बिल्कुल नहीं है, बिल्कुल नहीं है, बिल्कुल नहीं है, बिल्कुल नहीं है। देखिए आपका टेम्परेचर 98 तो होना ही चाहिए ना।
बिल्कुल।
आप बोलो नहीं मेरा टेम्परेचर 98 नहीं है, जैसे 90 कर दो सर, बीमार हो आप फिर भी। अगर आप 102 पे हो तब भी आप बीमार हो, तो आपका एक टेम्परेचर मेंटेन होना ही चाहिए, जिसको हम 98 का टेम्परेचर अपनी बॉडी का कहते हैं, 99 कहते हैं। तो सेम क्रूड का भी है, आपको एक रेंज तो मेंटेन करेगी, अति गिर जाएगा तो वहां भी दिक्कत है, अति चल जाएगा वहां भी दिक्कत है। तो अति हर चीज़ की बुरी होती है। फिलहाल हम अति में नहीं है, हम बिल्कुल औसतन रेंज में, इसलिए क्रूड वाले फैक्टर को डिस्काउंट करके चलिए।
तो सीधे तौर पे क्रूड को लेकर बहुत चिंता करने की बात नहीं है। अब तक हमने दो तीन मुद्दों पर चर्चा की, फटाफट आपको बताता हूँ। सबसे पहले डिम्पी ने बताया कोई चिंता की बात नहीं, संकेत सारे अच्छे देखने को मिले। ग्लोबल फंड पे जो बातें हुई उसमें भी सारे संकेत अच्छे देखने को मिले। अब इसके बाद समझते हैं डिम्पी से कि क्या होगा निफ्टी बैंक निफ्टी। उससे पहले मैं फटाफट कुछ बातें आपको बता दूं। चूंकि बजट का हफ्ता है तो इस हफ्ते ये पूरी संभावना है कि बाजार में काफ़ी ज़्यादा उतार चढ़ाव देखने को मिल सकता है। निफ्टी बैंक निफ्टी का रेंज हो सकता है बहुत बड़ा देखने को मिले, निफ्टी का रेंज हो सकता है सात सौ से लेकर हज़ार अंकों का देखने को मिले। बाकी डिम्पी भी थोड़ी देर बताएंगे भी आपको। निफ्ट बैंक निफ्टी की बात की दो हज़ार से लेकर तीन हज़ार तक का रेंज देखने को मिल सकता है। चूंकि बजट है तो उससे पहले हमने देखा था बीते हफ्ते ना थोड़ी एग्रीकल्चर शेयर में खरीदारी देखने को मिली थी। उम्मीद की जा रही है कि इस बार बजट में ना किसानों को लेकर खासतौर पर सम्मान निधि योजना में थोड़ी अगर बढ़ोतरी की जाती है तो एग्रीकल्चर स्टॉक्स इस हफ्ते थोड़ी तेजी दिखा सकते हैं। कुछ रियल्टी कंपनियों के नतीजे बेहतर, बेहतर देखने को मिले हैं। हमने देखा पिछले कुछ दिनों की गिरावट में ना रियल्टी स्टॉक्स बहुत टूटे हैं, वहां एक मजबूत बाउंस बैक इस हफ्ते देखने को मिल सकता है, आप वहां पे नजर बना के रख सकते हैं। इसके अलावा जनवरी के ऑटो बिक्री के नंबर्स आएंगे इस हफ्ते, उसका ट्रिगर कहीं ना कहीं आज से देखने को मिल सकता है। ऑटो स्टॉक्स में आपको सीधे तौर पे इस हफ्ते हलचल देखने को मिल सकती है। और आखिर में जिसकी बात मैंने भी थोड़ी देर पहले डिम्पी के साथ चर्चा में की कि कहीं ना कहीं नीतीश सरकार का एनडीए के साथ आना बाजार के लिए एक पॉजिटिव ट्रिगर है। तो ये मोटा मोटी कह सकते हैं कि लब्बो लुबाब है आज के बाजार का। अब बात करते हैं सबसे काम की एफएनओ की। डिम्पी, आज से हम लोगों ने एफएनओ को लेकर कुछ बड़े बदलाव किए हैं। होता क्या है ना अक्सर कि लोग दस टारगेट देते हैं, पांच टारगेट देते हैं, लगातार ज्ञान दिए जा रहे हैं, दस मिनट पंद्रह मिनट बीस मिनट, समझ में नहीं आती है चीजें। इसलिए स्वदेश ने आज से एक पहल किया है, रैपिड फायर राउंड के तौर पे हम समझने की कोशिश करेंगे कि वायदा बाजार में क्या करना चाहिए। और शुरुआत जो है ना दस सवालों से करेंगे। पहला सवाल तो यही डिम्पी समझना चाहते हैं कि जो एफ I की होल्डिंग है और जो बदलाव हो रहे हैं वो क्या संकेत दे रहा है।
देखिए आपने अच्छा किया क्योंकि हम भी अपनी बात को अच्छे से रख पाएंगे और आपके जो क्वेश्चंस हैं वो सारे मेरे को लग रहा है इन्वेस्टर्स के और व्यूअर्स के क्वेश्चंस होंगे, तो उसके जवाब होंगे। देखिए ये पहला क्वेश्चन ही बहुत धमाकेदार है। एफ I की होल्डिंग करीब इक्कीस परसेंट आ गई है। एफ I की होल्डिंग का मतलब क्या है, इक्कीस परसेंट का मतलब क्या है, जरा मैं आपको क्लियर कर देता हूँ। देखिए एफ I और लॉन्ग और शॉर्ट करके मार्केट को चलते हैं।
एफ I का अमूमन इंडियन मार्केट्स पे पंद्रह परसेंट से नीचे नहीं जाते औसतन, यानी को तो नौ भी गए हुए हैं वो, ठीक है, लेकिन वो तो एक दिन का ट्रेड होता है, वो वन डे होता है, अगले दिन ही ठीक हो जाता है। तो औसतन मैं पंद्रह परसेंट मान के चलता हूँ, ये एवरेज आता है। अब ऑलरेडी वो बीस परसेंट पे आ चुके हैं, इक्कीस परसेंट पे आ गए, तो शॉर्ट करने का ट्रिगर नहीं रहा। शॉर्ट किसको करेंगे? बैंक को करेंगे, बैंक तो तोड़ चुके हैं वो एच डी एफ सी की हेल्प के साथ, वेटेज के साथ। तो शॉर्ट किसको करेंगे, किस सेक्टर को करेंगे? सामने बजट जैसा ट्रिगर है, फेड की बैठक का ट्रिगर है, ग्लोबल मार्केट्स ठीक हो रही हैं। तो एफ आई का जो इक्कीस परसेंट का भी लॉन्ग पोजीशंस आ गया है ना, ये एक पहला बेस बताता है कि एफ आई अब शॉर्ट नहीं करेंगे। आप मनीष जी कुछ ऐसे सोचिए कि आ, आपने कोई चीज़ बेचनी है और आप बेचते गए बेचते गए बेचते गए बेचते गए, लेकिन आपको पंद्रह चीज़ घर भी लेके जानी है, ठीक है। तो आपके पास सौ चीज़ थी दुकान पे बेचने के लिए, तो आप पंद्रह चीज़ अपने घर भी लेके जानी, भाई आप बीस पे आ गए ऑलरेडी, आप पांच ही बेच सकते हो और आपको फिर से दुकान भरनी पड़ेगी।
कहीं तो रुकेंगे। हाँ।
वो आज नहीं भरोगे तो कल भरोगे, कल नहीं तो तीन दिन बाद भरोगे। तो यही एफ आई का नंबर है। आपको यहाँ पे जो इक्कीस परसेंट अभी दिख रहा है लॉन्ग पोजीशंस है, ये आपको शॉर्ट करने से रोक रहा है।
तो ये मतलब ये एफ आई का जो पोजीशन ये कुशन दे रहा है यहाँ से कि हाँ अब आप बिकवाली मत कीजिए, तेजी के सौदे कीजिए। तो निफ्टी में अगर लॉन्ग करना है, जिनके पास लॉन्ग पोजीशन वो करे क्या फिर?
देखिए आज से शुरुआत तो कर सकते हैं धीरे धीरे। मैं पहले उनके बाद बताऊंगा जिनके पास ऑलरेडी पोजीशन है। जैसे आप मेरे से पूछ रहे हैं कि जिनके पास ऑलरेडी पोजीशन है वो क्या करें, तो जिनके पास पोजीशंस है ना वो बिल्कुल बने रहें, उनको इस समय बाहर नहीं आना। पहला पॉइंट तो देखिए, बाहर आने के दिन अब गए, बाहर आने के स्टॉप लॉसेस हमने ही आपको बताए। मार्केट अगर नीचे आया, हमने ही आपको सबसे पहले नोटिस कराया कि बाईस हज़ार के ऊपर सबका रिस्क रिवॉर्ड खराब है, जो खरीद रहा है वो भगवान की कृपा से खरीद रहा है, हमको नहीं पता कैसे खरीद रहा है, वो डाटा तो अलाउ ही नहीं कर रहा था। लेकिन फिर भी मैं बोलूंगा जिनके पास पोजीशंस है वो बिल्कुल बने रहें, बीस परसेंट और खरीदें। आप बोलेंगे निम्पी जी एक सौ बीस पॉइंट ऊपर है मार्केट, फिर भी आप बीस ही परसेंट बोल रहे हो। यस, मैं बीस परसेंट इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि बाजार अभी शॉर्ट कवरिंग की हेल्प से ऊपर आएगा। शॉर्ट कवरिंग शॉर्ट लिव्ड होती है। अभी आप पूरा माल ना खरीदो, आपका टारगेट क्या होना चाहिए इक्कीस पांच सौ, हो सकता है गैप के साथ मिल जाए, ये पार होगा तो इक्कीस आठ सौ पे जाना, बस इससे ज्यादा नहीं। इक्कीस आठ सौ आगे चेक करेंगे डाटा को, समझ में आएगा तो आपके सामने रखेंगे, एक्सपर्ट्स की हेल्प से भी आपको बताएंगे। फिलहाल इक्कीस हजार का स्टॉप लॉस लगा दो। बड़े सौदे भी नहीं लेने चाहिए, रुक रुक के सौदे लेने चाहिए। बीस परसेंट इसलिए मैंने बोला, नहीं तो मैं कहने को अस्सी परसेंट भी बोल सकता था।
तो दो चीज़ें क्लैरिटी होगी डिम्पी। पहला कि चूंकि एफ आई की पोजीशन कम है इक्कीस परसेंट के आसपास, तो तेजी के सौदे बनने चाहिए। तेजी कीजिए लेकिन बीस परसेंट से ज़्यादा नहीं कीजिए। अगर आपको सौ रुपये लगाने हैं तो आज बीस रुपये ही लगाइए, बाद में हम लोग बताएंगे ना कि और आपको क्या करना है। अब चलिए निफ्टी की बात होगी, बैंक निफ्टी में क्या करें फिर?
देखिए जिनके पास बैंक निफ्टी की पोजीशन है वो भी बने रहे। एक और चीज़, बैंक निफ्टी वालों को ना ज़्यादा प्रॉब्लम हुई है, उनके टूटी भी बैंक निफ्टी ज़्यादा है, तो अभी बैंक निफ्टी वालों को अपनी पोजीशंस में बने रहना है। जिनके पास लॉन्ग पोजीशन है, जो हिम्मत करके आए हैं कि हमने बैंक निफ्टी को होल्ड कर रखा है, मैं बोलूंगा बीस नहीं इसमें तीस परसेंट खरीदो। वजह एच डी एफ सी हो सकता है, वजह येस बैंक जैसे नंबर्स हो सकते हैं, वजह कुछ और बैंकिंग के नंबर्स हो सकते हैं। तो जो बुरी चीज़ है वो शायद धीरे धीरे करके बैंक निफ्टी डिस्काउंट कर रहा है। एक पॉइंट मैं और क्लियर कर दूं बैंक निफ्टी के अंदर ही, यहाँ पर ओपन इंटरेस्ट बहुत अच्छा होके आया और प्रीमियम साढ़े पाँच सौ पॉइंट का होके आया है। ये सब चीज संकेत बता रहा है कि बैंक निफ्टी यहाँ से चल सकता है, आज गैप के साथ भी खुलेगा, लेकिन 30 परसेंट ही लेना है। पहला आपका टारगेट पैंतालीस पाँच सौ तक का ही होना चाहिए, इससे ऊपर भी टारगेट मत रखो। अगर रखना तो फिर छियालीस हजार भी रख लेना, लेकिन पैंतालीस पाँच सौ चेक करने पर रखना। स्टॉप लॉस आपका चौवालीस हजार होना चाहिए जिनके पास पुराना बैंक निफ्टी है।
सिंपल निफ्टी में 20 परसेंट, बैंक निफ्टी में 30 परसेंट।
तीस परसेंट।
अब समस्या ये है कि हम 143 पॉइंट ऊपर खोलना है, 135 पॉइंट। जिन लोगों ने शॉर्ट के सौदे बनाए होंगे, कुछ लोगों ने तो बनाए होंगे। आपने, मुझे याद है जब मैं क्लोजिंग देख रहा था कल तक, तो आपने कहा था मत लेके जाइए, तीन दिन की छुट्टियां हैं, घर आराम कीजिए।
यस यस
लेकिन कुछ लोग को ट्रेड करना तो वो लेके जाएंगे ही जाएंगे, चाहे लाख कोशिश कीजिए आप। उन लोगों को जिन्होंने निफ्टी में शॉर्ट पोजीशन बनाया वो क्या करे आज?
देखो, जिनकी निफ्टी के लॉन्ग शॉर्ट पोजीशन है, देखिए उनकी गलती नहीं है। बाजार के अंदर यही होता है, बाजार थोड़ा कई बार चौंका भी देता है, क्योंकि आपको पता था कि सीरीज के बाद तीन दिन की छुट्टी, आज तो पहला दिन है ट्रेडिंग का सीरीज का, एक्चुअली में फेब का, क्योंकि आपने तो थर्सडे को जब सीरीज क्लोज की तो फ्राइडे का तो ट्रेडिंग सेशन ही नहीं था, तो ये तो वैसे नहीं बनता था कि आप शॉर्ट लेके जाओ। लेकिन फिर भी अगर आप लेके गए हैं तो आज फर्स्ट राउंड की इनकी ट्रैपिंग होगी। एक और भी चीज बता दूं मनीष जी, जिनके पास भी शॉर्ट पोजीशन है उनको भी सिस्टम से बाहर निकलने की जरूरत नहीं है, वो भी बने रहें। अब ये द्वंद्व होगा, ये आज फर्स्ट डे है द्वंद्व का, उस युद्ध का, अब कौन जीतेगा ये आपको आगे चल के पता लगेगा। लेकिन शॉर्ट वाले, मंदी वाले भी मार्केट के अंदर बने रह सकते हैं। एक चीज मैं बता दूं, अगर शॉर्ट वालों को ऐसा लग रहा है कि बाजार ऊपर आएगा हम फिर से शॉर्ट करें, वो ना करें, क्योंकि एफ I की लॉन्ग पोजीशंस ऑलरेडी बीस इक्कीस परसेंट पे आ चुकी है। तो आप लॉन्ग शॉर्ट और ना करें, जो है उस पर बने रहें। आपका स्टॉप लॉस क्या होगा? आपका स्टॉप लॉस होगा इक्कीस आठ सौ पहला, फिर बाईस हजार होगा, और अपने इक्कीस हजार तीन सौ वाले टारगेट पे साथ कायम रहें अपने आप। अभी उसको बदले नहीं, आप डरिए नहीं, घबराइए नहीं, अभी भी आपके हाथ में बाजी है, लेकिन वो बाजार तय करेगा कि किसको मैं ज्यादा बड़ा रिवॉर्ड दूंगा। और मेरे को लग रहा है बजट से पहले थोड़ा कुछ ना कुछ होगा जरूर।
तो निश्चित रूप से बजट से पहले कुछ ना कुछ होगा। शॉर्ट वालों के लिए बस ये है कि आपको टारगेट स्टॉप लॉस जो डिम्पी बता रहे हैं आपको उसको स्ट्रिक्टली फॉलो करना है। बैंक निफ्टी की बात करते हैं। बैंक निफ्टी में हमने देखा कि बीते हफ्ते जिन लोगों ने मंदी की, जहां मंदी की वहां से उनका पैसा बना, लगातार पैसा बनता रहा। hdfc bank में हमने देखा गिरावट थी देखने में। अब हाँ,
मनीष जी, इसको यहीं से रोक दो, जिसने जहां से मंदी की वहां से उसका पैसा बना। अब मंदी करने का समय नहीं है। अब बैंक निफ्टी के अंदर रिस्क रिवॉर्ड बेहद बेहद खराब हो गया, बेहद बेहद खराब हो गया। हमने एक समय ऐसा आया था जब हमने कहा था कि बैंक निफ्टी या निफ्टी क्यों चल रहा है हमें नहीं समझ में आता, हमारा तो डाटा अलाउ नहीं करता।
खुला बेचो, खुला बेचो।
आपने खुल्लम खुल्ला हमने बोला, हमें आया कि हमें समझ में नहीं आता, हमको हुड को समझ में नहीं आता, हमको बहुत सारी चीज समझ में नहीं आती, हम खुल्लम खुल्ला बोल देते हैं ऑनेस्टी के साथ। लेकिन अब मैं ऑनेस्टी के साथ बोलता हूँ, बैंक निफ्टी को शॉर्ट नहीं करना चाहिए, ये तो पहला पॉइंट है। इसलिए मैंने लिखवा दिया कि बैंक निफ्टी के शॉर्ट पोजीशन वाले इसमें बिल्कुल भी वो ना करें, नए शॉर्ट्स तो बिल्कुल ना बनाएं। हाँ, जिनके पास पुराना शॉर्ट पड़ा है, अब आते हैं जिनका पुराना शॉर्ट पड़ा है वो क्या करें। देखो पुराने शॉर्ट वाले भी बने रहो अभी, क्योंकि आपके भी स्टॉप लॉस ट्रिगर नहीं हुआ। जब तक स्टॉप लॉस ट्रिगर नहीं हुआ आप क्यों बाहर जाओगे, तो इसलिए आप बने रहो पुराने वाले, नए वाले बिल्कुल शॉर्ट ना करें, बिल्कुल भी शॉर्ट ना करें। एचडीएफसी उनका बेस बना सकता है, कोई और शेयर भी आ सकता है हेल्प करने के लिए, इसलिए बैंक निफ्टी पुराने वाले बने रहे।
138 पॉइंट का आप बता रहे हैं कि स्टॉप लॉस लगा ले पैंतालीस सौ का, चौवालीस आठ सौ छियासी पे हम छियासी आठ सौ
चवालीस हजार का स्टॉप लॉस, चवालीस हजार का एक स्टॉप लॉस लगा के रखें जिन्होंने खरीदना है
जिन जिन्होंने शॉर्ट जिन्होंने शॉर्ट कर जिन्होंने कर रखा उनके लिए पैंतालीस हज़ार का स्टॉप लॉस, एक सौ अड़तीस
उनके लिए पैंतालीस हजार पांच सौ का, पैंतालीस हजार से पैंतालीस हजार पांच सौ के बीच में कहीं भी अपना कंफर्ट का स्टॉप लॉस लगा लें, रिस्क के हिसाब से, रिस्क के हिसाब से।
स्टॉप अपने रिस्क के हिसाब से कितनी आप में रिस्क का पचाने की कितनी क्षमता रिस्क की उसके हिसाब से आप लगा लें, ठीक है।
हाँ हाँ हाँ
अच्छा, जो लोग तेजी करके सौदे गए उन्होंने भी तो कुछ ना कुछ किया होगा, किसी ने अगर बेचा है तो किसी ने खरीदा तो होगा ही, उनके लिए निफ्टी में क्या होगा आज के लिए?
हाँ। इक्कीस हज़ार आठ सौ पहला पड़ाव होगा, उसके बाद नहीं होगा। तो जिनके पास भी पुरानी पोजीशन है, लॉन्ग करके आए हुए हैं, पुराना लेके आए हैं माल, वो इक्कीस हज़ार पाँच सौ पे पहला काटें। हो सकता है इक्कीस पाँच सौ के हम गैप के साथ ही खोलेंगे, तो आप इक्कीस आठ सौ पे काटो। एक और चीज़ मनीष जी मैं क्लियर कर दूं सभी लोगों को, बजट से पहले अगर आपका इक्कीस आठ सौ आ जाता है ना, तो book the profit leave the market, बैठ जाओ बजट के लिए वेट करो अभी आप। और बैंक निफ्टी में अगर बजट से पहले पैंतालीस हज़ार पाँच सौ और छियालीस हज़ार दिखाता है, book the profit leave the market. Leave the market इस समय का मार्केट का मंत्र होना चाहिए। Book the profit leave the market, book the profit leave the market. वो वाला समय गया कि अब आप लो और बैठ जाओ,
नया एक आज से एक नया, इस हफ्ते के लिए एक नया लाइन कि जब जैसे इक्कीस हज़ार आठ सौ आ रहा, book the profit leave the market, मुनाफा लो और निकल लो।
leave the market, बैठ जाओ ना, आपको बाजार मौका देगा ना, पैसा लो और बुक के बाहर करो। अब एक बार बताओ आपको, मैं अगर 300 या 500 पॉइंट बैंक निफ्टी के आपको अगर चार दिन में या पाँच दिन में आपको मिल रहे हैं, तो आप एक महीने के लिए क्यों सौदा बनाओगे? आप मेरे को खुद बताओ ना, आपको 600 पॉइंट के लिए तो आए थे आप कमाने के लिए।
सही बात है। वैसे भी बहुत लोग बहुत लोग तो बजट के हिसाब से रणनीति बनाते हैं कि बजट के हफ्ते में पैसा कमाना है और निकल जाना है।
बृहस्पतिवार वीकली एक्सपायरी भी वैसे मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं, तो उससे पहले आप book the profit leave the market होगा।
बिल्कुल बिल्कुल।
इक्कीस आठ सौ पहला पड़ाव है, बैंक निफ्टी के लिए पैंतालीस हज़ार पाँच सौ है।
संकेत अच्छे हैं बैंक निफ्टी में, जिन लोगों ने लॉन्ग किया उनको भी पैसे अच्छे बन रहे होंगे आज। स्टॉप लॉस
हाँ, उनके अच्छे बनेंगे, लेकिन उनको अगर गैप का जिन देखो एक सब गैप गैप का है, गैप मिल रहा है उनको, तो वो एक राउंड का प्रॉफिट लेना चाहे तो ले भी सकते हैं, लेकिन उनको लग रहा है कि हाँ बैंक निफ्टी ज़्यादा टूटा है, हमको और वेट करना चाहिए, तो फिर पैंतालीस पाँच सौ तक वेट करो।
पैंतालीस पाँच सौ तक का बिट करना।
ये सेकंड टारगेट है पैंतालीस पाँच सौ।
अब दो सवाल और मैं जल्दी से लूंगा, वैसे तो आपने दस सवाल बोले हैं पर एक सवाल मैं और लूंगा आपसे जरूर। एक ये ये जो पीसीआर है, आईवी है, ये क्या संकेत दे रहा है? बहुत ट्रेडर्स ये समझना चाहते हैं, पीसीआर के आधार पर ट्रेड करते हैं, वो समझना चाहते हैं कि पीसीआर क्या संकेत दे रहा है। दोनों
देखिए पीसीआर कोई संकेत नहीं दे रहा, पीसीआर ये कह रहा है कि जो आप जैसे हो वैसे ही करोगे। आप गैप के साथ खुलोगे बहुत ज़्यादा नहीं जोड़ोगे, गैप डाउन खोलोगे बहुत ज़्यादा तोड़ोगे नहीं, क्योंकि इस समय क्या हो गया कि पीसीआर आके स्टेबल हुआ, लास्ट ट्रेडिंग सेशन में तीन परसेंट कम हुआ, सीरीज खत्म हो गई।
नहीं खुलोगे।
सीरीज के मिडल में या सॉरी सीरीज के एंड में पीसीआर की इंपॉर्टेंस बढ़ जाती है, स्टार्टिंग में उतनी नहीं होती, तो इसलिए इतने नहीं है, और वैसे भी वो नॉर्मल रेंज है।
अभी तो सीरीज की शुरुआत है, अभी तो सीरीज की शुरुआत है।
और रही बात विक्स की, सर देखिए इतना विक्स तो होगा ही ना। हाँ। अब आप बोलो कि हमको बजट भी इंजॉय करना है, हमको मार्केट की तेजी मंदी भी इंजॉय करनी है, और विक्स हम कर दें नौ का, तो ऐसे नहीं चल सकता ना।
बिल्कुल
वॉलेटिलिटी तो रहेगी और होनी भी चाहिए, होनी भी चाहिए, तभी पैसा बनेगा, तभी पैसा बनेगा।
बिल्कुल, तभी पैसा बनेगा, जब तक वॉलेटिलिटी नहीं होगी पैसा नहीं बनेगा। अब आखिरी सवाल, पिछले हफ्ते तो आपने कहा कि स्टॉक्स नहीं है, ऐसा मौका आया जब आपने कहा
हाँ, आज भी नहीं है। आप सवाल ना पूछे, मैं आज नहीं, आज इसलिए नहीं है क्योंकि आज ना गैप मिल रहा है।
ऐसा मत कीजिए,
एक बार हम मार्केट को ना खोलता हुआ देखना समझना चाहते हैं, उसके बाद जो सौदे होंगे आपके सामने बताते हैं ना सर। आईएफसी आपको बताया ना नॉन एफएंडो के अंदर कौन सारे शेयर्स आपको बताए, आज हम बताएंगे।
बीस परसेंट का सर्किट
हाँ, और मेहमान हमारे वेट कर रहे हैं। इनफैक्ट मेरे को लग रहा है हमने बहुत सारे सवालों के जवाब दे दिए, अब मेहमानों को भी जोड़ लेते हैं।
बार केवल आठ मिनट में आपने जो है ना ग्यारह सवालों के जवाब दिए, रैपिड फायर राउंड खेले। यही स्वदेश की खासियत है डिम्पी। अब बताइए।
हाँ, हम तो चाहते ही हैं। खैर, मेरे साथ मेहमान जुड़ चुके हैं, सोनी पटनायक हैं। लंबी छुट्टी के बाद वो हमारे साथ जुड़ रही हैं। वैसे बृहस्पतिवार को भी जुड़ती हैं। हमारा एक शो होता है डेरिवेटिव्स का बारह बजे, उसकी वो स्टार कंटेंडर हैं, लेकिन उन्होंने कहा कि नहीं, इस बार मैं बृहस्पतिवार को नहीं, मैं लॉन्ग वीकेंड पे थोड़ा छुट्टी चाहिए मेरे को, तो हमने भी उनको रिलीव कर दिया था। मितेश पंचाल भी हमारे साथ जुड़ रहे हैं, तो वो भी हमारे साथ जुड़ेंगे। और मितेश पंचाल के बारे में आपको एक खासियत बता दूं, मितेश पंचाल को ना आप कभी बीच बीच में सुनोगे बोलते हुए कि सिस्टम और मेथड उनका ये कहता है, ये जो सिस्टम और मेथड है ना, यही उनकी जान है। जब भी वो ये वर्ड का इस्तेमाल करें ना, सिस्टम और मेथड, ये कह रहा है, समझ लेना मितेश पंचाल की उस कॉल को आपको ड्रॉप नहीं करना, उसको पकड़ के रखना है। ये बात मैं दोनों मेहमानों की आपको मैं खासियत बता देता हूँ। हम भी आ, कम नहीं है, हम भी क्या करते हैं ना, मेहमानों के कीवर्ड्स को पकड़ लेते हैं और वहाँ से हमको आइडिया लग जाता है कि बुलिश कौन है और कहाँ पे बीरिश और कन्विक्शन लेवल क्या है। सोनी, बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच समय देने के लिए। Mitesh sir, thank you very much समय देने के लिए। आई होप आप अच्छे हैं, स्वस्थ हैं दोनों ही। नई सीरीज की शुरुआत कर रहे हैं, बजट वाला हफ्ता है। सोनी, आपसे शुरू करते हैं। हमको ऐसा लग रहा है कि धीरे धीरे करके मार्केट का बेस बन रहा है, शॉर्ट करने से बचें। और आपने हमको एक रिलायंस की कॉल दिलवाई थी, मेरे को अच्छे से याद है, और उसके लिए मैं आपका शुक्रिया अदा भी करूंगा क्योंकि आपने सिग्नल आने से पहले ही सिग्नल का सबसे बड़ा कंटेंडर रिलायंस की कॉल दिलवा के निवेशकों को फायदा पहुंचाया। मैम, जरा इंडेक्स के बारे में बता दीजिए, फिर हम आगे बढ़ते हैं स्टॉक्स के लिए।
जी गुड मॉर्निंग डिम्पी जी, मनीष जी, मितेश जी, सारे दर्शकों को।
मॉर्निंग।
आई थिंक जी आपने बहुत ही अच्छे से ऑलरेडी रोल ओवर डेटा के तौर से भी बहुत ही अच्छे से आपने एनालाइज करके इसको समझाया है। एंड मेरा भी व्यू वही मानना है कि fresh short positions current level में मत कीजिए, अवॉइड कीजिए। जी देखिए, रोल ओवर डेटा यही सजेस्ट करता है कि जो दिसंबर टू जनवरी सीरीज में लॉन्ग पोजीशंस रोल हुए थे वो आधे सीरीज में मिडवे स्टक हो गए हैं। सो वही पोजीशंस ये न भले वो आउट ऑफ फोर्स हो या फिर आउट ऑफ एक आउटलुक बना हुआ है, जो भी हो रीजन हो, बट वही पोजीशंस दोबारा पोजीशंस रोल ओवर हुए हैं from January to Feb series also. So ऐसा ये मानना नहीं है कि you know roll over positions जो बता रहे हैं कि यहाँ पे शॉर्ट पोजीशंस बने तो वो शॉर्ट पोजीशंस नहीं बने हैं। मोस्ट लाइकली बैंक निफ्टी 3500 पॉइंट के करेक्शन पे कोई भी फ्रेश शॉर्ट पोजीशंस नहीं बन सकते हैं। काफी ओवरसोल्ड ऑलरेडी अप्रोच हुआ है टेरिटरीज, काफी पैरामीटर्स, पीसीआर भी एक आप देख सकते हैं, टेक्निकल भी आप देख सकते हैं। इनफैक्ट आपने भी जो कहा है एफ आई के लॉन्ग शॉर्ट पोजीशंस वो भी ऑलमोस्ट ओवरसोल्ड टेरिटरी पे ही आया है। सो यहाँ से एक अच्छा बाउंस बैक लेने की संभावना काफी अच्छा है। सो, दोनों पोजीशंस अगर हम देखेंगे strictly on basis of roll overs, Nifty में भी अगर हम देखेंगे तो ऑलमोस्ट 81% का रोल ओवर हुआ है, जो कि तीन महीने से ज्यादा है। तीन महीने के एवरेज जहां पे 77-78% का एक एवरेज है, उससे ज्यादा है। बैंक निफ्टी में भी 77% का रोल ओवर्स हुआ है from January to Feburary series, तीन महीने का एवरेज 80% पे ही है। सो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्रूशियल डेटा समझने के लिए है कि इतना करेक्शन के बाद भी ऑलमोस्ट 77% के रोल ओवर्स हो चुके हैं। सो यहाँ पे fresh positions on the short side avoid कीजिए, ये शॉर्ट रोल ओवर्स नहीं है, ये out of force out of outlook positions roll हुए हैं।
वॉलेटाइल रहेगा डेफिनेटली, जैसे कि आपने भी कहा है कि काफी वॉलेटाइल रहेगा, बहुत आसानी से आपको वन साइडेड अप मूव नहीं देखने को मिलेगा, बट डेटा सजेस्ट करता है कि दोनों इंडिसेस में लिमिटेड डाउनसाइड है। मेरे ख्याल से निफ्टी में अगर हम देखेंगे तो 21,000, 20,900 का बहुत ही क्रूशियल सपोर्ट है जो कि सीरीज को एक डिफेंड कर सकता है। बैंक निफ्टी में एकदम, अ, अपने सपोर्ट के पास है, 44,000 का एक अच्छा सपोर्ट है। सो मेरे ख्याल से दोनों सपोर्ट से बाउंस कर सकता है। सो थोड़ा सा कॉशियसली मेंटेन कीजिए बिकॉज इंट्राडे स्विंग्स आपको दिख सकते हैं वॉलेटिलिटी के तौर से, बट बहुत ज्यादा घबराने की भी बात नहीं है यहाँ पे। मेरे ख्याल से लिमिटेड डाउनसाइड रहेगा, वॉलेटाइल स्विंग्स रहेगा, थोड़ा सा पेशेंस, पेशेंटली और कॉशियसली आप ट्रेड कर सकते हैं अगर इंडेक्स की बात करें तो।
एग्री, आप भी यही कह रहे हैं कि अभी शॉर्ट करने से बचें, थोड़ा दम रखें, वापस मार्केट के अंदर आएगा। मितेश सर, ऑलरेडी इंडेक्स पे काफ़ी चर्चा हो गई है, हम स्टॉक्स का वेट कर रहे हैं। आपसे मैं शुरुआत कर रहा हूँ, श्री गणेश कर रहा हूँ सर। मितेश सर, आपके स्टॉक्स कौन से हैं? तीनों स्टॉक्स का नाम बता दीजिए, टिपिकली आप तीन देते हैं।
एग्जैक्टली डिम्पी जी, मनीष जी और सोनी जी, गुड मॉर्निंग। और डिम्पी जी, बहुत ही सतर्क तरीके से आप जो है वो इंफॉर्मेशन रखते हैं, तो बहुत कम एंकर होते हैं कि जहां पे सुन के हमको मार्केट का व्यू पता चल जाता है।
Thank you, thank you,
आपका मैं बहुत सालों से ट्रैक कर रहा हूं, तो आप जिस तरीके से रखते हो ना चीजों, तो चीजें रखते हो ना कंबाइन कंपाइल करके, सामने वाले को बहुत सतर्क रह के ही जवाब देना पड़ता है, एरा गेरा आपके सामने चल ही नहीं सकता सर।
thank you. <laughs> नहीं सर, नहीं ऐसा नहीं है sir.
आपके, आपके नहीं, मैं मैं ऑनेस्टली, ये this is an honest confession.
Thank you very much sir.
देखिए सर, आपका रोल बहुत बड़ा है क्योंकि क्वेश्चन आपके साइड से आता है, ठीक है?
Yes
तो जैसे क्वेश्चन आएंगे सामने वाला आंसर ऐसे ही देगा।
जी जी
सतर्क क्वेश्चन आएंगे तो आंसर ऐसा ही होगा, ढीला क्वेश्चन आएंगे तो ऐसा आंसर ऐसा ही होगा।
जी
आप ना कोई भी शो का फॉर्मेट ले लो, सुबह में ले लो, शाम को ले लो या क्लोजिंग में ले लो, आप किसी को छोड़ते नहीं हो।
हाँ,
मतलब आपको जो निकलवाना होता है ना, आप उस तरीके से इस क्वेश्चन को रखते हो कि दर्शकों को सटीक आंसर मिले।
<laughs> नहीं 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 सर। जी जी, thank you,
तो यही खास, खासियत है सर आपसे आ, आपसे बात करने की।
thank you sir, thank you.
आ, सर जहां तक जहां तक सवाल है आ, सिस्टम और मेथड के ऊपर कॉल्स का, तो मिड कैप में आपने सही फरमाया, तीन कॉल्स है और मिड कैप में जबरदस्त एक्शन है और हमें लग रहा है कि ट्रेंड रिवर्सल तीन स्टॉक्स में आया है। देखिए अभी होल्डिंग कंपनी बहुत ही स्ट्रांगली आगे बढ़ेगी, तो हमें लग रहा है चोला होल्डिंग जो है वो 1080 के ऊपर बहुत ही स्ट्रॉन्ग ब्रेकआउट मिला है, 1102 का क्लोज है, तो चोला फाइनेंशियल होल्डिंग लेना है। 992.25 के स्टॉप लॉस से टारगेट रहेगा आपका बारह सौ पंद्रह रुपए पचहत्तर पैसा। दूसरा जो है वो with in the bearing sector, हमने पहले भी एक स्पेशल रिपोर्ट निकाली थी, लेकिन ये आ, सिर्फ डिस्क्लेमर देना चाहूंगा कि मैन एंड बेरिंग में वॉल्यूम थोड़ा कम रहता है, लेकिन मैन एंड बेरिंग जो है वो बहुत ही स्ट्रॉन्ग पॉइज्ड है अपसाइड के लिए। 138 के ऊपर वीकली और मंथली चार्ट के ऊपर बहुत ही स्ट्रॉन्ग कंफर्मेशन आया है, तो 141.50 के ऊपर लेना है, 127.25 का स्टॉप लॉस, 155.55 का target. Last but not the least rain industry बहुत एक अंडर परफॉर्मर रहा है और ट्रेडर फेवरेट ये काउंटर रहता है कैश सेगमेंट में, ये फिर से सरफेस के ऊपर आया है। तो 172 के ऊपर एक स्ट्रॉन्ग कंफर्मेशन मिला है, तो 157.25 के स्टॉप लॉस से रेन इंडस्ट्री को लेना है। यहाँ पे टारगेट रहेगा 193.50 का।
तो सीधे तौर पर रेन इंडस्ट्रीज में खरीदारी करने की सलाह एक सौ तिरानवे रुपये का लक्ष्य होगा, एक सौ संतावन पच्चीस का आपको स्टॉप लॉस लगाना। सोनी, आपकी तरफ से कौन से ट्रेडिंग पिक्स होंगे आज के लिए?
जी, मेरा यहाँ पे एक ही स्टॉक पे मैं देना चाहूंगी बिकॉज ये बजट वीक रहेगा, थोड़ा वॉलेटाइल रहेगा। सो मेरा कन्विक्शन लार्ज कैप में ही एक ही स्टॉक में आ रहा है, वो है रिलायंस। रिलायंस को पिछले हफ्ते जैसे कि डिम्पी जी ने कहा था कि मैंने एक ऑप्शन में भी ट्रेड दिया था और वो चला भी है वहां से, एंड इनफैक्ट यहाँ से और भी अपमूव लग रहा है। सो रिलायंस आप करंट लेवल पे बाय कर सकते हैं। हल्की फुल्की का डिक्लाइन दिखता है टुवर्ड्स 2700 या 2690 के रेंज में, उस रेंज पे भी आप एंटर कर सकते हैं। 2640 का बहुत ही अच्छा सपोर्ट है, वो 2640 का ही लेवल है जहां से हमने दो हफ्ते पहले एक अच्छा ब्रेकआउट देखा था रिलायंस में। सो 2640 स्टॉप लॉस मेंटेन कीजिए और टारगेट्स वंस अगेन 2800 के लिए आप देख सकते हैं।
रिलायंस आपकी तरफ से हो गया, Rain, man man bearing, man and bearing और एक चोला होल्डिंग्स, ये तीन इनफैक्ट चार शेयर हो गए। और रिलायंस की कॉल के लिए मैं ऑलरेडी आपको मैम थैंक यू भी कर चुका हूँ, आपने सत्ताईस सौ के स्ट्राइक प्राइस वाली कॉल आपको दिलवाई हुई है, आज गैप मिलेगा। एक और चीज़, मैम ने टारगेट दिया है सत्ताईस अस्सी का, सत्ताईस अस्सी आपको स्क्रीन पे दिख जाए या सत्ताईस पचास भी दिख जाए, कॉल में पैसा बन जाएगा। मैम को थैंक यू करना, उनको ट्विटर पे फॉलो कर लेना, उनको आप कॉन्ग्रेचुलेशन दे देना और प्रॉफिट बुक करके बाहर निकल आना, ठीक है। तो ये रिलायंस इंडस्ट्रीज के टारगेट और स्टॉप लॉस भी हमने आपके लिए लिख दिए हैं स्क्रीन पर। आगे बढ़े, अर्निंग्स का सीजन भी है, 26 तारीख को ज़्यादा नंबर्स नहीं आए थे, 27 तारीख को आए, उस दिन था सैटरडे, तो नंबर्स थोड़े कम है बट बहुत काम के हैं। पूजा त्रिपाठी को अपने साथ जोड़ते हैं और उनसे जरा उन नंबर्स के बारे में आइडिया लेते हैं। पूजा गुड मॉर्निंग, बताएं एक तो दिल्ली की सर्दी कैसे है वो बता दो, साथ ही नंबर्स भी बता दो।
<laughs> नहीं, सर्दी तो बहुत ज़्यादा पड़ रही है, सही समय पर आप मुंबई पहुंच चुके हैं। आ, अभी दो तीन दिन से काफ़ी ठंड बढ़ रही है, तो हाँ ये तो क्लाइमेट का असर है ही।
<laughs>
लेकिन आ, आपने नतीजों की बात की, नंबर्स हमने तीन कैटेगरी में डिवाइड किया। पहले तो जो अनुमान से बेहतर और स्ट्रॉन्ग नंबर्स आए हैं, फिर इनलाइन और फिर हम कमज़ोर नतीजों की बात करेंगे, क्योंकि नंबर्स ढेर सारे थे इसलिए कुछ ही नंबर्स पर फोकस करेंगे जिसका कि आज एक्शन दिख सकता है। तो शुरुआत सबसे पहले अदानी पावर से, नंबर्स अनुमान से बेहतर, आय में बहत्तर परसेंट की ग्रोथ और कामकाजी मुनाफा जो था वहां पर 240 परसेंट की ग्रोथ देखने को मिली है, मुनाफे में भी एक बड़ा जंप, तो अनुमान से बेहतर नतीजे अदानी पावर के। वेदांता के भी नतीजे काफी अच्छे हैं, क्वार्टर ऑन क्वार्टर इन नतीजों का एनालिसिस करना होगा। नतीजे अनुमान से बेहतर और आय में जो ग्रोथ आई है उससे जो प्राइसेस है वहां से भी सपोर्ट मिला है। आय में एक गिरावट जरूर है लेकिन अनुमान से बेहतर नंबर नजर आ रहे हैं। घाटे से मुनाफे में आ चुकी है कंपनी और मार्जिन के फ्रंट पर भी देखेंगे तो चौबीस परसेंट जो कि हम एस्टिमेट कर रहे थे उसी के मुताबिक नंबर्स देखने को मिले।
चोलामंडलम इन्वेस्टमेंट के नतीजे भी बहुत ही स्ट्रांग है। ब्याज से आय में 35 परसेंट की ग्रोथ और एसेट क्वालिटी जो देखेंगे ग्रॉस एनपीए, नेट एनपीए दोनों में ही सुधार देखने को मिला है। क्राफ्ट्समैन ऑटोमेशन नंबर्स बहुत ही स्ट्रांग, आय में 50 परसेंट की ग्रोथ आई है, मुनाफा 41 परसेंट से बढ़ा है कंपनी का, कामकाजी मुनाफे में 40 परसेंट की ग्रोथ देखने को मिली। जेन टेक्नोलॉजीज आय में करीब 90 परसेंट की ग्रोथ है, कामकाजी मुनाफा एक सौ चौवन परसेंट बढ़ा कंपनी का और मुनाफे में 224 परसेंट की ग्रोथ देखने को मिली है। तो ये कुछ नंबर्स आए हैं जेन टेक्नोलॉजीज के भी, हर फ्रंट पे नंबर्स काफी स्ट्रांग देखने को मिले। आय में जो जंप था उससे सपोर्ट बाकी नंबर्स को मिला। अब बात करते हैं मैक्रोटेक डेवलपर्स की, यहाँ पर भी नतीजे मजबूत हैं। आय में पैंसठ परसेंट की ग्रोथ, कामकाजी मुनाफा 118 परसेंट से बढ़ा है कंपनी का और मुनाफे में भी करीब 24 परसेंट की बढ़त देखने को मिली है। अब बात करते हैं उन नतीजों की जो कि अनुमान के मुताबिक आए हैं। येस बैंक के नतीजे on the face of it बेहतर ही हैं। मुनाफे में 340 परसेंट की ग्रोथ, ब्याज से आय में मामूली ग्रोथ देखने को मिली। एसेट क्वालिटी जो हम बैंकों की देखते हैं वो फ्लैट ही रहे हैं, ज़्यादा कुछ बदलाव नहीं हुआ है, तो ये पॉजिटिव बात है येस बैंक के केस में। इंटेलेक्ट डिजाइन एरेना के नतीजे भी अनुमान के मुताबिक ही है और अच्छे नंबर्स नजर आ रहे हैं। आय में 16 परसेंट की ग्रोथ, मुनाफा 36 परसेंट बढ़ा कंपनी का और टाटा टेक्नोलॉजीज के नंबर्स भी इन लाइन ही रहे। आय में करीब डेढ़ परसेंट की ग्रोथ देखने को मिली है और मुनाफे में 6 परसेंट की ग्रोथ कंपनी ने दर्ज की है। अब बात करते हैं कमजोर नतीजों की, तो एसबीआई कार्ड्स एंड पेमेंट्स के नतीजे कमजोर नजर आ रहे हैं। आय में तीस परसेंट की ग्रोथ लेकिन बिलो एस्टिमेट्स और मुनाफे में भी मामूली आठ परसेंट की ग्रोथ कंपनी ने दर्ज की है। एयू स्मॉल फाइनेंस बैंक के भी नतीजे कमजोर आए हैं, मुनाफा घटा है क्योंकि प्रोविजनिंग में बढ़त देखने को मिली, इस वजह से मुनाफा घटा है साढ़े चार परसेंट। और एसेट क्वालिटी भी देखेंगे तो वहां पर भी बढ़त देखने को मिली ग्रॉस एनपीए और नेट एनपीए के आंकड़ों में, जिसका कि आज रिएक्शन स्टॉक में देखने को मिल सकता है।
मैंने आपको ऑलरेडी बता ही दिया कि सारे नंबर्स कैसे हैं। हमें एक प्लेट बीच बीच में ना आप दिखाते रहा करो कि कौन से अच्छे कौन से बुरे, ताकि थोड़ा फोटो भी खिंच पाए और लोग अच्छे से नोटिस कर पाए कि क्या ख़राब है और क्या ठीक है, क्योंकि नंबर्स एक जैसे दिखते होंगे सब, आपको एरो ऊपर नीचे ऊपर नीचे हो रही होगी, थोड़ा इसलिए क्लैरिटी मिल जाती है और कुछ नहीं है। एक काम करते हैं Pooja, thank you very much, और थोड़ा ध्यान रखिएगा ठंड ज़्यादा दिल्ली में।
देखिए डिम्पी आ गया।
हाँ ये वाला देखिए आप, ये ना अच्छी चीज़ है, मैं बताता हूँ इसकी वजह क्या है।
और मैं दर्शकों को कहूँगा इसको फोटो भी खींच लिया अपने दोस्तों को, जिसको आपको शेयर करना है आपको शेयर कर देना इमीडिएट।
हंड्रेड परसेंट सर, मैं तो ऑन एयर बोलता हूँ कि आप जो चीज़ आपको समझ में आपको लग रहा है कि स्क्रीन पर फटाफट से आ रही है जा रही है, उसका सबसे बेहतरीन तरीका है फोटो खींचो।
बस लीजिए, फुल फ्रेम कर दिया, आप फोटो खींचिए।
मैं खुद खींचता हूँ फोटो, आप बिलीव नहीं करेंगे, हाँ। फोटो खींचो। और अगर आपको ऐसा लग रहा है कि ये चीज़ नहीं है तो आप यूट्यूब पे जाकर थोड़ा आगे पीछे करके भी देख सकते हो। और मैं तो बोलूँगा डिजिटल और टीवी दोनों का फ़ायदा उठाओ, क्योंकि हम दोनों ही प्लेटफॉर्म्स में हैं, वहाँ पर भी लाइव हैं और यहाँ पर भी लाइव है आपके सामने। शरद को अपने साथ जोड़ें और वो अपने साथ बहुत सारे खबरें भी लेके आए हैं। और शरद से मेरा काफ़ी दिनों बाद मिलना हो रहा है, लेकिन वो काफ़ी पहले से बहुत मैच्योर हो चुके हैं। अब शरद बता दीजिए ज़रा आज के स्टॉक्स इन न्यूज़।
जी बिल्कुल, HDFC bank focus में सबसे पहले रहेगा and over the weekend important development I and of course stock में जो जो हमने देखी थी गिरावट आई थी अर्निंग्स के बाद और उसके बाद थोड़ी डाउनग्रेड्स भी आई थी, लेकिन यहाँ पे एक टाइप से कह सकते कि रेस्क्यू हो रहा है। आरबीआई ने अलाउ कर दिया है एलआईसी को अपना स्टेक बढ़ाने के लिए ऑलमोस्ट 9.99% यानी कि 10% स्टेक जो है ऑलमोस्ट वो बढ़ा सकते हैं, पर ये एक साल का जो है समय दिया गया है। इसका मतलब ये नहीं है कि अभी एलआईसी अपनी स्टेक बढ़ा देगी, उनके पास एक साल का बफर पीरियड है और ये जो है आरबीआई ने अलाउ किया है। अब देखा जाए तो लगभग 5% स्टेक ऑलरेडी वो होल्ड कर रहे हैं hdfc bank में, तो ये एक इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट है। रेलिगेयर एंटरप्राइजेस, यहाँ पे एसबीआई ने जो है उनकी जो आर्म है रेलिगेयर फिनवेस्ट, उसके ऊपर से जो फ्रॉड की टैग है उसको निकाल दिया गया है। अब याद रखिए रेलिगेयर फिनवेस्ट में जो था ऑफकोर्स डेट रिस्ट्रक्चरिंग हो रही थी और उसके जो भी पॉजिटिव पॉइंटर्स आते थे उसके कारण स्टॉक में जो है रेलिगेयर एंटरप्राइजेस में री रेटिंग देखने मिलती थी, तो ये जो न्यूज़ है स्टॉक के लिए पॉजिटिव है। इंडिया बुल्स हाउसिंग फाइनेंस लगभग 3,700 करोड़ राइट्स इशू द्वारा जो है रेस करने वाले हैं। जो राइट्स इशू प्राइस है वो डेढ़ सौ रुपये प्रति शेयर का है, यानी कि लगभग 25% डिस्काउंट पे। राइट्स एंटाइटलमेंट की बात करें तो अगर आपके पास दो शेयर्स हैं तो आपको एक शेयर मिलने वाली है। जो राइट्स इशू की डेट है ये जो है लिख लीजिए सेवन टू थर्टीन फरवरी को ये डेट आने वाली है। जो रिकॉर्ड डेट है ये है फरवरी फर्स्ट का। इसके अलावा ऑफकोर्स ब्लॉक डील में भी एक यूके की एफआई प्लूटस वेल्थ ने 50 लाख शेयर्स की एक्विजिशन की है, तो इस स्टॉक को जो है अपने रडार में ज़रूर रखिएगा। एनालिस्ट का मानना है कि वॉल्यूम्स में पिकअप आ सकती है और स्ट्रेंथ भी आ सकती है बाइंग साइड में। मैक्रोटेक डेवलपर्स की बात करें तो नंबर्स तो अच्छे आए थे, लेकिन वो अब 11 नए प्रोजेक्ट्स लॉन्च करेंगे और इसकी जो वैल्यू है वो 6000 करोड़ के ऊपर होने वाली है और ये चौथे तिमाही में आपको देखने मिलेगा। इसके अलावा फंड रेज का भी एक अनाउंसमेंट आया है, लगभग 5000 करोड़ जो है वो फंड रेज की जो है बोर्ड की अप्रूवल आ गई है। वही जेंटेक के बारे में बात करें तो यहाँ पे भी हज़ार करोड़ का फंड रेज का अप्रूवल आया है इक्विटी के अलग अलग मीन्स के ज़रिए। और आखिरी स्टॉक जो हमारे फोकस में रहेगा वो है पिरामल एंटरप्राइजेस। जून के महीने में हमने देखा था उन्होंने ऑलरेडी श्रीराम ग्रुप से एक एग्जिट लिया था, लगभग 3000 करोड़ के ऊपर का एग्जिट था। अब जो है फाइनल एग्जिट आया है 20% स्टेक का, यह है श्रीराम इन्वेस्टमेंट होल्डिंग्स का। अब यहाँ से इनको मिलेगा 1440 करोड़ रुपीस, यानी कि जो इतने नॉन कोर एसेट्स हैं इनके वो अब धीरे धीरे मोनेटाइज करने लग रहे हैं, तो उसके कारण जो है स्टॉक में पॉजिटिव रिएक्शन देखने मिल सकता है। तो ये इंपॉर्टेंट स्टॉक्स है जो आज आप नोट कर सकते हैं।
तमाम ये स्टॉक्स बताने के लिए, खबर वाला शेयर बताने के लिए शर्त, तो हमने खबर वाले शेयर की चर्चा की, हमने उन नतीजों की चर्चा की जो आए हैं वीकेंड में पिछले तीन दिनों में है, उस पर बात करेंगे क्या करना चाहिए आपको। अब बात करते हैं ब्रोकरेज हाउसेस की रिपोर्ट की, और ब्रोकरेज हाउसेस की रिपोर्ट बताने के लिए हमारी सहयोगी वामाक्षी जुड़ चुकी है। वामाक्षी, किन कंपनियों को अब अपग्रेड किया गया, किसको डाउनग्रेड किया गया ब्रोकिंग फर्म की तरफ से?
जी बिल्कुल, शुरुआत करेंगे हम सिप्ला के साथ। हम देख रहे हैं कि कोटक सिक्योरिटीज़ की तरफ से रिपोर्ट आ रही है और ये हाईलाइट कर रहे हैं कि, कि मार्केट्स में अच्छा प्रदर्शन कंपनी की तरफ से नजर आया है, मगर मार्जिन्स ने पॉजिटिव फ्रंट पर सरप्राइज किया है। ओवरऑल फार्मा पैक में से ये उनकी प्रेफर्ड पिक्स है, जिसके चलते कोटक सिक्योरिटीज़ ने सिप्ला पर ऐड की राय को बरकरार रखा है। टारगेट प्राइस बढ़ाकर वन थाउजेंड फोर सेवेंटी फाइव रुपीज़ प्रति शेयर पर कर दिया है। इसके अलावा अगर हम देखें तो मॉर्गन स्टैनली की तरफ से रिपोर्ट आ रही है एसबीआई कार्ड्स पर। इनका कहना है कि क्वार्टर थ्रू क्वार्टर थ्री में एसेट क्वालिटी पर अनसर्टनिटी अभी भी जारी है। ओवरऑल एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि और दो क्वार्टर्स कंपनी पोस्ट करेगी एलिवेटेड क्रेडिट कॉस्ट के साथ, और इसी के चलते उनका जो पी मल्टीपल है ये कैप हो जाएगा और इनफैक्ट फर्दर डी रेटिंग भी एक्सपेक्ट कर रहे हैं, जिसके चलते मॉर्गन स्टैनली ने एसबीआई कार्ड पर अपनी राय को डाउनग्रेड कर इक्वल वेट की राय दी है और अपना टारगेट प्राइस भी घटाया है। चोलामंडलम इन्वेस्टमेंट फाइनेंस पर हम फोकस करेंगे। सीएलएसए का कहना है कि ग्रोथ मोमेंटम ज़रूर इंटैक्ट है, एसेट क्वालिटी भी सुधरी है, मगर ओवरऑल वैल्यूएशंस काफ़ी प्रीमियम पर है, जिसके चलते उन्होंने अपनी राय को डाउनग्रेड कर अंडर परफॉर्म की राय दी है। टारगेट प्राइस अनचेंज रखा है एक हज़ार तीन सौ पे। ब्लू जेट पर हम देखेंगे कोटक का कहना है कि उन्होंने खरीदारी की राय के साथ कवरेज शुरू की है। ओवरऑल स्केल अप कंपनी कर रही है फार्मा इंटरमीडिएट्स में, जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। वॉल्यूम ग्रोथ, नए कॉन्ट्रैक्ट्स और मजबूत कस्टमर रिलेशनशिप के चलते रोबस्ट सेल्स रैंप अप भी एक्सपेक्टेड है। सिंजीन पर जेफरीज का कहना है कि क्वार्टर थ्री में अनुमान से कमज़ोर नतीजे कंपनी ने पोस्ट किए हैं और एफ वाई ट्वेंटी फाइव से भी ज़्यादा उम्मीद नहीं की जा रही है, जिसके चलते उन्होंने अपनी होल्ड की राय को बरकरार रखा मगर अपना टारगेट प्राइस घटाया है। एसीसी पर जेफरीज का कहना है कि ओवरऑल काफ़ी मजबूत बीट कंपनी ने रिपोर्ट किया है, हायर देन एक्सपेक्टेड वॉल्यूम्स और लोअर कॉस्ट के चलते, जिसके चलते उनकी तरफ से खरीदारी की राय आ रही है ये काउंटर पर। पीएनबी पर जेफरीज का कहना है कि हेल्दी एनआईआई ग्रोथ ज़रूर नज़र आया है, एसेट क्वालिटी होल्ड अप हो रही है और स्टडी कासा रेशियो भी नज़र आ रहा है, जिसके चलते होल्ड की राय बरकरार, मगर उन्होंने अपना टारगेट प्राइस बढ़ाया है। कॉन्कॉर्ड बायोटेक पर सिटी का कहना है कि एक इमर्जिंग बायोटेक प्लेयर है, काफ़ी मजबूत रनवे है ग्रोथ के लिए और वैल्यूएशंस जो प्रीमियम पर है ये सस्टेन होते हुए नजर आ रहे हैं, जिसके चलते सिटी ने कॉन्कॉर्ड बायोटेक पर खरीदारी की राय के साथ कवरेज शुरू की है। डीबी कॉर्प पर सीएलएसए का कहना है फेस्टिव सीजन से कंपनी को फ़ायदा होता हुआ नजर आ रहा है और एडवर्टाइजिंग रेवेन्यू अनुमान से मजबूत कंपनी ने रिपोर्ट किया है, जिसके चलते आउट परफॉर्म की राय आ रही है। डीबी कॉर्प पर टारगेट प्राइस बढ़ाकर थ्री एट्टी रुपीज़ प्रति शेयर पर कर दिया है। स्टरलाइट टेक पर सीएलएसए का कहना है कि अनुमान से कमज़ोर रेवेन्यू कंपनी ने रिपोर्ट किया है, मार्जिन में भी बड़ी गिरावट नजर आई है और ओवरऑल सीएलएसए ने इसी के चलते स्टरलाइट टेक पर अपनी राय को डाउनग्रेड कर बिकवाली की राय दी है। इसके अलावा एसबीआई लाइफ पर सीएलएसए का कहना है कि सरेंडर वैल्यू रेगुलेशन से लिमिटेड इम्पैक्ट आएगा कंपनी पर। SBI life in fact insurance space में इनकी टॉप पिक है। ओवरऑल खरीदारी की राय बरकरार, टारगेट प्राइस उन्होंने बढ़ाया है। और आखिर में हम फोकस करेंगे डालमिया भारत पर। सीएलएसए का कहना है कि क्वार्टर थ्री अनुमान के मुताबिक आया है, medium term guidance mid teen volume growth की है और ओवरऑल अंडर परफॉर्मेंस के बाद इन्होंने अपनी राय को अपग्रेड कर बाय की राय दी है और टारगेट प्राइस भी बढ़ाया है, दो हज़ार सात सौ रुपये प्रति शेयर पर कर दिया है।
ठीक है, <clears throat> डन। विमाक्षी बहुत बहुत शुक्रिया, thank you very much. Reports काफ़ी सारी थी, आपने काफ़ी अच्छे से सबको कंपाइल करके बताया, इसके लिए शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच. अब हमारे साथ मेहमान तो बने हुए हैं मितेश और साथ ही सोनी पटनायक हैं और गौरांग शाह भी हमारे साथ जुड़ चुके हैं। गौरांग सर को देख के ना एक नई ऊर्जा, एक नया संचार हो जाता है ऊर्जा का बॉडी पे। गौरांग सर बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच. और आप बजट वाले वीक हमारे साथ हैं तो और अच्छा लगेगा आपसे बातचीत करके। और मैं हमेशा से आपका सर प्रशंसक रहा हूँ। सर मेरे जब पूरे काले बाल थे ना तब से मैं आपको देख रहा हूँ, आज मेरे भी आधे सफ़ेद बाल हो चुके हैं। तो आप ये सोचिए कि मेरा कितना लंबा अनुभव है आपको सुनने का और आपको जानने का। और मेरे साथ ना प्रशांत सावंत भी हैं, मैं उनसे भी ज़रा बातचीत करूंगा। और एक बात बता दूं प्रशांत जी की, प्रशांत जी को मैं ये ये तो मैं उनके लिए चैलेंज के तौर पर कह सकता हूँ। प्रशांत जी को ना आप कॉल्स में हरा नहीं सकते, उनका जो डेरिवेटिव का सेंस है ना वो बहुत स्ट्रॉन्ग है, बहुत ही स्ट्रॉन्ग है। तो इसलिए प्रशांत जी की मैं तारीफ़ के साथ साथ, क्योंकि प्रशांत जी आ, मेरे काफ़ी क्लोज रहे हैं, हम काफ़ी समय से एक साथ हमने काम किया है, इसलिए मैं प्रशांत सर से आज एक्सपेक्ट करता हूँ कि आज जमकर हमको ट्रेड देंगे। ये बजट से पहले ही बजट का हमारा बजट ठीक हो जाए, बस बजट से पहले हमारा बजट ठीक हो जाए तो काम बन जाएगा। आगे बढ़े, कॉल्स पे आते हैं। वोडाफोन के नंबर आए हैं, रिसर्च टीम ये कह रही है कि नंबर्स ठीक हैं, मेरे को भी उतने ख़राब तो लगे नहीं, सॉरी वेदांता के, माफ़ कीजिए मैंने वोडाफोन बोल दिया, मेरे को भी उतने ख़राब लगे नहीं। एक काम करते हैं, सोनी से शुरू करते हैं। सोनी जरा वेदांता चेक कर लेना, आपको कैसा लग रहा है? ये लॉस टू प्रॉफिट आई हुई कंपनी है।
जी डेफिनेटली डिम्पी जी, यहाँ पे अगर हम देखेंगे वेदांता में एक अच्छा 250 का सपोर्ट काफी टाइम से वो डिफेंड करते हुए एक बाउंस बैक करने की कोशिश कर रहा है, बट ओवरऑल अगर ब्रॉड रेंज देखेंगे तो 250 से 280 का इसका रेंज है। 250 के नीचे डिसाइसिव क्लोजिंग देता नहीं, जहां से हम बोल सकते हैं कि नो फ्रेश शॉर्ट्स आप कर लो, या फिर 280 के ऊपर भी वो बहुत अग्रेसिवली लॉन्ग्स को क्लोज करने देता नहीं, जहां से हम बोल सकते हैं कि यहाँ से अभी ब्रेकआउट आया है तो फ्रेश लॉन्ग्स भी कर लेना चाहिए। सो, मेरे ख्याल से थोड़ा सा रेंज प्ले यहाँ पे हो सकता है। अगर आपको इंट्राडे में हल्की से डिप मिल रही है टुवर्ड्स 260, 258 के रेंज में तो आप ले सकते हैं। 250 का स्टॉप लॉस मेंटेन कीजिए, बाउंस करता है टुवर्ड्स 265, 270, तो आप वहां पे प्रॉफिट बुक कर सकते हैं। जब तक डिसाइसिवली 280 के ऊपर ब्रेकआउट नहीं देता है तब तक थोड़ा सा रेंज प्ले में बिलीव कीजिए। अगर 280 के ऊपर ब्रेकआउट देता है ऑन क्लोजिंग बेसिस, वहां से आप देख सकते हैं for a longer target of 300 plus levels. So थोड़ा सा इंतजार करना पड़ेगा जब तक रेंज को ब्रेक नहीं करता है।
एक चीज़ तो बिल्कुल तय हो गई कि वेदांता पे शॉर्ट नहीं करना, दूसरी चीज़ ये तय हो गई कि 250 का स्टॉप लॉस है, तीसरी चीज़ ये तय हो गई है कि 280 का ब्रेकआउट होगा। तो इसके बीच में अगर आप इसको प्ले कर सकते हो और आज पॉजिटिव खुलेगा हो सकता है, तो आप उस हिसाब से लो। तो बाइंग ऑन डिप्स के हिसाब से आपको लेना है, जैसे 58 60 पे मिल जाए, 50 का लगाओ स्टॉप लॉस, कमाने के लिए आ जाओ, ठीक। तो ये वेदांता पे होगी रणनीति। आगे आते हैं, मैक्रोटेक डेवलपर्स के भी नंबर्स आए हैं और टीम भी बता रही है कि नंबर्स काफ़ी अच्छे हैं, मेरे को उनका मार्जिन काफ़ी अच्छा लगा। एक बार अगर आप दिखा पाएँ तो मैक्रोटेक डेवलपर्स लोढ़ा के नंबर्स का मार्जिन आया है 22 से सीधा 30, प्रॉफिटेबिलिटी आई है 400 करोड़ से सीधा 500 करोड़, 24% बढ़ी है।
गौरांग सर बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच समय देने के लिए। सर ये जरा मैक्रोटेक डेवलपर्स या फिर लोढ़ा जैसे भी आप इसको समझें, इसके बारे में आपका टेक क्या है सर? नंबर्स हमको ठीक लग रहे हैं।
बहुत बहुत धन्यवाद डिम्पी जी आपका प्रशंसा की शब्दावली के शब्द इस्तेमाल करने के लिए।
Thank you, thank you sir,
जितने लंबे समय से आप हमारे प्रशंसक रहे हैं, हम भी आपके प्रशंसक रहे हैं वैसे।
थैंक यू सर, बहुत बहुत शुक्रिया।
और आज प्रातःकाल मनीष जी को देख करके सौभाग्य है हमारा, इनके दर्शन हो।
गौरांग सर नमस्कार मेरी तरफ से आपको भी।
आपको भी सादर प्रणाम हमारे तरफ से, मंच पर उपस्थित सभी महानुभावों को हमारा सादर प्रणाम।
नमस्कार सर।
तो लोढ़ा या फिर मैक्रोटेक डेवलपर्स, डिम्पी जी, ये एक समय पर प्रश्न चिन्ह लगा करते थे, जो प्रोजेक्ट्स में धीमी गति होती थी वगैरह वगैरह, वित्तीय परिस्थिति को लेकर के भी थोड़े बहुत प्रश्न चिन्ह थे। ये मैं सिर्फ कंपनी के ऊपर बात कर रहा हूँ, क्षेत्र के ऊपर बात कर रहा हूँ। लेने बेचने की, खरीदारी की राय बाकी अन्य रियल एस्टेट कंपनियों में है, तो उस पर चर्चा मैं इसके बाद करूंगा। तो बंबई शहर में एक बहुत बड़ी कमी जो है वो है जमीन को लेकर के। और बंबई शहर में ये भी वास्तविकता है डिम्पी जी के 1930-1940 के पहले के जो मकान हैं उनकी जो परिस्थिति है वो बहुत खराब हो चुकी है, डायलैपिडेटेड जिसे हम कहते हैं, यानी कि कमजोर। अब central Mumbai, western suburbs, central suburbs, harbour side पे जो पुरानी बिल्डिंग है, इमारतें हैं, उनको जमीन ध्वस्त करके रीडेवलपमेंट करने की बहुत बड़ी मुहिम पिछले कुछ सालों से चल रही है। इसके साथ साथ क्लस्टर रीडेवलपमेंट और जो पुरानी सोसाइटीज हुआ करती थी जहां पर पांच से लेकर के छह से लेकर के दस बिल्डिंगें हुआ करती थी, इमारतें हुआ, वो भी रीडेवलपमेंट के लिए जा रहे हैं। तो यहाँ पर इसका बहुत बड़ा कामकाज हो रहा है। और मैं जहां पर रह रहा हूँ बंबई में, वहां पर लोढ़ा का तो मेरे ख्याल से एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट चल रहा है और आने वाले समय में शक्य है कि और भी नए प्रोजेक्ट लॉन्च करें। कहने का तात्पर्य यह कि पहले से परिस्थिति सुधरी है, लेकिन सीधी सीधी राय नहीं दूंगा क्योंकि कवरेज नहीं है। लेकिन रियल एस्टेट सेक्टर में जहां पर हमारी कवरेज है वो है Godrej properties, Prestige Estates, DLF जैसी कंपनियां हैं, शोभा है, ओबराय रियल्टी जैसी कंपनियां जहां पर हमारी पहले कवरेज। फिलहाल जो कवरेज है वो गोदरेज प्रॉपर्टीज, डीएलएफ, ये दो कंपनी पर फिलहाल हमारी कवरेज है और खरीदारी की राय एक ही चीज है Dimpy ji, real estate sector इतने बदलाव के बाद भी, अनुशासन के आने के बाद भी हाई बीटा यानी कि हाई रिस्क हाई रिटर्न, तो आपके पास जोखिम झेलने की क्षमता थोड़ी बहुत ऊपर की तरफ होनी चाहिए।
तो सीधे तौर पे गौरांग सर की तरफ से ये राय है। तो यस बैंक देखिए नंबर जो है कहीं ना कहीं इनलाइन देखने को मिला और एक ऐसा स्टॉक है जिसमें हमने देखा कि तमाम रिटेल निवेशक इस स्टॉक्स में इन्वॉल्व होते हैं, उनके पोर्टफोलियो में शेयर है। दो हज़ार तेईस में एक शानदार रिटर्न देखने को, तो कंपनी के जो नतीजे हैं वो ठीक ठाक देखने को मिले हैं। प्रशांत, क्या राय होगी यस बैंक पे आपकी?
ओवरऑल अगर हम येस बैंक का स्ट्रक्चर देखें तो ये काफी दिनों से 20 दिनों के एवरेज पे एक अच्छा सपोर्ट ले रहा है और अभी भी दो दिनों पहले वहीं से बाउंस किया हुआ है और करीबन 25 ये एक बड़ा रेजिस्टेंस है स्टॉक के लिए, 25 से लेके साढ़े पच्चीस। तो ओवरऑल अगर इसके ऊपर सस्टेन करें और हमें बैक टू बैक दो दिनों की क्लोजिंग मिले तो मुझे लग रहा है ये नेक्स्ट लेवल साढ़े सत्ताईस तीस के जोन तक जा सकता है। बट ऊपरी लेवल से अच्छा मुझे लगेगा कि जिनके पास पोजीशन हो वो डाउन साइड कैप रखे। आपका स्टॉप स्टॉप लॉस होना चाहिए तेईस, twenty three spot closing basis. जब तक ये इंटैक्ट है मुझे लग रहा है इसको ऐड किया जा सकता है। और जैसे मैंने कहा एक बार ये पच्चीस साढ़े पच्चीस के ऊपर निकल जाए तो आपको साढ़े सत्ताईस तीस के जोन में देख सकते हैं।
आपको चरणबद्ध तरीके से बढ़ना है आगे, साढ़े पच्चीस फिर साढ़े सत्ताईस का टारगेट है, लेकिन स्टॉप लॉस आपको तेईस से नीचे का नहीं जाने देना, इसको रख लेना है। एक चीज़ बता दूं, इसके पैट वगैरह आपको सब ठीक दिख रहा होगा, लेकिन अगर आप इसके ग्रॉस उस पर जाओगे ना, एनपीएस पे, जीएनपीएस को एनएनपीएस भी कहते हैं, वहाँ पे फ्लैट फ्लैट स्थिति है। प्रॉफिटेबिलिटी बड़ी है, लेकिन आप ये देखोगे इन दोनों में ऑलमोस्ट फ्लैट फ्लैट स्थिति है, ठीक है। तो ये एक पॉइंट टू बी नोटेड है, इसलिए नंबर्स को हम इनलाइन कर दिया, अदरवाइज नंबर अच्छे थे बट प्रॉब्लम हो गई थोड़ा इनलाइन है तो चलेगा, बट सत्ताईस से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। आगे बढ़ें, एचडीएफसी को लेकर एक खबर आई हुई है कि hdfc bank पे एलआईसी अपना स्टेक दस परसेंट तक बढ़ा सकता है, ऐसा उसका अप्रूवल आया है। आप बहुत अच्छे से जानते हैं एचडीएफसी की वेटेज, और एचडीएफसी नहीं पूरा मामला बिगाड़ा है मार्केट का। मैं इस पे ना एक टेक गौरांग सर से ले लेता हूँ, उसका एक टेक्निकल टेक मितेश से भी लूँगा। मितेश से मेरे को सिर्फ ये चेक करवाना है कि एचडीएफसी का बेस बन गया, उनका सिस्टम और मेथड ये कहता है कि एचडीएफसी के अंदर धीरे धीरे हम आ जाएं। मितेश सर आप जब तक चेक करो, गौरांग सर से मैं एक टेक ले लेता हूँ। गौरांग सर, ये एचडीएफसी ने एक्चुअली थोड़ा सा मूड भी बिगाड़ा नंबर के बाद, लेकिन बैंक बड़ा है, सब जानते हैं इसकी सिनर्जी है और सब कुछ सर अपनी जगह सब जगह ठीक है, और ये पोर्टफोलियो का शेयर है ये बात भी ठीक है। सर ये एलआईसी वाली जो खबर आई है कि उनको बोला है कि आप दस परसेंट तक ले लो, इसका क्या मतलब है, क्या मायने है, और एचडीएफसी आप कैसे कैलकुलेट करते हो सर?
तो पहले तो एक ब्लैंकेट डिस्क्लोजर दे देते हैं डिम्पी के एक इतिहास रहा है हमारा जहां तक hdfc bank का सवाल है खरीदारी का, और एक तिमाही के नतीजे अगर थोड़े बहुत मायूस आते हैं कुछ जगहों पर कुछ आंकड़ों को लेकर के, तो उसका ये मतलब नहीं होता है कि अब ये शेयर निवेश लायक नहीं रहा है लंबी अवधि के लिए या फिर यहाँ से निकल जाना चाहिए।
हम्म।
अगर आपकी छोटी मध्यम अवधि का निवेश है तो आप अपनी बुद्धिमत्ता का इस्तेमाल करके उसके हिसाब से आप कामकाज कर सकते हैं, लेकिन जहां तक लंबी अवधि का निवेश है, पहले तो बने रहे, ऊपरी स्तर पर खरीदा है 1550 1600 के आसपास निवेश लायक पूंजी है। इस करेक्शन का लाभ उठा करके 1430, 14 से 40 के आसपास जहां पर पिछले हफ्ते गुरुवार को बंद दिया था, और जोड़े जो इंतजार कर रहे थे निवेश करने का वो शुरुआत करें।
और मैं ये बिल्कुल मानता हूँ कि लंबी अवधि में हमारा जो लक्ष्य है वो और जो हमारा आकलन है नतीजों को लेकर के, वो हमें ये कहता है कि 2000 के लक्ष्य मेरे ख्याल से बहुत मुश्किल नहीं होंगे इस बैंक को पहुँचने के लिए, और शायद नतीजों में आने वाले तिमाहियों में आपको बेहतर के लिए सुधार होता हुआ दिखेगा। अब आता है सवाल खरीदारी का एलआईसी का, तो कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत मैनेजमेंट एलआईसी की जो इन्वेस्टमेंट कमिटी होती है, उन्होंने मेरे ख्याल से पिछले हफ्ते एक अर्जी दी थी खरीद अपना निवेश बढ़ाने के लिए और उसको मंजूरी दे दी गई है, तो एक सपोर्ट मिल सकता है। तो यानी कि जो करेक्शन देखा है और इस खबर के बाद नीचे के तरफ के दायरे हमें काफी सीमित लगते हैं।
तो फंडामेंटल नजरिया तो आपने समझ लिया। मितेश पंचाल समझते हैं कि क्या अब लगातार गिरावट के बाद सीधे तौर पे HDFC bank में बेस बन गया, यहाँ से खरीदारी करनी चाहिए। मितेश, क्या राय होगी आपकी, यहाँ से HDFC bank में खरीदारी का मौका बन रहा है क्या तकनीकी तौर पर अगर समझना चाहें तो?
देखिए मनीष जी, हम जब कोई भी गिरावट ऐसी आती है लार्ज कंसोलिडेशन में जब स्टॉक जाता है तो बेसिकली देखते ये है कि ट्रेंड रिवर्सल लेवल कहाँ है और कहाँ से ये स्टॉक रफ्तार पकड़ेगी। तो मैं दो लेवल्स आपको बताता हूँ technically based on system and method. पहला है चौदह सौ अस्सी, वन फोर एट जीरो। अगर वन फोर एट जीरो के ऊपर वीकली क्लोज ये स्टॉक देता है तो उसका मतलब ये है कि बॉटम फॉर्मेशन हो गया है। शायद ये हो सकता है कि वन फोर थ्री फाइव जहां पे क्लोज है यहां से करेक्शन भी आए या कंसोलिडेशन में भी जाए, और कितना समय जाए वो भी पता नहीं है। तो let us work out this way कि कौन सा लेवल है जहां से ट्रेंड रिवर्सल का कंफर्मेशन मिलेगा, तो वो लेवल है 1480 वीकली बेसिस के ऊपर। और दूसरा क्वेश्चन, कौन सा लेवल है जहां से ये कंफर्म हो जाएगा कि ये बेस पक्का हो गया है और यहां से रिस्क रिवॉर्ड रेशियो बहुत ही स्ट्रांग है और स्टॉक जो है वो एकदम स्ट्रांग रफ्तार पकड़ा, पकड़ेगा, तो वो जो लेवल है वो है 1520, 1520 के ऊपर जब मंथली के ऊपर क्लोज आता है तो वो एक बहुत ही क्लियर कट इंडिकेशन है कि यहां से स्टॉक अभी वापस नहीं आएगा। और 1480 के ऊपर जब वीकली क्लोज देता है तो ये क्लियर कट है कि बेस फॉर्मेशन हो गया है और यहां से स्टॉक रफ्तार पकड़ेगा। तो 1480 के ऊपर we are of the view के 50% पोजीशन बनानी चाहिए और बाकी की जो 50% है वो 1520 के ऊपर बनानी चाहिए।
तो सीधे तौर पे बिगुल बज चुका है और संजीव भसीन साहब जुड़ चुके हैं हमारे साथ। संजीव सर नमस्कार। जिस तरीके से हमने देखा है कि इस हफ्ते बजट का हफ्ता है और तेजी की गारंटी इस हफ्ते देखने को मिलेगी जोरदार तरीके से।
हाँ गुड मॉर्निंग मनीष जी, आपको डिम्पी को। बिल्कुल, क्यों नहीं तेजी होएगी? देखो वीकेंड पे क्या हुआ है पटना में, अरे आपके पास अब <laughs> पॉलिटिकल स्टेबिलिटी और बढ़ गई, और अब आप उस चक्कर में hdfc bank में तीस हजार करोड़ का माल बिक चुका है जिसका बेचना था भाई, जिसको घबराहट है वो बेच दिया है।
बिल्कुल।
<clears throat> कल एनबीएफसी 16% बढ़ा, Dhanlaxmi bank circuit, SW solar circuit, NMDC new high, Nalco new high, GAIL के नंबर आज सबसे बढ़िया होंगे। अरे जहां पैसा बन रहा है मैं वहां जाऊं या मैं वहां देखूं जहां एक ओवर ऑन शेयर था जिसके लिए आपने share, this is a, this is a should be a lesson to SEBI and the exchanges के ओवर वेटेज एक शेयर की अगर 60% कर दोगे तो डिम्पी जी सारा बैंक निफ्टी 4000 पॉइंट गिर गया।
यस, बिल्कुल बिल्कुल सर।
अब, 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 अब पॉइंट टू पॉन्डर ओवर के don't make it so skewed on the index
बिल्कुल।
हम्म,
के एफआईएस दोनों तरफ से भारी हो जाए।
हाँ
एचडीएफसी बाद में बेचे, पहले बैंक निफ्टी, बैंक निफ्टी में बाकी भी 12 शेयर है, उनका क्या हाल होना है।
बिल्कुल।
तो आई एम नॉट, मैं कोई इसमें एडवोकेट, बट मैं कह रहा हूं this is aware a point you should be aware of. जब आप कंपनियों के लॉट साइज बदल देते हो तो आपको ये भी अवेयर रखना चाहिए hdfc bank की रिलायंस की वेटेज की वजह से इंडेक्स इज स्क्यूड। क्यों बैंक निफ्टी 4000 पॉइंट गिरा है जबकि इंडेक्स में नए शेयर न्यू हाइज मार रहे हैं? तो कोई दो राय नहीं sir, it's all lessons in learning. आपको hdfc bank में
नहीं भसीन साहब, मैं ना ये आपके साथ एग्री करता हूँ सर, मैं ना आपके साथ ही हूँ मैं, और इसमें ना एक बार आप जरा, अ, भसीन साहब को और मेरे को जरा दिखाई, और मैं और भसीन साहब ना दोनों ये रिक्वेस्ट करते हैं सेबी से भी, और ये रिक्वेस्ट करते हैं थोड़ा एक्सचेंजेस से भी, ये खुली रिक्वेस्ट है हमारी, आप बात माने ना माने आप तो कुछ भी कर सकते हो, लेकिन हम रिक्वेस्ट तो कर ही सकते हैं। आप ना थोड़ा वेटेज के हिसाब से ज़रूर चेक करो। देखो सर, मैं बताता हूँ, मेरा अपने, अपने एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ सर, मार्केट का डाटा उतना ख़राब नहीं था। एचडीएफसी का ट्रिगर होने से ना जिसने नॉन एचडीएफसी वाले शेयर भी ले रखे थे ना सर, वो एक्सचेंजेस में जाके उनके भी स्टॉप लॉसेस लगे, उनकी तो कोई गलती नहीं, उनके पास तो एचडीएफसी था या नहीं था। तो होता क्या है, जब आप बड़े वेटेज वाले हाथी को हिलाते हैं ना तो पूरा सिस्टम हिलता है। उन लोगों की कोई गलती नहीं थी जिनके स्टॉप लॉसेस कटे, उन लोगों का कोई गलती नहीं जिसका मनोबल टूट गया एक्सचेंजेस में आके, और मतलब लेवल्स टूटे निफ्टी पे आके। तो ये मैं आपके साथ हूँ सर, और ये मैं सेबी से भी रिक्वेस्ट करता हूँ, मैं आपके बिहाफ से भी बोल देता हूँ सर, और मैं एक्सचेंजेस से भी रिक्वेस्ट करता हूँ कि जो वेटेज वाला हिस्सा है ना, प्लीज़ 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 इसको एक बार आप चेक करो। हमें उस दिन से ही थोड़ा लग रहा था कि एचडीएफसी की वेटेज हो गई, कभी गड़बड़ ना हो जाए। एग्री सर, 100% एग्री करता हूँ सर मैं आपके साथ।
तो डिम्पी जी आज आपके लिए 3 पिक्स हैं, आप कहें तो मैं शुरू करूं मनीष जी।
बिल्कुल सर, बिल्कुल, मैं वेट कर रहा हूँ सर, बताइए।
देखिए मनीष जी, मैंने एक, एक एसएमई लिस्ट हुआ था इलेक्ट्रोफोर्स, 93 पे लिस्टिंग थी उस समय, मैंने आके कहा था इसमें जरूर सब्सक्राइब करना। 93 वाला 140 बिक गया, अब उसका भाव 115-17 है क्योंकि मार्केट में वीकनेस आई है। Electroforce is the largest electrical and prototype design manufacturer for Siemens, Schneider, some of the largest players. दूसरा, इसका डेट फ्री कंपनी है, इसके सारे, it's a total debt free, और प्रमोटर ने अपनी इन केस अपना थोड़ा स्टेक भेजा था because they wanted it to become more liquid.
इस एफ वाई ट्वेंटी फाइव में ये 35 करोड़ का नेट प्रॉफिट करेगा। It trades at six times one year forward, जो 250 करोड़ की मार्केट कैप है। इसके पीयर ग्रुप्स ट्रेड करते हैं 30 टाइम। इसकी मार्केट कैप मेरे हिसाब से तो 1000 करोड़ की होनी चाहिए, लेकिन अभी मैं कहूंगा 115-17 में लीजिए, 108 रुपए का स्टॉप लॉस रखिए, 150 से 175। देखिए एसएमई में ऐसे ज्वेल्स हैं जो बड़े बाद में बढ़ के जब ये 1000 करोड़ की मार्केट कैप होएगी तो वो मिड स्मॉल कैप में आ जाएंगे, लेकिन आपके पास मौका ये है लेने का इलेक्ट्रोफोर्स। दूसरा, ये मस्ट हैव है इन योर पोर्टफोलियो, आप कोई भी इसका पैरामीटर पर चेक कर लीजिए। दूसरा मेरा पिक है एसबीआई लाइफ। देखिए लाइफ इंश्योरेंस में हमें पता है ये क्वार्टरली स्लो डाउन था। एसबीआई लाइफ के numbers on AP, on gross net value addition बहुत बढ़िया थे। मुझे लगता है 1550 का पहला टारगेट, 1600 का दूसरा टारगेट आया ही आया। इसमें मैं ये भी जोड़ दूं कि इसके हाफ मल्टीपल पे आज आईसीआईसीआई प्रू ट्रेड करता है, वो मुझे बहुत पसंद है 470-75 में भी। और मैं सोचता हूं SBI Life is a must have in a portfolio, large cap है जो आपको आउट परफॉर्म करेगा। साथ में जो बजट के दिन कुछ भी आपका रूरल और मिडिल इनकम के लिए इंश्योरेंस की तरफ से आ गई ना छूट, तो ये शेयरों में हाथ नहीं लगेंगे। तीसरा मेरा पिक है बंधन बैंक। देखिए बंधन बैंक के रिजल्ट नहीं आए, लेकिन इसमें हमें पता है ओवरहैंग था ग्रुप फाइनेंस के मर्जर के बाद एचडीएफसी पे बहुत बड़ा स्टेक था जो उन्होंने नील कर दिया, तो उनकी सेलिंग से ही ये शेयर दबा है। One time price to book से नीचे आपको mid cap bank of the size of Bandhan Bank नहीं मिलेगा। इसके पास 3 करोड़ कस्टमर्स हैं। मुझे लगता है 265 का टारगेट आपको इस हफ्ते या अगले हफ्ते में जरूर आने वाला है। ये तीन मेरे पिक है, Electroforce, SBI Life and Bandhan Bank. Put your money where your mouth is.
को सीधा पहले शेयर नहीं दिखा पाए थे, मैं अपने स्क्रीन से, आ, मैं प्रोड्यूसर से रिक्वेस्ट करूंगा कि पर मेरी स्क्रीन दिखा दे। एक सौ बाईस रुपये का है शेयर, बढ़िया है, थोड़ा बस वॉल्यूम वॉल्यूम चेक कर लेना। और वैसे शेयर ठीक लग रहा है अभी, और आपको एवरेजेस के ऊपर भी है। तो इलेक्ट्रो फोर्स हो गया, ये हमने लेवल्स लिख दिया आपके लिए। एक सौ पचास का टारगेट है और वन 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 एक स्टॉप लॉस है। सर का जो लिस्ट है वो एस बी आई लाइफ के साथ भी है और एक बंधन बैंक भी है। संजीव सर, एक बजट का हफ्ता है, मैं थोड़ा सा आपसे रिक्वेस्ट ये करना चाहता हूँ कि क्या एक बजट वाला आप शेयर मेरे को दे सकते हो? मैं ज़्यादा नहीं ले रहा आपसे, एक शेयर जो बजट ओरिएंटेड आपको ठीक लग रहा हो, एक ही शेयर।
सर एक नहीं, आपके लिए तो तीन तीन शेयर है डिम्पी जी, आपसे तो खास प्रेम है, ਤੁਹਾਡੇ वास्ते तीन शेयर।
नहीं नहीं सर, हाँ।
सर पहले लीजिए एस डब्ल्यू सोलर।
हम्म।
देखो डिम्पी जी 300 वाला 570 हो गया, लेकिन आप फिर भी मिस कर रहे हो कि सोलर पैनल की सर्विसिंग एक ही कंपनी करता है जो मैकेनिकल इंजीनियरिंग प्लम्बिंग करता है। एक सौ अट्ठारह करोड़ की इक्विटी में 18% डाइल्यूशन था, 300 करोड़ की कॉस्ट उनकी और रिड्यूस हो रही है और 12% मार्जिन। ये एक दो, दो साल में इसकी ऑर्डर बुक हो गई पचास हजार करोड़ की, और अभी तक पेरेंट से एक रुपए का ऑर्डर नहीं जो 35 गीगावाट डालेगा। हजार रुपए का भाव आपको दिख जाएगा यहां से अगले बजट तक। दूसरा मेरा पिक मैंने बंधन बैंक आपको कह दिया। तीसरा है धनलक्ष्मी बैंक।
धनलक्ष्मी बैंक की मार्केट कैप हजार करोड़ थी, अब हो गई है तेरह सौ करोड़। डेढ़ डेढ़ से दो परसेंट स्टेक किसी का नहीं है, इससे ज्यादा स्टेक नहीं है। ये एक एक जेम इन द जिसे कहते हैं सोना है, क्योंकि एग्री गोल्ड लोन और एमएसएमई में सबसे ज्यादा बुक इसकी एक्सपेंड कर रही है। मार्जिन आर स्ट्रॉन्ग और इनके पास जो कासा रेशियो है दैट इज ग्रोइंग. ये शेयर का भाव मुझे पिछहत्तर रुपए दिखता है by the end of the next six months.
ठीक है भसीन साहब, बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच. थोड़ा एक्सटेंडेड समय ले लिया हमने आपसे, बहुत शुक्रिया सर। आपने धनलक्ष्मी बैंक बता दिया, C W S W solar बताया, S B I life, Bandhan bank और इलेक्ट्रोफोर्स है आपकी लिस्ट में। सर बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच. आगे बढ़े, फटाफट से एक काम कर लेते हैं, जरा दो चार शेयर और पता कर लेते हैं मेहमान है। अच्छा प्रशांत जी, मैंने ना आपकी ट्रेडिंग कॉल नहीं पता की अभी तक, वो आपका कॉलम खाली है जिसमें प्रशांत की ट्रेडिंग कॉल्स हैं। ओ प्रशांत जी से बात ही नहीं हो पाएगी, तो थोड़ी देर में जुड़ेंगे हमारे साथ। अच्छा एक काम करते हैं फिर, गौरांग सर से भी मैं एक बजट वाली कॉल आपके दिलवा देता हूँ, क्योंकि हफ्ता बजट का ही है ना। गौरांग सर एक ही शेयर चाहिए, ज़्यादा अभी तो पैसा भी नहीं है क्योंकि पैसा थोड़ा मार्जिन वार्जिन को फिट करने में चला गया। एक शेयर आप मेरे को बता दो, आपकी कन्विक्शन लेवल पे हाई है, हम बजट से पहले बजट के बाद दोनों सिनेरियो में रखें।
ऐसी परिस्थिति तो कभी मत जाइएगा जहां पर आपको मार्जिन्स को लेकर के दिक्कत आ जाए, अनुशासन रख के काम करना चाहिए।
मैं मार्जिन वाली दिक्कत नहीं बता रहा, मैं बताता हूँ, सुनो देखो सर, मैं ना ब्रोकिंग हाउसेज में काम करके आया हूँ, तो मैं ना ब्रोकिंग हाउस में काम करके आया हूँ, वहां पे क्या होता है, इच्छा इतनी ज्यादा होती है ना कि ये भी खरीद लो, वो भी खरीद लो, ये भी कर लो।
हाँ, अच्छा।
अब होता है क्या, बजट होता नहीं, अच्छा फिर लीवरेज मिलनी शुरू होगी। अभी तो मैं तो शुक्र करूंगा एक्सचेंज के कि उन्होंने कैश पे लीवरेज बंद कर दी और डिलीवरी वाला कंसेप्ट लेके आया, शॉर्ट what मत करवाओ आप, है ना। लेकिन होता क्या ना सर, इच्छाओं को बताने के लिए ना आपको ज़्यादा माल लेना पड़ जाता है कई बार अपनी फिट करने के लिए। तो हाँ हाँ, ये लालच है, सही कह रहे हो आप, ये लालच है, मैंने भी गलत वर्ड इस्तेमाल किया, लालच है ये।
नहीं, ये इच्छा नहीं है, ये लालच है, इसको इच्छा मत कीजिए। हाँ, हाँ, ये लालच है। हाँ, तो लालच को परे रखिए ना, आप क्यों जबरदस्ती।
हटा दी सर, हटा दिया, लालच गया, लालच बुरी बला है, हट गया सर।
हाँ, तो मैं बात कर रहा था, तो बजट को लेकर के पहली बात तो डिप्टी जी, पहले तो वोट ऑन अकाउंट बजट होगा तो ज्यादा परिवर्तन माननीय वित्त मंत्री जी श्रीमती निर्मला सीतारामन जी करे वो संभवता मुझे कम लग रही। और हाँ, ये पहली बार नहीं है कि इलेक्शन के पहले, इसके पहले दो बार ऑलरेडी ये इलेक्शन के पहले बजट दे चुके हैं। तो पहले तो हमारा जो अनुमान आकलन कहता है कि रोजगार खड़ा करने का सब लोगों के लिए एक बजट होगा, न तो किसी एक वर्ग के लिए होगा, खास करके कृषि क्षेत्र, रक्षा क्षेत्र, ऊर्जा उत्पादन, ऊर्जा वितरीकरण, ऊर्जा उपकरण और भारतीय रेल से जुड़ी हुई कंपनियां। तो ये एक समीकरण है हमारे मा, मा, हम मानते हैं कि जहां पर जहां पर ज्यादा जोर दिया जाएगा। और इसी तर्क के आधार पर अगर एक या दो कंपनी मैं बताना चाहूं रक्षा क्षेत्र से जुड़ी हुई, जहां पर इतनी गिरावट आने के बावजूद, यानी कि बाईस सौ, बाईस हजार दो सौ से लेकर के 21,200-300 के आसपास जो हमने गिरावट देखी है, ये दो स्टॉक है सरकारी कंपनी रक्षा से जुड़ी हुई, जहां पर हमने सर्वोच्च स्तर के आसपास स्तर देखा है। नाम है बीएचईएल और दूसरी है बीईएल। ये दोनों पी पर ही बुनियादी तर्क के आधार पर खरीदारी की राय है और मेरे ख्याल से एक बजट प्ले भी आप इसे कह सकते हैं, लेकिन ये मैं छोटी मध्यम अवधि के लिए बात नहीं करता।
सर डन सर, बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच अच्छे से गाइड करने के लिए। और मेरे को पता है बीएचएल आप उस समय से कह रहे हैं जिस समय बीएचएल के रेट डबल डिजिट में हुआ करते थे, आज हम डबल ट्रिपल डिजिट में है और अभी भी आप ये कह रहे हैं कि बेहतरीन शेयर है। और दूसरा आपका शेयर भारत इलेक्ट्रॉनिक्स भी है। सर नोटिस हो गया, अच्छे से बता दिया। शिवांगी शारदा इस बीच मेरे साथ जुड़ रही हैं, उनका स्वागत करते हैं। शिवांगी के बारे में बता दूं, मोतीलाल ओसवाल से जुड़ी हुई हैं और शिवांगी की एक बहुत ही बेहतरीन चीज़ है कि वो जैसी एक्सपायरी और नई सीरीज़ होती है ना, तो ऐसे ऐसे सौदे ढूंढ के रखती हैं, वो पूरी सीरीज़ में आपको ज़्यादा मेहनत नहीं कराती। सौदे लीजिए, पूरी सीरीज़ के लिए बैठ जाइए, लास्ट सीरीज़ जब खत्म होगी शिवांगी शारदा को थैंक यू का एक मैसेज भेजो और पैसा बनाओ, फ्री हो जाओ। शिवांगी ठीक है ना? आपके रिसर्च मैंने जो देखी, आप मेरे को भेजते हो ना जो डाटा, मैं उसमें से कई बार आपके सौदों से जज कर लेता हूँ कि आपके सीरीज़ की जो स्टार्टिंग में ट्रेड है वो बहुत ही शानदार होते हैं। शिवांगी आप अपने जरा ट्रेडिंग कॉल से ही आज शुरुआत करो, जरा बताइए आपके ट्रेड कौन से हैं।
बिल्कुल डिम्पी जी, बहुत बहुत शुक्रिया और आभार।
Thank you, thank you.
अम, हम देखते हैं कि इस बार जो सीरीज का स्टार्ट हुआ है जनवरी सीरीज, you know काफी वॉलेटाइल था पूरा सीरीज और जिस तरह एंड भी हुआ हम यूनियन बजट की तरफ you know hover कर रहे हैं। तो यहाँ पे जो वॉलेटाइल स्विंग्स रहेंगे बुल्स और बेयर्स के बीच में वो जारी रहेगा for the next one week. पर एब्सेंस ऑफ फॉलो अप थोड़ा मिसिंग है तो कैप्ड अपसाइड नजर आते हुए दिख रहा है। निफ्टी में uh, कम से कम लगभग थोड़े बहुत शॉर्ट बिल्डअप हुए हैं, बट बैंक निफ्टी में जो है काफी you know short buildup हुआ है, 63% ओपन इंटरेस्ट एडिशन हुआ है। तो यहाँ पे एक थोड़ी कंसर्न की बात है, यहाँ पे शॉर्ट्स जो है वो काफी uh, जमा हुआ पोजीशन बनते हुए दिख रहा है। 4000 पॉइंट से ऊपर हमने देखा कि गिरावट भी देखी है बैंकिंग इंडेक्स में। तो यहाँ पे स्टॉक स्पेसिफिक जाना you know एक काफी रीजनेबल रहेगा। तो यहाँ पे पहला पिक जो है मेरा वो मदरसन पे है। स्टॉक काफी अच्छा you know नजर आते हुए दिख रहा है। इसके जो जनवरी सीरीज के रोल ओवर थे वो काफी पॉजिटिव है, कम से कम 94% और ओपन इंटरेस्ट एडिशन हुआ है यहाँ पे लगभग you know काफी अच्छी तरह से। तो ये स्टॉक जो है काफी बेहतरीन नजर आते हुए दिख रहा है। अपने पिछले एक रेंज का जो हाई है उसको काफी अच्छी तरह से ब्रेकआउट करके यहाँ पे फॉलो अप बाइंग देखने को मिली है। वॉल्यूम्स काफी इंक्रीज हुए हैं विद पॉजिटिव डाइवर्जेंस। यहाँ पे खरीदारी की सलाह है 120 के लेवल से इमीडिएटली एक्सटेंड होते हुए दिख रहे हैं 113 के एक स्टॉप के साथ।
ठीक है मैम, एक ही है मदरसन सुमी, और तो कोई शेयर नहीं है?
जी बिल्कुल, दूसरा रडार पे है वो है BHEL। Budget का ऑब्वियसली फेवर में है ये स्टॉक एंड हमने देखा है कि एक रेजिलेंट रहा है पूरे बाजार की वीकनेस के बावजूद।
हम्म
जो भी एक वॉलेटाइल स्विंग था वीक ऑन वीक बेसिस, ये स्टॉक में कोई भी छोटे डिक्लाइंस में खरीदारी के मौके ढूंढे गए हैं। काफी पॉजिटिवली प्लेस्ड है टेक्निकली।
हाँ।
यहाँ पे एक रिवर्सल भी देखने को मिल रहा है आरएसआई में, तो यहाँ पे एक 230 तक के लेवल्स एक्सटेंड होते हुए दिख रहे हैं 216 के एक स्टॉप के साथ।
करना पड़ेगा।
ठीक है मैम, बहुत शुक्रिया, आप दोनों शेयर्स आपने अच्छे से बता दिए। अभी हम आपसे और भी स्टॉक्स कुछ पता करेंगे। खुश बोरा भी मेरे साथ जुड़ गए हैं। खुश आपको इस बजट के अंदर करेंगे खुश, तो खुश के अंदर अभी थोड़े से जुड़ते हैं, लेकिन उससे पहले एक काम करते हैं, नवरत्न शेयर का समय हो गया बताने का आपको कि नवरत्न शेयर कौन कौन से हैं, और शरद भी मेरे सहयोगी मेरे साथ जुड़ चुके हैं। शरद बताएं आप।
जी बिल्कुल, बात करें तो ऑफ कोर्स देखिएगा डिम्पी, बीएफएसआई सेगमेंट में बहुत न्यूज़ फ्लोज आ रहा है।
हाँ।
और दूसरा बात क्यू थ्री नंबर्स था, 26 को नंबर्स आए नहीं, लेकिन 27 को सैलाब आया था अच्छे अच्छे नंबर्स का, तो उसमें क्या रिएक्शन आता वो हम लाते हैं अपने नौ के नवरत्न में।
ओके। हाँ।
और आखिरी स्टॉक रहेगा हमारा खबर का, उसमें जो है एक्शन रहता है, वो हमारा स्पेशलिटी है ET Now Swadesh में। और सबसे पहला स्टॉक है इंडिया बुल्स हाउसिंग फाइनेंस। यहाँ पे देखें तो लगभग 3700 करोड़ रुपए राइट्स इशू द्वारा जरिए जो है रेस करेंगे। राइट्स इशू प्राइस डेढ़ सौ रुपये प्रति शेयर का है। और याद रखिए अगर आप दो शेयर होल्ड करते हैं तो एक शेयर जो है आपको मिलने वाला राइट्स एंटाइटलमेंट में। इंपॉर्टेंट डे जो है लिख लीजिए, वो है रिकॉर्ड डेट, वो है फर्स्ट फरवरी को, और जो राइट्स की जो इशू डेट की जो पीरियड है वो 7 से लेकर 13 फरवरी तक है। और इंपॉर्टेंटली ब्लॉक डील में भी एक यूके की एफआई ने 50 लाख शेयर, जिसको प्लूटस वेल्थ कहते हैं, उन्होंने बाई किया है। पिरामल एंटरप्राइजेस जो थीम है वो है एसेट मोनेटाइजेशन का, जो नॉन कोर एसेट है उसकी बिकवाली कर रहे हैं। और अब जो है उन्होंने 20% की पूरी स्टेक जो है बिकवाली कर दी है श्रीराम इन्वेस्टमेंट होल्डिंग्स की, जिसमें 1440 करोड़ रुपीस जो है कंपनी को मिलेगा। जून लास्ट ईयर को देखा जाए तो उन्होंने जो है अपनी पूरी स्टेक श्रीराम फाइनेंस में भी बिकवाली की थी, 10% की स्टेक थी उनकी रफली, तो 5000 करोड़ तक की जो है उन्होंने सेल की थी। तो इसके कारण क्या हो रहा है कि जो लिक्विडिटी बफर है कंपनी में कंसोलिडेटेड बेसिस पे, उस पे जो है बेनिफिट देखने मिल सकता है। वेदांता के तीसरे तिमाही के नतीजे स्ट्रॉन्ग थे और जो ग्रोथ आया था वो एल्यूमिनियम प्राइस ले लीजिए और जिंक प्राइस, उसमें बढ़ोतरी देखने मिली थी और वॉल्यूम्स वो लेवल्स में भी पिकअप आया है। चौथा स्टॉक वो है हमारा मैक्रोटेक डेवलपर्स। तीसरे तिमाही के नतीजे शानदार देखने मिले, अनुमान से बेहतर आंकड़े आए थे। और इसके अलावा कंपनी जो है 11 प्रोजेक्ट लॉन्च करने वाले हैं और इसका जो वैल्यू है 6000 करोड़ के ऊपर होने वाला है मार्च के तिमाही में। और इम्पोर्टेंटली 5000 करोड़ ये अलग से रेस करने वाले हैं अपने फंड रेस के लेके। HDFC bank पे भी एक इंपॉर्टेंट न्यूज़ फ्लो आया है, यहाँ पे आरबीआई ने अलाउ कर दिया है एलआईसी को 10% तक का ऑलमोस्ट जो अपनी स्टेक बढ़ाने के लिए। लेकिन याद रखिए ये एक साल का एक बफर पीरियड दिया है और इसका मतलब ये नहीं है कि एलआईसी आज ही अपनी स्टेक बढ़ा सकती है, उन्हें एक साल का जो है ये एक मौका दिया गया है अगर उनको बढ़ाना है तो। करंटली 5% स्टेक एलआईसी का HDFC bank में है।
जेंटेक की बात करें, स्मॉल कैप कंपनी है, लेकिन जो तीसरे तिमाही के नतीजे आए थे वो बहुत स्ट्रॉन्ग सेट ऑफ नंबर्स देखने मिला था और वहीं हज़ार करोड़ रुपए का जो कैपिटल रेज है इक्विटी मेथड्स के जरिए उसकी भी बोर्ड की अप्रूवल आ गई है। हमारा सातवां स्टॉक रहेगा एस बी आई कार्ड्स। यहाँ पे जो है तीसरी तिमाही के नतीजे कमज़ोर देखने मिले हैं और जो क्रेडिट कॉस्ट है उसमें बढ़ोतरी देखने मिली है और ये हाई बेस के कारण भी हुआ है। तो ये तो हमारे सात स्टॉक्स हुए। हमारा आठवां स्टॉक वो है बिग बोल्ड ब्रोकरेज। इसमें ये स्टॉक जो फोकस में रहेगा वो है कॉनकॉर्ड बायोटेक। सिटी की रिपोर्ट आई है, इनिशिएट बाय रखा है, target price seventeen twenty rupees per share और वो कह रहे हैं कि आगे जाते जो रनवे है ग्रोथ का उसमें बहुत स्ट्रेंथ देखने मिल सकता है। रेवेन्यू और अर्निंग्स अगले आप तीन साल में एक्सपेक्ट कर सकते हैं बाईस से लेकर ट्वेंटी नाइन परसेंट तक का ग्रोथ दे सकती है और प्रीमियम वैल्यूएशन सस्टेन कर सकती है स्टॉक में। तो एक पॉजिटिव ब्रोकरेज की व्यू आ रही है आपके कॉनकॉर्ड बायोटेक के लिए। हमारा आखिरी स्टॉक, हमारा आखिरी स्टॉक है खबर, वो है के एन आर कंस्ट्रक्शंस। यहाँ पे एक बड़ी इरिगेशन ऑर्डर कंपनी को मिल सकती है और इम्पॉर्टेंटली देखा जाए तो चैनल चेक सजेस्ट कर रहे हैं कि जो प्रोजेक्ट एग्जीक्यूशन है आने वाले महीनों में जो है इम्प्रूव कर सकता है और जो बिडिंग आ सकती है वो स्टेट्स जो इंक्लूड करते हैं आपके मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र और उड़ीसा। अब इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि इरिगेशन लगभग सोलह सौ करोड़ का ऑर्डर बुक है और अट्ठाईस परसेंट का टोटल ऑर्डर बुक सिर्फ इरिगेशन सेगमेंट में ही है। तो के एन आर कंस्ट्रक्शन को ज़रूर अपने रडार में रखिएगा।
ठीक है शरद, आपने सारे के सारे शेयर्स बता दिए और मैं बता दूं के एन आर कंस्ट्रक्शन जैसे अभी शरद ने बताया, मैंने तुरंत उसको टेक्निकली चेक किया, ये टिपिकली एक ब्रेकआउट शेयर भी हो सकता है। अभी मैं इसके बारे में पता करूंगा। अभी आप देख पा रहे होंगे एक परसेंट है और इसमें ना रेट फ्रीज हो गया ये एक्चुअली, ये ढाई रुपये आज ऊपर खुल रहा है। एक काम करते हैं, खुश बोरा हमारे साथ जुड़े, पहले उनके जरा ट्रेडिंग कॉल्स ले लेते हैं, फिर अलग अलग स्टॉक्स का समय बचा हुआ है वो भी पता करेंगे। खुश, आपके trading calls, good morning.
Good morning Dimpy, आपको सारे पैनलिस्ट और सारे दर्शकों को भी वेरी गुड मॉर्निंग। देखिए दो पिक्स हैं मेरे, सीमेंट्स है, स्टॉक में अच्छा खासा you know traction बना हुआ है, स्ट्रेंथ दिख रही है। Four two nine five, four three eight zero के टारगेट से लॉन्ग कर सकते हैं, फोर वन टू फाइव यहाँ पे स्टॉप लॉस लगाएं। एक और स्टॉक ज्योति लैब्स, इस स्टॉक में भी अगर आप देखें तो किसी तरीके का मार्केट की वॉलेटिलिटी के साथ कोई प्रभाव नहीं देखने मिला है, स्टॉक की ट्रेजेक्टरी अप ही है। तो फाइव सिक्सटी, फाइव एट्टी के जो टारगेट्स हैं इसके लिए आप ज्योति लैब्स में एक लॉन्ग पोजीशन कंसिडर कर सकते हैं। फाइव थर्टी फाइव इसको अपना स्टॉप लॉस लेके चलें। एंड एज अ डिस्क्लेमर, ये स्टॉक्स हमने हमारी एडवाइजरी सर्विस के तहत हमारे क्लाइंट्स के साथ भी डिस्कस किए हैं।
ठीक है, ज्योति लैब आपका काफ़ी इंटरेस्टिंग शेयर है सर, हम तो कई दिन से इसको देख रहे हैं। एक बार आपसे पहले भी मेरी चर्चा हो चुकी है ज्योति लैब, कुछ ध्यान है ना आपको भी? ज्योति लैब एक बार हमारी पहले भी चर्चा हो चुकी है इस पे तो।
बिल्कुल डिम्पी, इनफैक्ट साढ़े चार सौ के रेट से हम कॉन्स्टेंटली इसको मॉनिटर और रिकमेंड करते आए हैं।
यस
हमारे इस चैनल पे भी हमने इतनी बार डिस्कशन किया है। और आप देखें स्टॉक ने हार्डली अपने ट्वेंटी डे मूविंग एवरेज को भी you know पिछले डेढ़ से दो महीने में बस टच किया और वहां से फिर से ऊपर की तरफ छलांग लगाई है। तो बहुत ही बढ़िया स्ट्रेंथ है। I hope जो व्यूअर्स हैं उन्होंने सुना हो, पार्टिसिपेट किया हो और एडवांटेज लिया हो इसका।
ठीक है, के एन आर कंस्ट्रक्शन अभी बता के गए थे शरद, एक बार के एन आर कंस्ट्रक्शन चेक करोगे आप मितेश? आप एक बार चेक करोगे क्योंकि आप इसको थोड़ा सिस्टम एंड मेथड के हिसाब से देखना। ओ मितेश नहीं हो पाएंगे, ओके ठीक है। सोनी पटनायक, सोनी एक बार आप चेक करेंगे के एन आर कंस्ट्रक्शन।
जी डेफिनेटली जी, यहाँ पे अगर हम के एन आर कंस्ट्रक्शन देखेंगे तो एक अच्छे लेवल से बाउंस करने की कोशिश कर रहा है। सपोर्ट है करीबन काफी मल्टीपल सपोर्ट्स नजर आ रहा है, 256, 250 के रेंज में बहुत मल्टीपल सपोर्ट है। बट ये यहाँ पे एक कंफर्म ऐसे बहुत ही अग्रेसिव ब्रेकआउट बाई भी नहीं है मेरे ख्याल से। थोड़ा सा अगर 275 के ऊपर आज अगर दिखता है, सस्टेन करता है, क्लोज करता है, तो वहां से आपको कंफर्मेशन मिलेगा कि ब्रेकआउट भी आया है और आप यहाँ से एक फर्दर अपसाइड भी देख सकते हैं टुवर्ड्स लेवल ऑफ 292, 297 के रेंज में। तो थोड़ा सा वेट एंड वॉच कीजिए, 275 के ऊपर अगर निकालता है तो आप वहां से बाई कर सकते हैं for targets of 292, 297 and then वहां पे आप स्टॉप लॉस प्लेस कर सकते हैं अराउंड 264।
तो पचहत्तर के ऊपर जा सकता है तो और तेजी देखने को मिल सकता है। फटाफट चूंकि लेवल्स फ्रीज हो चुके हैं, निफ्टी में समझना चाहता हूँ, निफ्टी में उतनी बड़ी तेजी तो दिखनी, अस्सी अंकों की तेजी है। एसजीएक्स निफ्टी एक समय हम दिखा रहे थे जो गिफ्ट निफ्टी है एक सौ चालीस अंकों की तेजी थी, तो निफ्टी में अस्सी अंकों की तेजी है।
हम्म
निफ्टी बैंक में तीन सौ पाँच अंकों की तेजी है। निफ्टी बैंक जैसे कि चर्चा कर रहे थे ज़्यादा मजबूत खुलेगा क्योंकि वहीं ज़्यादा गिरावट देखने को मिली।
हम्म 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 हम्म
निफ्टी बैंक निफ्टी में क्या करे इस लेवल पे?
इस लेवल पे कुछ नहीं किया जाए, क्योंकि देखिए पहली बार आपको ऐसा हो रहा है कि आपके मंदी से आप थोड़ा सा तेज़ी में यानी कि शॉर्ट कवरिंग पे आ रहे हो, और जैसे आपको मैंने शुरुआत में बताया 150 पॉइंट का आप आधा खोल रहे हो यानी कि 80 पॉइंट ही खोल रहे हो, ये ये अभी थोड़ा ना रुकना चाहिए। इसलिए मैंने आज शुरुआत में बोला था सिर्फ 20-30% के लिए आना, अभी पूरे के लिए आने की ज़रूरत नहीं है। अभी ऐसा नहीं है कि बाजार एकदम से आपको आके तुरंत ऐसे लेगा गड्डी रख लो आप, ऐसा कुछ नहीं होने जा रहा। तो आप क्या करो, सिर्फ 10-20% वाली अपनी पोजीशन रखो, आप अपने स्टैंड पे कायम है, 10 से 20% ही पोजीशन बनानी चाहिए, रिमेनिंग को भी छोड़ देना चाहिए। मंदी वाले भी सिस्टम में भी बने रहे, अभी उनके स्टॉप लॉसेस कटे नहीं है, इसलिए अभी उम्मीद ना हारी, हो सकता है आपको भी वापस से मौका मिल जाए। इसलिए जिनके पास पोजीशंस नहीं है, जो आज पहली बार सौदा करने के लिए आ रहे हैं, सिर्फ 20% और टाइट स्टॉप लॉस इक्कीस तीन सौ का, दो सौ का, या आप जैसे कंफर्ट लगे, पहला टारगेट इक्कीस आठ सौ का।
तो इक्कीस आठ सौ के हिसाब से आप खरीदारी करके चल सकते हैं, इक्कीस दो सौ के आसपास का आप स्टॉप लॉस लगा सकते हैं। फटाफट कुछ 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 स्टॉक्स पे चर्चा करते हैं। जेनटेक देखिए, नतीजे काफ़ी बेहतर देखने को मिले, शुरुआत अच्छी होती दिख रही है। क्या राय होगी जेनटेक पे आपकी?
सो, इसे फिलहाल आप वेट एंड वॉच लिस्ट में ही रखें। uh, मुझे लग रहा है यहाँ पे थोड़ा सा जो प्रेशर है you know on the upside selling का रहेगा। You know 765 770 के जो जोन है यहाँ पे थोड़ा सेलिंग प्रेशर आ सकता है, तो फिलहाल वेट एंड वॉच लिस्ट पे रखें इसे।
जो अगला शेयर है चोलामंडलम इन्वेस्टमेंट, वहां भी हम देख रहे हैं कि नतीजे अच्छे देखने को मिले हैं। शुरुआत जो है उसमें भी थोड़ी सी जो है मजबूती के साथ होती हुई दिख रही है, दो परसेंट की मजबूती हो रही है। कुछ इस पर क्या राय होगी आपकी?
देखिए, ये मुझे लग रहा है बाइंग के लिए बिल्कुल तैयार हो चुका है। कंसोलिडेशन रेंज में था, पॉजिटिव बायस के साथ यहाँ पे यू नो ट्रेड कर रहा था। ओपनिंग भी इसकी you know on the upside हुई है। मुझे लग रहा है यहाँ पे 1300 और 1325 के टारगेट्स के लिए लॉन्ग पोजीशन बना सकते हैं और 1245 के करीब अपना स्टॉप लॉस लेके चल रहे हैं।
ठीक है।
सोनी, आज नंबर आने वाले हैं बजाज फाइनेंस के। बजाज फाइनेंस को लेकर क्या आप किस लेवल पर खरीदारी करनी चाहिए?
तो मेरी सलाह रहेगी बजाज फाइनेंस को फिलहाल अवॉइड करें। स्टॉक में हर राइस पे सेलिंग प्रेशर देखने मिला है, ये प्राइम शॉर्टिंग कैंडिडेट बन चुका है। अगर किसी भी तरीके का उछाल आता है तो मुझे लग रहा है यहाँ से एग्जिट ढूंढना चाहिए। I think Bajaj Finance is for now you know on a wait and watch और एन अवॉइड लिस्ट रादर, तो मैं इसमें वेट एंड वॉच करूंगा।
वेट एंड वॉच करने के लिए फिलहाल के लिए। वैसे ये सवाल जो है ना कुछ सोनी के लिए, तो सोनी आपको कैसा लग रहा है बजाज फाइनेंस इस लेवल पे?
जी मनीष जी, यहाँ पे बजाज फाइनेंस में शॉर्ट रोल ओवर्स बने हैं, सो स्टॉक काफी वीक नजर आ रहा है यहाँ पे। इनफैक्ट हम देखेंगे तो 6800 के लेवल्स तक एक बार टेस्ट कर सकता है और ऊपर की तरफ जब तक 7250, 7300 के ऊपर डिसाइसिव क्लोज नहीं देते तब तक ट्रेंड रिवर्सल के चांसेस कम है। सो मेरे ख्याल से थोड़ा सा आप इसको अवॉइड कीजिए, 6800 टेस्ट कर सकता है ऑन द डाउन साइड।
ठीक है शिवांगी, अंबुजा सीमेंट में आज कोई ट्रेड ले सकते हैं क्या? दस रुपये ऊपर खुल रहा है अंबुजा सीमेंट, आज ही आज में कोई ट्रेड लेना चाहिए?
जी, पूरे ही यू नो सीरीज में हमने देखा कि ये स्टॉक के काफी एक रेंज बाउंड मूव रहा है, लैकलस्टर रहा है थोड़ी बहुत, पर अब जो है एक अच्छी यहाँ पे बाइंग इंटरेस्ट देखने को मिल रही है अगेन। इंटरेस्टिंगली इस स्टॉक में हमने देखा है कि पूरे ही सीमेंट पैक में आउट परफॉर्मर भी रहा है एंड कहीं ना कहीं यहाँ पे एक अच्छी रोल ओवर 97% के you know roll overs long side में ऐड हुए हैं लॉन्ग बिल्डअप के साथ। तो यहाँ पे जो तेजी है वो एक्सपेक्ट होते हुए दिख रही है अपसाइड की तरफ। नेक्स्ट टारगेट्स जो है वो बनते हुए दिख रहे हैं अराउंड 590 के और फिर 600 के, और क्रूशियल सपोर्ट रहेगा 560 के आसपास।
तीस सेकंड बाद मार्केट खुल जाएगा। हालांकि आईआरबी के भी नंबर हैं और इस बीच इसके ये गैप के साथ खुल रहा है तीन परसेंट। मैं आपको बता देता हूँ कि निफ्टी के काउंटर्स के समय की सिचुएशन क्या है। अगर आप स्क्रीन पे फटाफट से दिखाते जाएँ तो दो परसेंट, ढाई परसेंट ओ एन जी सी ऊपर खुल रहा है। इसके अलावा tech mahindra के अंदर आई टी की लीडरशिप है, एक से डेढ़ परसेंट ये ऊपर खुल रहा है। थोड़ा पिटा था नंबर्स बाद, अब बेस बनाने का काम करेगा। आईसीआईसीआई बैंक, एनटीपीसी और कोटक बैंक, ये कुछ एक शेयर्स हैं जो चल रहे हैं। मेरे को देख के अच्छा लग रहा है कि एसबीआई, आईसीआईसीआई और कोटक भी है एचडीएफसी के साथ साथ में। फिलहाल आप शुरुआत में कुछ जरा बड़े शेयरों की वेटेज कुछ हिसाब से चेक करना पड़ेगा, फिर देखते हैं क्या होगा। फिलहाल तो 1400 शेयर एडवांसेस के साथ खुल रहे हैं, 80 पॉइंट का पहला टिक है, 100 पॉइंट पार कर सकता है झटके में, लेकिन आप हर्षोत्साहित और जैसे आज गौरांग सर ने भी कहा कि लालच ना हो थोड़ी सी, तो इसलिए थोड़ा रुक जाना चाहिए। अब ये हो गया 100 पॉइंट के पार 117, लेकिन आप ना 20% अपने सौदे पंच करो सुबह सुबह ही, हमने आपको बताया भी था और हम खुल के बता रहे हैं, सिर्फ 20% अपने सौदों को पंच करो, अभी और के लिए रुक जाओ, इक्कीस दो सौ का एक स्टॉप लॉस लगा के रखो। अब आते हैं जरा एचडीएफसी, आप देखो डेढ़ परसेंट ऊपर खुल रहा है, थोड़ा एलआईसी वाला फैक्टर है। देखिए खबर अभी आई है, डाइजेस्ट होने में समय लगेगा, एचडीएफसी को रुक जाना चाहिए। आज ना मितेश ने एक बहुत बढ़िया आपको लेवल बताया था कि 1480 के ऊपर आप शुरू कीजिएगा, अभी आया नहीं है एचडीएफसी के ऊपर। तो थोड़ा सा रुकिएगा, 1600 शेयर एडवांसेस के साथ आपको ट्रेड कर रहे हैं। मैं आपको ना हर शेयर और हर चीज़ को जो लेवल्स मैंने नोटिस किया आपके सामने करता जा रहा हूँ। 80 से हो गए हम 120 पॉइंट, 40 पॉइंट आपके पास आए हुए हैं, ठीक है। अब अपने ही स्टॉप लॉस, अपना ही रेल, अपना उसका जो इंट्राडे स्विंग वाले हैं वो अपने हिसाब से देखते जाएं। हाँ, ज़्यादा चीज़ बोली नहीं जा सकती ऑन एयर। आते हैं जरा तेजी वाले शेयर्स पे। ओएनजीसी करीब पौने तीन परसेंट, एच डी एफ सी दो परसेंट, इसके अलावा कोल इंडिया भी ऊपर आया। ध्यान रखा जाए माइनिंग वाले शेयर्स को ना आप ना भूलेगा इस सीरीज के अंदर, हो सकता है गवर्नमेंट माइनिंग से जुड़ा हो कुछ बड़ा चीज भी अनाउंस कर दे। हालांकि है इंटीरियम बजट, लेकिन इस, इस सरकार का पता नहीं कि बार तो बजट से पहले अनाउंसमेंट कर देते हैं, बजट के दौरान इंटीरियम को भी फुल फ्लैज बजट ना बन जाए कहीं ये, ठीक है। तो इसके अलावा कोल इंडिया, अल्ट्राटेक सीमेंट, एसबीआई, ये कुछ एक शेयर्स हैं जिनके पास लीडरशिप आ जा रही है। आज जो कमजोर है वो सिप्ला है। सिप्ला पे ना एक मैनेजमेंट के रिगार्डिंग खबर आई है कि इनकी जो वाइस चेयरपर्सन उन्होंने थोड़ा स्टेप डाउन किया है, तो थोड़ा सा एक बार आप ध्यान रखिएगा उस पर भी, ये डील को भी ट्रिगर करवाएगा आगे चल के, तो इस पे पॉइंट पे भी ध्यान रखा जाए। डॉक्टर रेड्डीज भी आज नीचे है, आईटीसी के नंबर्स आने हैं वो आज नीचे है आधा परसेंट, टीसीएस की वेटेज काम आ जाती लेकिन वो आधा परसेंट नीचे है। ये शुरुआत में मैं कुछ शेयर बता रहा हूँ। अभी हम 120 पॉइंट पे आके रुक गए हैं, 20% माल रेल रखा है आपने, अगर सुबह सुबह ले लिया तो आप इन द प्रॉफिट आ चुके हो। ट्रेलिंग स्टॉप लॉस का फायदा लगाना और सिर्फ बैठे रहो, अभी पूरा सौदा भरने का समय नहीं है। अब आएगा तो हम आपके सामने ज़रूर रखेंगे। 45,300 का पहला टारगेट आज हो गया, 45,500 में हम दूसरे टारगेट पे आएंगे। ये आप स्क्रीन देख रहे हो हीट मैप की, आपको यहाँ पे साफ दिख रहा होगा। आज फार्मास्यूटिकल्स के दोनों प्ले डॉक्टर रेड्डीज और सिप्ला अलग अलग वजहों से आज नीचे हैं। आईटीसी के नंबर है, डिफेंसिव है, और जहाँ पे थोड़ा एग्रेशन होना चाहिए पोस्ट नंबर्स का वो आपको स्क्रीन पर ज़्यादा दिख रहा होगा। एचडीएफसी क्या कर रहा है, सिर्फ एक बैलेंसर वाला काम कर रहा है और कुछ नहीं करेगा। अभी ये बाजार को थोड़ा रोकने का काम करेगा, समय नहीं है अभी एचडीएफसी के अंदर, बट हाँ ये बैलेंसर का काम बहुत अच्छे से कर रहा है और मेरे को खुशी है कि रिलायंस और एचडीएफसी का आज योगदान आपको सोमवार को स्टार्टिंग में देखने को मिल रहा है। मनीष, थोड़ा मिड कैप के कैटेगरी के कुछ शेयर्स हैं तो वो आप बता दो, फिर हम ट्रेडिंग कॉल्स लेना शुरू करते हैं ओपनिंग के।
मिड कैप में देखिए कुछ कुछ छोटे मोटे मझोले ऑटो इंश्योरेंस स्टॉक्स में तेजी देखने को मिली है। जेबीएम ऑटो देखिए, यहाँ करीब तीन साढ़े तीन परसेंट की मजबूती देखने को मिली है। जमुना ऑटो देखिए, वहाँ अच्छी खरीदारी देखने को मिली है। तो थोड़े से ऑटो इंश्योरेंस स्टॉक्स में मजबूती आज के ट्रेड में देखने को मिली है। इसके अलावा कुछ और स्टॉक्स देखिए जहाँ खरीदारी आज देखिए जेपी एसोसिएट्स, वहाँ थोड़ी मजबूती देखने को मिल रही है।
हम्म
खासतौर पर नतीजों के बाद हमने देखा कि जेनटेक है, वहाँ थोड़ी मजबूती देखने को मिली है। इसके अलावा कुछ और स्टॉक्स देखे जहाँ खरीदारी आज के ट्रेड में खासतौर पर देखने को मिल रही है। गुजरात अंबुजा स्पोर्ट्स देखिए, वहाँ देखने को मिली है। और इलेक्ट्रा ग्रीनटेक देखिए, वहाँ आज के ट्रेड में करीब हम देख रहे हैं कि साढ़े चार पाँच परसेंट की मजबूती देखने को मिली। एक आपका फैंसी शेयर आईएफसीआई, वहाँ वापस से आज तेजी है, करीब साढ़े चार परसेंट की मजबूती देखने को मिली है।
हम्म
भारत बिजली देखिए, वहाँ थोड़ी खरीदारी, आईएफसीआई में आज दस परसेंट का सर्किट। अभी मैं जब देख रहा था तब चार परसेंट की मजबूती थी, अब जो है दस परसेंट का सर्किट डिम्पी शेयर में लग चुका है। लगातार आप खुश और आप दोनों जो है इस पर राय देते रहे। इसके अलावा आप देखिए आज के डेट में भारत बिजली में एक अच्छी मजबूती देखने को मिली। एस जी बी एन यहाँ खरीदारी जो छोटे प्राइस के स्टॉक्स थे ना, वहाँ आज के ट्रेड में कहीं ना कहीं खरीदारी देखने को मिली। इन्फिनबी में देखिए वहाँ एक अच्छी मजबूती देखने को मिल रही है, पीएनबी में तो खरीदारी देखने को मिल रही है।
हम्म
तो लार्ज कैप के साथ साथ स्मॉल कैप और मिड कैप शेयरों में भी आज के ट्रेड में एक अच्छा रुझान देखने को मिल रहा है।
ठीक है, अब जरा ओपनिंग सौदा लेना शुरू करते हैं। सोनी आपसे शुरू कर रहे हैं, मार्केट आपने भी देख ही लिया होगा तीन चार मिनट में। जरा आपका ट्रेड क्या ओपनिंग का?
ये मेरा रहेगा एलआईसी हाउसिंग फाइनेंस में। यहाँ पे रोल ओवर्स भी अच्छे देखने को मिले हैं, surprisingly on the long side देखने को मिला है और एक ब्रेकआउट भी अटेम्प्ट कर रहा है अभी इमीडिएट पे आप देख सकते हैं। करंट लेवल्स पे आप ले सकते हैं 593 ऑन छोटे डिप टुवर्ड्स 590 ले सकते हैं। स्टॉप लॉस लगा है 584 का और टारगेट है 610, 615।
610 का टारगेट लिखो, अगर सामने लिख सकते हो ना वो लिख भी दो, सिर्फ बाइंग के स्टेप लगाने के हम भी लिख देते हैं इधर। 584 का एक स्टॉप लॉस लगाओ, 610 का एक स्टॉप लॉस टारगेट रख के एलआईसी हाउसिंग रखो, दो ढाई परसेंट ऊपर है, स्पीड से चल रहा है शेयर। शिवांगी आपका ओपनिंग का सौदा कौन सा है?
जी बिल्कुल, यहाँ पे मुझे क्यूमिन्स बहुत पॉजिटिवली प्लेस नजर आते हुए दिख रहा है। ये स्टॉक की ये खासियत है कि यहाँ पे ब्रेकआउट के बाद जब फॉलो अप बाइंग होती है तो काफी एक अच्छा अपमूव यहाँ पे देखने को मिलता है। पूरे ही स्पेस में हमने देखा है कि एक अच्छी बाइंग इंटरेस्ट बनते हुए दिख रही है और वीक ऑन वीक बेसिस ये स्टॉक काफी स्ट्रॉन्ग है। अच्छे रोल ओवर्स के आंकड़े हैं तो स्टॉक जो है एक्सटेंड होते हुए दिखेगा लेवल्स के अराउंड 2280 तक के लेवल्स और 2160 के एक स्टॉप को हम ध्यान रखें।
2160 का स्टॉप लॉस है, 2280 का टारगेट है, याद रखा जाए। और हम कोशिश करेंगे कल से प्लेट भी सामने आए जो स्टॉप लॉस और टारगेट की बन रही है, ताकि किसी तरह की कोई गलती ना हो आपसे, ना ही भरने में ना ही उसको निकालने में। ठीक है खुश, आपका जरा ओपनिंग का ट्रेड?
तो डिम्पी, ओपनिंग ट्रेड देने के, के साथ साथ मैं एक्चुअली अदर दो अपडेट देना चाहूंगा। पहला तो है सीमेंस।
यस,
फ्राइडे थर्सडे का रादर जो you know आपका आफ्टरनून शो था Feb Series की एक्सपायरी के लिए, जब हमने कुछ कॉल्स सजेस्ट किए थे उसमें सीमेंस सजेस्ट किया था 4200 के टारगेट के लिए, वो उसी दिन अचीव हुआ था। आज सुबह भी हमने 4295 के पहले टारगेट के लिए सीमेंस सजेस्ट किया है और पहला टारगेट तो अचीव हो ही गया है। मेरे हिसाब से 4400 के करीब का जो दूसरा टारगेट है इसके लिए सीमेंस में अभी भी बने रहना चाहिए। एक और स्टॉक जो थर्सडे की you know afternoon call में सजेस्ट किया था which is you know Tata Power, तो यहाँ पे भी अगर आप देखें तो जो 370 का टारगेट था फ्यूचर्स का Feb Series के लिए वो भी अचीव होता हुआ नजर आया है। तो मेरे हिसाब से अभी भी इन दोनों स्टॉक्स में बने रह सकते हैं। Tata Power, Siemens, I think दोनों ही स्टॉक्स में अच्छी खासी तेजी आने वाले कुछ दिनों में जो है ये आपको बढ़ती हुई नजर आएगी। तो जिन दर्शकों ने लिया हो, मेरी सलाह रहेगी कि इसमें अभी ट्रेलिंग स्टॉप लॉस लगा के होल्ड करें रादर देन बुकिंग प्रॉफिट्स। अब जो ओपनिंग ट्रेड की बात है, एक स्टॉक जो एक अच्छा सा कमबैक कर रहा है वो है इंजीनियर्स इंडिया। अब मैं कमबैक इसलिए कह रहा हूँ because एक अच्छा सा you know spike देखा था हमने, जहाँ 256 तक एक you know jump लगाया था इस स्टॉक ने, फिर एक प्रॉफिट बुकिंग आई थी 220 के आसपास। तो इसका जो रिवाइवल है it is on course now. 220 का ही जो लेवल है एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग स्टॉप लॉस के तौर पर अब आपके लिए एक्ट करेगा। पहला टारगेट 255 और ये क्रॉस होते ही 270 तक के लेवल्स यहाँ पे देखने मिल सकते हैं। तो इंजीनियर्स इंडिया को बिल्कुल अपने रेडार पे रखें फिर से।
सीमेंस सर, इसके लिए बहुत बहुत बधाई। मेरे को अच्छे से याद है आपने Feb Series के हमको सौदे दिए थे और हमने उसमें रखा था सीमेंस का नाम। टाटा पावर भी आप कह रहे हैं चल सकता है। शिवांगी की तरफ से कमिंस इंडिया है और सोनी कह रहे हैं L I C housing finance. Gaurang sir, एक चीज़ मेरे को आपसे और थोड़ा पता करनी है। आ, सर, कई बार क्या होता है, जैसे हम शुरुआत में भी कह रहे थे कि एच डी एफ सी की वजह से, क्योंकि उसकी वेटेज है, जो फैक्ट है सो फैक्ट है, इसमें बुरा क्या है, उसकी वेटेज थी, वेटेज से क्या हुआ कि बैंक निफ्टी कुछ ज़्यादा ही टूट गया, तो थोड़ा ना मनोबल आई सी आई सी आई वालों का भी टूट गया, थोड़ा सा मनोबल कोटक वालों का भी टूटा, इंडसइंड वालों का भी टूटा। ये स्वाभाविक है, हम न्यू ह्यूमन है, हमारे पे फ़र्क पड़ेगा इस चीज़ का, भावनाओं का और भाव का भी। तो गौरांग सर, मेरे को ज़रा ये बताइए कि भाई बैंकिंग में कोई एक दो शेयर मेरे को आप बता सकते हो, थोड़ा मैं पोजिशनल भी रखूंगा और मेरा, मेरे को मेरा सेफ्टी भी मिल जाए, मतलब ठीक है सेफ्टी और ग्रोथ दोनों आ जाए हाथ में। सर एक बार अनम्यूट कर लीजिए गौरांग सर, तभी आवाज़ आएगी।
क्षमा चाहता हूँ इसके लिए डिम्पी जी।
नहीं कोई बात नहीं, बताइए सर।
तो जब भी थोड़ा बहुत भूकंप आता है या हवाएं तेज चलती है और एक बड़ा पेड़ थोड़ा बहुत हिलने लगता है तो पड़ोसी जो छोटे मोटे या थोड़े बहुत उतने बड़े पेड़ नहीं होते हैं वो तो ज्यादा हिलते हैं, इसमें आश्चर्य नहीं होना चाहिए।
हम्म।
और जैसे टिप्पणी मैंने प्रोग्राम के शुरुआत में की कि एक तिमाही के नतीजे अगर थोड़े बहुत मायूस आते हैं कुछ जगहों पर, उसका ये अर्थ नहीं होता है कि आप पिछले 10-15 साल का इतिहास भुला करके अपनी लंबी अवधि का निवेश है वो निकाल दो। तो एच डी एफ सी पर तो टिप्पणी करी दी है मैंने, Axis, I C I C I, Kotak, IndusInd bank और आई सी आई सी आई बैंक, ये सभी पर हमारी कवरेज है। और सरकारी बैंकों में भी हमें State Bank of India, canara bank, Bank of Baroda, Bank of India, P N B, ये अच्छी लगती है। और एक बात और कहना चाहूंगा डिम्पी, अगर हमारे भारत देश को आने वाले समय में नेक्स्ट ट्रिलियन डॉलर इकोनॉमी बनना है तो मेरे ख्याल से वित्तीय क्षेत्र यानी कि बैंकिंग और अच्छी मजबूत एनबीएफसी का योगदान बहुत जरूरी होगा, क्योंकि बिना नकदी के आप उधर तक पहुंच नहीं पाओ।
मैं आपके साथ पॉइंट टेकन है सर, और आपने हमको जो दूसरे शेयर्स बता रहे हैं आईसीआईसीआई वगैरह, ये भी हम ज़रूर ज़रूर ध्यान रखेंगे। मैं एक काम करूंगा, आज जरा सोनी को फिर से thank you करूंगा, क्योंकि रिलायंस इंडस्ट्रीज चलता है तो मेरे को एकदम से सोनी की याद आ जाती है उस कॉल के बारे में भी जो उन्होंने हमको सत्ताईस सौ के लेवल पे दी थी। आज भी सोनी आपका ट्रेडिंग कॉल्स में सुबह रिलायंस इंडस्ट्रीज था, आपने एक ही दिया था, ये शेयर एक परसेंट ऊपर है, तीस रुपये है। आ, वैसे तो जो कॉल वाले उनका प्रॉफिट बुक करके बाहर आ जाना चाहिए क्या, जिनके पास कॉल थी सत्ताईस सौ की?
जी डेफिनेटली डिम्पी जी, जब लास्ट वीक में हमने 2700 कॉल दिया था, करीबन 60 टू 63 के रेंज में दिया था, अभी 85 हो गया है। सो ऑप्शंस के तौर पे एक बार पार्शियल प्रॉफिट तो यहाँ पे बुक कर डेफिनेटली कर देना चाहिए। ऑप्शंस के प्रीमियम थोड़े से डिफरेंट मूव करेंगे, you know as stock stock तो एटलीस्ट कैश में आप लेके रख भी सकते हैं पोजिशनल प्ले के लिए। सो, यहाँ पे डेफिनेटली ऑप्शंस जिन्होंने लिए रखी है, थोड़ा सा पार्शियल प्रॉफिट बुक कर दीजिए, स्टॉप लॉस को ट्रेल भी कर दीजिए अपने कॉस्ट के ऊपर। और मेरा जो फाइनल टारगेट था 96, आप उस पर एक बार नो होल्ड कर सकते हैं फाइनल टारगेट के लिए। इनफैक्ट यहाँ पे थोड़ा सा अच्छा भी लग रहा है, सो 105, 107 के रेंज तक भी जा सकता है options. So I think target आप इंक्रीज कर सकते हैं, पार्शियल प्रॉफिट बुक कर लीजिए, स्टॉप लॉसेस ट्रेल कर दीजिए कॉस्ट के ऊपर।
सीधे तौर पर रिलायंस पे कुछ फटाफट अब कुछ रैपिड फायर स्टॉक्स करते हैं हम दोनों। मैं आपसे कुछ पूछता हूँ और फटाफट आप जवाब देते हैं। सबसे पहले सन फार्मा देखिए, लगातार मजबूत हो रहा है आज के ट्रेड में। कैंडलस्टिक चार्ट दिखाइए। आई की तो बात हुई है, लगातार जो है चौथे दिन अपनी ऊपर अपनी अपर सर्किट पे और लगातार इस शेयर की चर्चा जो है कुछ और डिम्पी ने करी है। लेकिन सन फार्मा देखिए मजबूती बढ़ती हुई जा रही है। क्या राय सन फार्मा को लेकर कुछ
तो, मनीष जी देखिए, पिछले हफ्ते भी हमने सन फार्मा डिस्कस किया था, मजबूती थी, हालांकि एक रेजिस्टेंस बन रहा था यहाँ पे you know तेरह सौ अस्सी तेरह सौ नब्बे का, बट हमने यही व्यू मेंटेन किया था कि इसे बाय करके चले, ट्रेजेक्टरी अच्छी है। अभी भी मेरे हिसाब से यहाँ पे स्टीम बाकी है, यहाँ पे चौदह सौ पचास से लेकर चौदह सौ पचहत्तर तक के लेवल्स जो हैं ये आते हुए दिख सकते हैं और अब इसका जो स्टॉप लॉस है ये फर्मली थर्टीन एट्टी के आसपास बनता है, तो सन फार्मा अभी भी मुझे लग रहा है यहाँ से लॉन्ग किया जा सकता है।
और मजबूती देखने को मिल सकता है। सुप्रीम पेट्रो देखिए, केमिकल स्टॉक्स में स्टॉक्स में हमने देखा अभी भी तेजी बढ़ती हुई दिख रही है, करीब 590 के आसपास ये ट्रेड कर रहा है। क्या राय होगी इस पर?
So, Supreme Petro breakout candidate था, कल रादर थर्सडे को ब्रेकआउट आया था, आज फॉलो थ्रू है, बट मेरे हिसाब से यहाँ पे 600 के आसपास रेजिस्टेंस है, तो रिस्क रिवॉर्ड रेशियो अब फेवरेबल नहीं रहेगा, तो सुप्रीम पेट्रो में प्रॉफिट बुकिंग करने की सलाह रहेगी जिसने you know निचले लेवल पे लिया हो, 600 के आसपास रेजिस्टेंस है, तो सुप्रीम पेट्रो में प्रॉफिट बुक करके चले।
प्रॉफिट बुक करने की सलाह। जेबीएम ऑटो पाँच परसेंट की मजबूती के साथ लगातार बढ़ रहा है। हमने देखा पिछले दोनों 2000 के ऊपर भी ट्रेड कर रहा था, लेकिन वहां से कमजोर हुआ, वापस से ये जो है 1800 के आसपास पहुंचा। जिस तरीके से बीते तीन दिनों में खरीदारी देखने को मिली, अब सुबह सुबह वॉल्यूम के साथ मजबूती देखने को मिली जेबीएम ऑटो में, खासतौर पर इलेक्ट्रा ग्रीनटेक भी दिखाई। दोनों थीम सेम थीम पे चलते हैं, एक साथ चलते हैं, जोरदार शेयर है, दोनों में तेजी है। दोनों में से कोई एक शेयर पसंद करना, किसके साथ जाएंगे अभी?
देखिए, मुझे लग रहा है दोनों ही स्टॉक्स you know अच्छे खासे you know recovery candidates हैं, दोनों में ही बाइंग की जा सकती है। अगर मुझे एक पिक करना हो तो मैं कहूंगा कि जेबीएम ऑटो में you know बिल्कुल नजर बना के रखें। यहाँ पे जो अपमूव है ये और शार्प हो सकता है आने वाले कुछ दिनों में। तो यहाँ पे आप देखिए 2050 और 2100 तक के जो लेवल्स हैं ये स्टॉक छूता हुआ नजर आएगा। 20 डे मूविंग एवरेज का सपोर्ट लेके स्टॉक रिबाउंड कर रहा है, तो मेरे हिसाब से यहाँ पे स्ट्रेंथ जो है लोअर लेवल पे बहुत क्लियरली एविडेंट है। यहाँ पे 1850, 1875 के लेवल्स को अपना स्टॉप लॉस बना के चलें। 2100 में नियर टर्म के हिसाब से कह रहा हूँ, अगर किसी तरीके का भी ऑटो पुश बजट में आता है तो I think उसके ऊपर के भी लेवल्स आने वाले कुछ दिनों में स्टॉक्स में स्टॉक में देखने मिल सकते हैं।
बीएम ऑटो पे। और फटाफट आप निफ्टी और बैंक निफ्टी को दिखाइए। डिम्पी ने कहा था शो के शुरुआत में नौ नौ दस के आसपास उन्होंने कहा कि बीस परसेंट खरीदी और होल्ड कीजिए, आगे बढ़ने दीजिए धीरे धीरे। इक्कीस पाँच सौ पहला टारगेट था, अचीव्ड।
हाँ हाँ, अच्छी हाँ, मोहर लगवा दीजिए भले।
मोहर लगा देता हूँ सबसे पहले कि अचीव्ड, सील बंद मोहर जो होता है ना पोस्ट ऑफिस में लगता है, एक बार लग गया तो फिर कोई एक मोहर लगा दीजिए, टारगेट अचीव इक्कीस पाँच सौ, अगला टारगेट इक्कीस आठ सौ,
हाँ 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 बिल्कुल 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 बिल्कुल। इक्कीस आठ सौ के लिए बने रहना चाहिए और अपना ट्रेल करना चाहिए। मैं आपको बोलूँगा, देखिए पोजीशन मैं ना गौरांग सर के आज ना आज मेरे लिए एक लेसन है एक्चुअली में। गौरांग सर ने जो सुबह सुबह एक वर्ड का इस्तेमाल किया ना कि लालच बुरी बला है, तो थोड़ा देखिए मैं लालच नहीं करना चाहता मार्केट में, लेकिन अपने आप को ना कंफर्ट रखना चाहता हूँ। और एक कंफर्ट मेरा है कि मैं बीस परसेंट तीस परसेंट सौदे के साथ ही खुश हूँ। मेरे को नहीं चाहिए भाई दस लॉट, मैं अगर दस लॉट मार भी सकता हूँ, ले भी सकता हूँ ना, तो मैं सिर्फ तीन ही लॉट लूँ अभी। अभी मेरा ना वो पका नहीं है लेवल्स, तो इसलिए वो यूफोरिया भी खत्म हो चुका है मार्केट के अंदर, आपको मालूम ही है। तो इसलिए इक्कीस पाँच सौ पे आप अब ट्रेल कर लो अगर आपको लग रहा है तो। आज ना आप कमा के ही निकले हो मनीष जी, आज आप कमा के अस्सी पॉइंट पे खुले थे, अभी आप एक सौ अस्सी पॉइंट हो। चलो मैं कह रहा हूँ आपसे नहीं भी हुआ प्रीमियम व्रीमियम एडजस्टमेंट करके सत्तर पॉइंट कम नहीं होते हैं निफ्टी के अंदर मिल जाए, और सत्तर मिनट नहीं हुए बाजार को खुले हुए भी, पंद्रह मिनट है बीस मिनट जैसे भी आप, तो आपने ट्रेलिंग स्टॉप लॉस लगाओ इक्कीस पाँच सौ का।
बिल्कुल पंद्रह मिनट में
अब आपका सौदा कटता है, आप थैंक यू वेरी मच बोलो आज के सभी मेहमानों को और आप बाहर हो जाओ उससे।
तो लगे आप बैंक निफ्टी पैंतालीस तीन सौ के ऊपर ट्रेड कर रहा है, पैंतालीस पाँच सौ को अगर पार करता है यहाँ से दो पॉइंट दो सौ पॉइंट तो और तेजी हो सकती है।
हाँ, बैंक निफ्टी के लिए पैंतालीस पाँच, हाँ हो सकती है पैंतालीस पाँच सौ के बाद, लेकिन आपको अगर लग रहा है कि पैंतालीस पाँच सौ पे मेरे को खुशी है, मेरा हो गया टारगेट, तो आप वो भी कर सकते हो। देखो बुरा कोई भी नहीं है, वो भी नहीं है जो छोटा प्रॉफिट ले रहा है, वो भी नहीं है जो थोड़ा रख रहा है। लेकिन मैं रखने वाले को सिर्फ एक ही चीज़ के बोलूँगा, ट्रेलिंग स्टॉप लॉस का नियम का धर्म को जरूर पाले। रखने का मतलब ये नहीं होता कि आप उस पर आंखें बंद कर ले, रखने का मतलब सचेत रहें और जागृत रहें, है ना। तो जिनको प्रॉफिट बुक हो गया उनकी तो कोई बात नहीं। इसमें दो सौ पॉइंट का अभी भी डाइवर्जेंस है, थोड़ा पीछे है। मैं फिर भी बोलूंगा जिनको लग रहा है कि आज क्योंकि तीन सौ सौ तीन सौ पॉइंट खुला था, हाँ
एक बार कैंडल चार्ट दिखाइए, 170 पॉइंट पे बात हुई थी निफ्टी, मैंने शुरुआत की सत्तर, एक बार कैंडल चार्ट दिखाइए फिर मजा आएगा।
हाँ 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 हाँ
निफ्टी का नहीं, निफ्टी का दिखाइए, बैंक निफ्टी का दिखाइए। अब देखिए वहां से 25 पॉइंट और चल चुका है निफ्टी, मतलब ये फोर्स बाजार में दिख रहा है कि बहुत मजबूत है।
हाँ, यही मैं आपसे बोल रहा हूँ कि आप ना होल्ड करो। वो आप वो देखिए बहुत सिंपल सा है, जो भी जितने भी हमारे मेहमान हैं इन सबके पास भी वही टर्मिनल्स हैं, वही डाटा है। गौरांग सर के तो खैर उम्र ही बीत गई सब डाटा सबको समझने की, है ना।
हाँ बिल्कुल,
तो आप ये सोच के देखो, ये ना बहुत जज हो सकता है कि यहाँ पे पोजीशंस क्या है। देखो इक्कीस पाँच सौ के स्टॉप लॉस लगे हुए ऑप्शंस के अंदर। शिवांगी को बहुत अच्छे से बताया, शिवांगी आपको तो पता ही ना इक्कीस पाँच सौ के आसपास एक रेजिस्टेंस है, और रेजिस्टेंस हम कैसे चेक करते हो ऑप्शन कंसंट्रेशन से, आपने भी देखा होगा। अभी क्या होता है, आप उसको ट्रिगर दबाते हो, ठीक है ना, आपका एक ट्रिगर दबाया तो उसके बाद का रिवॉर्ड मिलेगा ना, आप एक जंप करोगे पार तो उसके बाद का इनाम आपको मिलेगा। शिवांगी ठीक है ना। अब जिनके पास ट्रेलिंग स्टॉप लॉस है वो रखे ना इक्कीस पाँच सौ का, इक्कीस आठ सौ के लिए रास्ता खुल रहा है ना।
जी बिल्कुल डिम्पी जी, पहला जो लेवल्स है वो खुल रहा है 21,750 के लिए, ये एक इमीडिएट लेवल होगा। हमने देखा है कि पिछले दो बार से इंडेक्स यहाँ पे थोड़े बहुत हर्डल्स भी फेस कर रहा है। 21,750 और फिर 21,850 तक के लेवल्स बनते हुए दिख रहे हैं। नेक्स्ट सपोर्ट बेस पॉइंट काफी स्ट्रांग है, अच्छे यहाँ पे पुट राइटर्स अपने पोजीशन बनाते हुए भी दिख रहे हैं।
थोड़ा सा क्लियर कर दो। आप ना बैंक निफ्टी का चार्ट भी देखेंगे ना तो आपको देखेगा उसके अंदर गैप के बाद ज़्यादा पोजीशंस नहीं बनी है। एक्चुअली बैंक निफ्टी को ना डैमेज थोड़ा ज़्यादा हुआ है, आज तो सिर्फ ठीक हो रहा है, इसको हो जाने दो, ठीक पैंतालीस पाँच सौ आ जाने दो। मेरे को मेरा मानना है कि पैंतालीस पाँच सौ बहुत मेहनत करनी पड़ रही है, उसके बाद पैंतालीस पाँच सौ से जब आठ सौ और छियालीस हज़ार होगा ना उसमें कम मेहनत करनी पड़ेगी, थोड़ा रुक जाते हैं। लेकिन हाँ, जैसे ही आपको ठीक लगता है आप अपने हिसाब से ज़रूर चलो, ये आपका फैसला अपने वित्तीय सलाहकारों से पूछ के लेना, हम तो सिर्फ डाटा के बेसिस पर आपके सामने पॉइंट्स रख सकते हैं बस। आगे बढ़ें, जरा स्पीड से कुछ एक और शेयर्स ले लेते हैं। गौरांग सर एक चीज़ बताइए जरा, सर ये जी के अंदर कुछ करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए? कई बार ऐसा लगता है कि वैल्यूएशन को क्यों हाथ से जाने दे, डील नहीं हो रही, कोई ना कोई तो आके करेगा ही ना। अगर प्रमोटर्स को चलाना होता तो चार परसेंट पे पहले ही चला लेते, फिर सोनी से बातचीत ही क्यों की उन्होंने? तो अगर सोनी से बातचीत टूट गया कोई ना कोई और प्लेयर आ सकता है, मार्केट में ऐसी चर्चा चल रही है। फिर एक मन में ये बात आती है कि भाई क्यों ऐसे शेयर में जाएं जहाँ पे पता नहीं है लिटिगेशन से क्या होगा क्या नहीं होगा, कल क्या निकल के आ जाए, इससे अच्छा दूसरे शेयर में चले जाएं। तो ये ना मन में द्वंद्व चल रहा है। सर क्या किया जाए, वैल्यूएशन को देखें या फिर इस लिटिगेशन इस प्रॉब्लम्स को देखते हुए छोड़ दें?
तो जी पर टिप्पणी करने से पहले डिम्पी जी अगर आपकी अनुमति हो तो अनुमति हो तो बाजार ये जो लेवल की अभी आप बात कर रहे थे उस पर टिप्पणी मैं कर दूं, आपकी अनुमति हो तो।
बिल्कुल सर, बिल्कुल।
तो ये जो स्तर हम देख रहे हैं डिम्पी जी, 21,300 का जो हमने स्तर देखा उसके नीचे हम गए और अब भाई आप 21,500 की जो बात कर रहे थे, तो कभी-कभी ना डिम्पी जी बाजार को समझने के लिए ना अंतरिक्ष वाहन विज्ञान जो होता है ना उसकी जरूरत नहीं होती। पिछले साल एक बहुत ही छोटी सी बात बता रहा हूँ, बहुत ही अभी-अभी का जो एक बीता हुआ समय था 2023 में, कम से कम एक से डेढ़ महीने तक हमने एक दायरे में कारोबार किया और वो था 21,300 नीचे में और 21,500 ऊपर में। ये करीबन एक डेढ़ महीने का समय था और ये था मेरे ख्याल से दूसरे आधे में, जुलाई के पश्चात अगस्त सितंबर में एक डेढ़ महीना ये रेंज में कामकाज किया और फिर जब ऊपर की रेंज खुली इक्कीस पाँच सौ की, तो वास्तविकता ये थी कि हमने 22,200 का स्तर देखा। तो आपको ना कभी-कभी थोड़ा बहुत 6-7 महीना साल भर पुराना डेटा जो होता है ना बाजार का, वो ध्यान में रखना चाहिए और बाजार अपने आप आपको समझा देगा कि बाजार कहाँ जाने का, कहाँ जाने की तैयारी कर रहा है। अब आते हैं जी एंटरटेनमेंट पर, तो डिस्क्लोजर अगेन खरीदारी की राय है, लेकिन ये जो हमारी खरीदारी का राय है इस पर हम थोड़ा बहुत आत्मचिंतन कर रहे हैं, क्योंकि जिस तरीके से परिस्थिति उभर रही है और जो खबरें आ रही हैं जी एंटरटेनमेंट और सोनी को लेकर के। और दिक्कत यह है डिम्पी जी कि अब ये शेयर केवल मात्र खबरों के आधार पर चलता है, नतीजों के आधार पर ये नहीं चलेगा। और जैसे जैसे खबरें सकारात्मक आएगी ये आपको पाँच दस परसेंट ऊपर जाता हुआ दिखाई देगा, और अगर नकारात्मक परिस्थिति आती, परिस्थिति आती है तो आपने अपने सामने है एक सौ पैंसठ का स्तर। तो मेरे ख्याल से अगर आपका पुराना निवेश है तो आप बने रहे, और जब मैटर कोर्ट कचहरी में जाके अटकता है ना, तब कोई भी उतावलापन नहीं करना चाहिए।
एग्री सर, आपके दोनों पॉइंट टेकन है। और मैं बोलता हूँ ना, गौरांग सर को आपको ना इसलिए भी सुनना चाहिए कि आपको स्टॉक्स बता रहे हैं, ऐसा नहीं, गौरांग सर को इसलिए भी सुनना चाहिए क्योंकि आपको ना ट्रेडिंग की आदत को सुधारेंगे, आपका मार्केट के इन्वेस्टमेंट के नज़रिए को सुधारेंगे।
डिम्पी, एक चीज़ और मैं कहना चाहता हूँ गौरांग सर को। सर एक बार गौरांग सर को सामने लाइए। गौरांग सर, जैसे जैसे आप निफ्टी के ट्रेडिंग को लेकर बता रहे थे ना, मेरी तरफ से सर आपको प्रणाम है।
जी बताइए।
जैसे जैसे निफ्टी के लेवल को आप बता रहे थे, निफ्टी का चार्ट दिखाइए, निफ्टी भागता जा रहा था। लोगों ने मतलब हमको लगता है महीनों बाद किसी ने सुना होगा गौरांग सर निफ्टी के टेक्निकल चार्ट को समझा रहे हैं।
हम्म,
<laughs> ये कभी कभी नहीं नहीं, ये थोड़ा बहुत ज्ञान प्राप्त हो जाता है।
सर आप बताया करो सर।
जैसे बहुत ही महानुभाव टेक्निकल बैठे हैं चैनल पर, तो उनकी भी बातें सुनते हैं और आप जैसे मनोभाव की भी बातें सुनते हैं, और थोड़ा बहुत ज्ञान हम भी पचाने की कोशिश करते हैं।
जी
नहीं, बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल सर, बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच अच्छे से गाइड करने के लिए। करीब 200 पॉइंट अभी ऊपर है निफ्टी, ठीक है, देखते हैं अभी थोड़ा बैंक निफ्टी को थोड़ा ज़्यादा स्ट्रगल करना पड़ रहा है, देखते हैं अभी क्या होता है। उम्मीद है कि मेरे को पैंतालीस पाँच सौ ये भी आ जाएगा, आ रहा है ऊपर पाँच सौ साढ़े पाँच सौ हो गया ये पॉइंट, और मेरे को लगता है थोड़ी ही देर में आपको पैंतालीस पाँच सौ भी दिख जाएगा, तो आप फ्री हो जाइएगा, आज का आपका काम हो जाएगा।
मुझे मुझे तो लग रहा है पाँच मिनट आप और गौरांग जो है ना और हम तीनों चर्चा कर लेंगे तो शायद ये हो भी जाए।
हाँ नहीं नहीं देखते हैं, थोड़ा मेहनत करनी पड़ती है।
हाँ।
देखिए खैर खैर आगे हम शेयर्स पे आ जाते हैं। शेयर्स पे हम आए तो ज़रा मैं कुछ मैंने पोजीशंस निकाला। अच्छा, एक गोदरेज ना प्रॉपर्टीज़ मैंने निकाला, शिवांगी से पता करना था। शिवांगी, आज ना गौरांग सर से मैंने जब रियल एस्टेट के बारे में पता किया ना, तो वो गोदरेज पे भी बुलिश थे। मैंने अभी थोड़ी देर पहले डाटा देखा तो मेरे को उतना बुरा नहीं लगा, डाटा एफ एंड ओ का भी ठीक बन रहा है शुरुआत में। एक बार ज़रा चेक करोगे आप, अगर गोदरेज ठीक लग रहा है तो फिर पोजीशंस बनाएं क्या गोदरेज प्रॉपर्टीज़ में?
है जिस हिसाब से यहाँ पे एक अच्छी फॉलोअप है, काफी स्ट्रांगली प्लेस्ड है। इसका जो मैकेनिकल इंडिकेटर्स है वो भी एक काफी हायर जोन्स पे स्टेबल होते हुए नजर आ रहा है। मंथ ऑन मंथ बेसिस पे हमने देखा है कि ये चार महीनों से कंटिन्यूअसली आउट परफॉर्म किया है पूरे ही इस सेक्टर में। तो बिल्कुल यहाँ पे जो स्ट्रेंथ है वो कंटिन्यू होते हुए दिखेगी।
नेक्स्ट यहाँ पे जो लेवल्स है, इमीडिएट टारगेट्स अगर हम बात करें तो ट्वेंटी फोर फिफ्टी के आसपास बनते हुए दिख रहे हैं। ट्वेंटी थ्री टेन के एक सपोर्ट को हम ध्यान रखें। दूसरा स्टॉक एक रियल एस्टेट स्पेस में है जो शोभा, वो भी एक काफी अच्छी तरह से बेहतरीन रूप से नजर आते हुए दिख रहा है। रेंज बाउंड मूव है अभी, पर काफी you know resilient है, एक काफी एक सपोर्ट जोन्स को काफी अच्छी तरह से होल्ड कर रहा है, तो यहाँ भी नजर जो है वो डाल सकते हैं।
शेयर मैं आपको थोड़ा और नोटिस कराना चाहता हूँ, वो आज सोनी ने सुबह दिया था L I C housing finance. Soni, आपका जो टारगेट था ओपनिंग ट्रेड का जो आपने दिया था 610 का टारगेट था, 601 आ गया, करीब बाईस रुपये ऊपर है। मेरे को याद है कि करीब उस समय 592, 93 के आसपास का ट्रेड था, 601 आ गया। वेट करना है क्या 610 की, या फिर एक राउंड का प्रॉफिट बुक करे बाहर निकल जाए?
इनफैक्ट आज अभी का जो एक ब्रेकआउट देख, देख, देखने को मिल रहा है काफी अच्छा है यहाँ पे, और जितना वो सस्टेन करेगा अबव 601, 602 के ऊपर, उतना कंफर्मेशन देगा कि सारे कॉल राइटर 600 के लेवल से एग्जिट करेंगे। तो वहाँ पे एक शॉर्ट कवरिंग भी आपको नजर आ सकती है, इसलिए 610 का ही टारगेट दिया है, तो आप इसको होल्ड कीजिए डेफिनेटली।
और
टारगेट है इसको होल्ड करो आप और ट्रेलिंग लगाओ। आईआरबी के बारे में मेरे को आज पक्का से यकीन भी हो रहा था, डाटा भी समझ में आ रहा था, बस मेरे से मिस हो गया पूछना, नहीं तो मैं पूछता जरूर, लेकिन सुबह मैंने आपको नोटिस जरूर करवा था। आईआरबी देखते ही देखते 14% ऊपर है।
और डिम्पी आज केवल देखिए ना, न केवल आईआरबी, बाकी इंफ्रा स्टॉक्स भी देखिए।
हाँ।
nbcc देखिए करीब साढ़े सात परसेंट की मजबूती, एनसीसी देखिए वहाँ अच्छी मजबूती, एससीसी देखिए वहाँ अच्छी मजबूती देखने को मिली। ये मजबूती क्यों है? कुछ एक्सक्लूसिव खबर है स्वदेश के पास बजट से जुड़ी हुई।
तो फिर बताइए, फिर नेकी और पूछ पूछ।
प्रकाश से समझते हैं कि क्या एक्सक्लूसिव खबर है, उसके बाद गौरांग सर से बात करेंगे कि इंफ्रा स्टॉक्स में क्या करना चाहिए बजट से पहले।
देखिए, सूत्रों के हवाले से जो जानकारी हमें मिल रही है उसके हिसाब से अंतरिम बजट में सरकार जो कैपिटल एक्सपेंडिचर टारगेट है उसमें करीब 15 परसेंट तक की बढ़ोतरी कर सकती है। हालांकि ये अंतरिम बजट है, लेकिन उसी प्रोपोर्शन में अप्रैल से जून महीने के बीच जो कैपिटल एक्सपेंडिचर की ज़रूरतें होगी या जो टारगेट है उसमें बढ़ोतरी की जा सकती है और सूत्र हमें बता रहे हैं कि इसमें करीब 15 परसेंट तक की बढ़ोतरी की जा सकती है। इसके अलावा सरकार जो है फिस्कल प्रूडेंस और कैपिटल एक्सपेंडिचर के बीच में एक सामंजस्य बिठाने की कोशिश करेंगी करेगी और उसी के हिसाब से ये ऐलान किए जाएंगे। अगर आप इम्पॉर्टेंट सेक्टर्स देखें जिनके लिए सबसे ज़्यादा कैपिटल एक्सपेंडिचर की, जिसमें सबसे ज़्यादा कैपिटल एक्सपेंडिचर की बढ़ोतरी की जा सकती है वो है एनएचएआई, रेलवेज, हाउसिंग। इन सेक्टर्स के लिए कैपिटल एक्सपेंडिचर में करीब 20 परसेंट तक की बढ़ोतरी की जा सकती है। हालांकि सरकार कैपिटल एक्सपेंडिचर में बढ़ोतरी करने के बावजूद भी जो फिस्कल प्रूडेंस है उसको मेंटेन रखेगी, जो जो रोड मैप तैयार किए गए हैं उसको, उसका पालन करेगी और उसके हिसाब से जो टारगेट रखा गया है, अगर आप फिस्कल डेफिसिट के टारगेट की बात करें तो चालू वित्त वर्ष के लिए 5.9 परसेंट है। इसको ले, इसको अचीव करने को लेकर सरकार कॉन्फिडेंट है। इसके अलावा 2026 तक का जो टारगेट रखा गया है वो है 4.5 परसेंट। लिहाजा सरकार इसी टारगेट के हिसाब से आगे बढ़ रही है।
तो लगातार ET Now Swadesh पर आप एक से बढ़कर एक एक्सक्लूसिव खबरें देख रहे हैं जिसका बजट में ऐलान हो सकता है। गौरांग सर, जिस तरीके से ये माना जा रहा है कि सरकार ठीक है, इंटरिम बजट है और फिर सरकार चुनाव में जाएगी, सरकार का एजेंडा सीधे तौर पे कि इस दौरान जो है ना इंफ्रा, रोड कंस्ट्रक्शन, इस पर जो है काम का जो चल रहा है उसमें कोई धीमापन ना हो, और इसलिए माना जा रहा है कि खर्च बढ़ा सकती है, ऐलान कर सकती है इस बजट में कैप, कैपिटल एक्सपेंडिचर का खर्च बढ़ा सकती है, 10 से लेकर 15% बढ़ाने की बातें चल रही हैं। आप कैसे देखते हो और कोई इंफ्रा प्ले आपको पसंद आता है क्या इस लेवल पर बजट के थीम के आधार पर?
से ये सरकार काफी सूझबूझ समझ वाली सरकार है और कभी भी बजट अगर चुनाव के टाइम आता है तो पिछले बार दो बार हमने देखा है कि मन लुभावन बजट नहीं देते। ये विकास से जुड़ा हुआ रोजगार बढ़ाने से, देश की अर्थव्यवस्था को सुधारने से, नीतियों में बदलाव करके जो फॉरेन इनफ्लोज है उसको बढ़ाने की बातें करती हैं। और हमारा मानना ये है कि इंफ्रास्ट्रक्चर में तो आपको बढ़ावा करना ही पड़ेगा, क्योंकि पहले तो आपको जो पुराने ढांचे हैं उसको दुरुस्त करके आधुनिक बनाने पड़ेंगे और उसी तरीके से आधुनिक नए ढांचे खड़े करने पड़ेंगे। वो फिर आप पोर्ट से जुड़े हो, रेलवे से जुड़े हो, एयरपोर्ट से जुड़े हुए हो, डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर्स हो या फिर आम जनता के लिए हो। निर्माण कार्य मेरे ख्याल से चुनाव के पश्चात नतीजे आएंगे और निर्णायक तरीके से सरकार केंद्र में बैठ जाएगी और जोर से होगा। सीमेंट और लोहे की यानी कि धातु की खपत भी उसी तरीके से ऊपर जाएगी, बिकॉज क्योंकि ये दोनों कमोडिटी के बगैर आप एक मजबूत सक्षम टिकने वाला ढांचा नहीं बना सकते। कंपनीज जो हमें पसंद आती है वो है एनसीसी लिमिटेड, अभी आप शुरुआत में केएनआर कंस्ट्रक्शंस का की बातें हुई थी, उसके साथ पीएनसी इंफ्रा, एक कंपनी और है जिसका आईपीओ मेरे ख्याल से डेढ़ महीने दो महीने पहले आया था 120 या 130 के स्तर पे, वो है जेएसडब्ल्यू इंफ्रा। ये कंपनी जेएसडब्ल्यू इंफ्रा रोड से जुड़ी हुई नहीं है, लेकिन पोर्ट लॉजिस्टिक्स वगैरह से जुड़ी हुई है और मेरे ख्याल से आंध्र प्रदेश तेलंगाना में इनको एक पोर्ट भी मिला हुआ है कामकाज शुरू करने के लिए। तो ये सब कंपनियां इंफ्रास्ट्रक्चर से जुड़ी हुई हैं, वो हमें अच्छी लगती
ओके डन सर। एक शेयर मैं आपको और स्क्रीन पे दिखाता हूँ, मैं सिर्फ अच्छी अच्छी बातें नहीं बताऊंगा, जहाँ पे प्रॉब्लम हो रही है ना वो भी दिखाऊंगा। ए यू बैंक एक बार आप दिखाएं, वो करीब दस परसेंट नीचे आ चुका है, इसके नंबर्स ख़राब आए हैं और नंबर्स में जो ज़्यादा ख़राब है वो इसके असेट क्वालिटी को ख़राब हो रहा है। देखो मार्केट ना बिल्कुल आपको छोड़ेगा नहीं अगर थोड़ा सा भी असेट क्वालिटी इधर उधर ख़राब हो जाएगी, बहुत क्रिटिकल स्टेज पर है। मैं बताता हूँ होता कैसे, आप ना बहुत मेहनत करके किसी चीज़ को अगर आपने पाया है और वो आपसे ख़राब हो जाए, आपके पीछे बहुत मेहनत हुई है बैंक्स के पीछे और वो ख़राब हो जाए ना, तो फिर मन बहुत ज़्यादा दुखता है।
तो यही प्रॉब्लम हो रही है कि असेट क्वालिटी पे थोड़ा सा क्वेश्चन उठा है। मैंने अभी जस्ट चेक किया नंबर्स, पहले मैंने ज़रा गौर नहीं दिया था, लेकिन अभी मैंने जब शेयर के प्राइसिंग चेक करी तो मेरे को ये पता लगा कि हाँ ऐसा क्या हो रहा है, है ना। इस बीच आपको हम बता दें ET Now Swadesh की ना एक और एक्सक्लूसिव खबर के लिए भी आप तैयार हो जाइएगा, ये भी बजट से जुड़ी हुई है, वो है एस का मामला। कुरांग सर को तो खैर पता ही है, एस होने से पहले भी मार्केट देख रहे थे, एस होने के दौरान भी उन्होंने मार्केट देखी है। अब सरकार शायद नए कुछ ऐलान भी कर सकेगी। थोड़ी देर में हमें एस वाली खबर भी आपके सामने लेके आएंगे। जैक ऑफ वगैरह अपनी स्क्रीन पर लगा के रखेगा, उसका एक बड़ा इंपैक्ट पड़ता है, रिलायंस को भी पड़ता है, रिलायंस के पास भी एस काफ़ी ज़्यादा हैं। आगे बढ़ते हैं, जरा पहले कुछ और शेयर मैं जरा सर से चेक करवा लेता हूँ या फिर सोनी से चेक करवाते हैं एक बार जरा। सोनी, शिवांगी और कुश जरा तैयार हो जाएगा, तीन चार शेयर मैं आपसे जरा स्पीड से पता कर लेता हूँ। पहला है एक तो एम्बर एंटरप्राइजेस, तिरतालीस सौ हो गया सोनी, क्या एक बार प्रॉफिट बुक करके पूरी तरह से बाहर निकले? इसका हफ्ते का चार्ट दिखाना है एम्बर एंटरप्राइजेस का।
मेरे ख्याल से यहाँ पे थोड़ा सा पार्शियल प्रॉफिट बुक कर सकते हैं। स्टॉक में अभी भी मोमेंटम नजर आ रहा है up to levels of 4400, 4450, so partial profit book कर दीजिए और एक पोजिशनल तौर से 4100 का स्टॉप लॉस ट्रेल कर दीजिए एंड होल्ड कीजिए इसको 4400, 4450 के रेंज में आप फुल प्रॉफिट बुक कर सकते हैं।
इसके अलावा कुछ और शेयर जो है मेरी लिस्ट में, एक एनटीपीसी भी अभी अभी आया है जस्ट, मेरे को लग रहा है कि इसको सीरीज के लिए रखना चाहिए। शिवांगी एक बार डाटा चेक करेंगे आप?
जी बिल्कुल, एनटीपीसी की अगर हम यहाँ बात करें, ऑब्वियसली फ्लेवर में रहेगा बजट के आसपास, और हम देख रहे हैं कि ये स्टॉक जो है डेली बेसिस पे एक you know एक अपवर्ड स्लोपिंग चैनल में काम कर रहा है एंड एक अपने 50 एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज के आसपास अच्छा सपोर्ट लेते हुए अब आगे बढ़ते जा रहा है ये स्टॉक। यहाँ पे 333 के नेक्स्ट टारगेट्स बनते हुए दिख सकते हैं, 315 के एक स्टॉक को हम ध्यान रखें।
एक और शेयर वो भुलाए नहीं भूल रहा, भूलना भी नहीं चाहिए। मैं बोलूँगा जब जिस तरह का बदलाव आ रहा है क्यों भूलना चाहिए उन शेयर्स को। वो शेयर है पावर वाले। एक्चुअली में पावर जो है ना करंट तो पिछले साल से दौड़ रहा है और मेरे को लग रहा है कि 2024 भी दौड़ेगा। R E C, P F C, अच्छा इसमें भी ना सेगमेंट बहुत है, इसमें फाइनेंस वाली कंपनी अलग है, प्रोडक्शन वाली अलग है। जैसे मैंने अभी एन टी पी सी पता किया, वो तो प्रोड्यूस करती है, पी एफ सी फाइनेंस कर सकती है, आर ई सी आधी अब सोलर हो चुकी है, आधी वैसे तो उसका ऑब्जेक्टिव था कि दूर दराज एरिया में बिजली पहुंचाना आर ई सी का, वो तो हो ही गया, पूरे देश में अमूमन अब सब जगह पे बिजली है। तो अब ये सोलर वगैरह के पैनल में भी आ गई है, थोड़ा फाइनेंसिंग भी कर रही है, है ना। अब आप दूसरे भी और कंपनीज देखोगे अच्छा चल रहा है, जैसे कमिंस और सीमेंस की भी बात हुई, आज शिवांगी ने आपको सुबह सुबह कमिंस बताया था, एक बार दिखाओगे आप? और साथ ही एक बताया था सीमेंस खुश ने, और कहा था ये भी ये भी ना बहुत सारे पावर से जुड़े हुए अप्लायंसेज और चीज़ें बनाते हैं, जो कि जहाँ पे ज़्यादा वोल्टेज का पावर इधर उधर जाता है, तो सीमेंस और कमिंस उसके अंदर दोनों इन्वॉल्व है कंपनी। ठीक, R E C P F C एक बार ज़रा चेक करवाते हैं। खुश एक बार ज़रा दोनों शेयर्स को चेक करोगे, ट्रेड बनते हैं तो फिर लेंगे, क्योंकि इनका पास्ट हिस्ट्री हमने देखी हुई है, काफ़ी तेज़ी से चले हैं ये।
बिल्कुल एक ट्रेड बनता है जिस शार्प रनअप की आप बात कर रहे हैं उसके बाद अगर आप देखें तो एक कंसोलिडेशन था पिछले एक से डेढ़ महीने का, इसमें कंसोलिडेशन देना। इनफैक्ट अगर मैं देखूं तो दिसंबर स्टार्ट में जो लेवल्स थे उन लेवल्स को अब ये दोनों ही स्टॉक क्रॉस करते हुए नजर आए हैं। तो मेरे हिसाब से यहाँ पे बिल्कुल एक ट्रेड बनता है। And I completely agree with you कि पावर सेक्टर जो है इसमें you know इसको लेके बजट में हो सकता है कि कुछ अनाउंसमेंट्स you know आते हुए नजर आए। हमारा भी जो आज का रिपोर्ट है उसमें यही व्यू है कि power sector, agri sector, you know certain you know infra players जो हैं इनमें बिल्कुल ट्रैक्शन दिखेगा और वो फिलहाल स्टॉक के जो प्राइसेस हैं इनमें ट्रांसलेट होता हुआ नजर आ रहा है। अब दोनों ही स्टॉक्स जो आपने मेंशन किए, आरईसी और पीएफसी, दोनों में ही अच्छा खासा ट्रैक्शन है और जैसा मैंने बताया एक कंसोलिडेशन के बाद ब्रेकआउट आ रहा है तो एक सस्टेन्ड अपमूव यहाँ पे आ सकती है। तो अगर पीएफसी की बात करें तो यहाँ पे आप बिल्कुल एक लॉन्ग पोजीशन बना सकते हैं। मेरे हिसाब से यहाँ पे 445 एंड 460 के जो दो लेवल्स हैं इनको टारगेट बना के चलें फॉर द नियर टर्म और स्टॉप लॉस जो है उसको करीब 422 के पास लेके चलें। जहां तक आरईसी की बात है, वेरी सिमिलर स्ट्रक्चर, यहाँ पे बायस वैसे ही कुछ समय से पॉजिटिव चल रहा था, पिछले दो से तीन दिनों का जो रेजिस्टेंस था उसे आज ब्रेक किया है। हो सकता है 500 के आसपास आपको एक you know जो साइकोलॉजिकल मार्क होता है उस पर रेजिस्टेंस आता हुआ दिखे, but once that is taken out I think 520 and 540 तक के मूव्स यहाँ पे देखने मिलेंगे। And on the down side 465 के पास अच्छा सपोर्ट जोन है तो वो स्टॉप लॉस के तौर पे एक्ट करेगा।
और पीएफसी पे ये आया तो जल्दी से कुछ एक शेयर को देखिए, फिर चलेंगे एक्सक्लूसिव खबर पे। टाटा इन्वेस्टमेंट जब मैंने निकाला तो ये करीब साढ़े तीन परसेंट के आसपास की मजबूती देखने को तो अब नौ परसेंट की मजबूती है। और ये जब चलता चलता है ना तो दस परसेंट, पंद्रह परसेंट, बीस परसेंट तक के सर्किट लगे पहले के अगर चार्ट को देखें तो। क्या राय होगी टाटा इन्वेस्टमेंट पे आपकी?
मनीष, मैं आपके सेकंड पॉइंट से बिल्कुल अग्री करता हूं कि जब ये चलता है तो back to back you know upper you know जो मूव्स हैं ये देता है। तो मेरे हिसाब से यहाँ पे एग्जिस्टिंग पोजीशन हो तो बिल्कुल बनी बने रहिए, नई पोजीशन लेना चाहें तब भी ले सकते हैं। थोड़ा पोजिशनल बेट अगर लेके चले तो 5200 तक के लेवल्स यहाँ पे आते हुए नजर आ सकते हैं और जो स्टॉप लॉस है ये 4750 के पास रहेगा। तो ब्रेकआउट के बाद रिस्क रिवॉर्ड रेशियो मुझे यहाँ से काफी फेवरेबल लग रहा है।
अच्छा, एक जो अभी फार्म इंफ्रा कंपनीज चल रहे थे ना, उसमें एक आईआरबी के बारे में आ, हमने कल मीटिंग में भी डिस्कस किया था कि ये बड़ी खबर हो सकती है। इनका ना एक आर्बिट्रेशन था, आर्बिट्रेशन मतलब एक मामला चलता है सरकार के साथ, बाद में वो सेटल हो जाता है तो जिसकी फेवर में जाता है उसके अगेंस्ट में पैसा आ जाता है। तो आईआरबी इंफ्रा को सोलह सौ इक्यासी करोड़ रुपए मिला है और ये इनके फेवर में आया था फैसला, तो ये तेरह परसेंट का गेन इनके पास आ गया है। ठीक है, ये इंफ्रा कंपनीज में आप टिपिकली आर्बिट्रेशन सुनते ही होंगे, वो आपके फेवर में है, तो आप सोलह सौ इक्यासी करोड़ का, इसलिए इसका परसेंटेज और इंफ्रा कंपनी से थोड़ा ज़्यादा है। इसके ट्रिगर होने से और कंपनीज भी चलती है। और के एन आर कंस्ट्रक्शन भी थोड़ी देर पहले शरद आपको बता के गए थे नवरत्न शेयर पे, गौरांग सर भी उसके बारे में जिक्र कर रहे थे। आगे बढ़े, एक ऑप्शंस का ट्रेड भी आपके लिए वेट कर रहा है। आइए देखते हैं ऑप्शंस का चैंपियन नीलेश जैन हमारे साथ जुड़ रहे हैं।
Nilesh sir thank you very much. आपके ऑप्शंस के ट्रेड बहुत अच्छे होते हैं और मैं सही बात बताऊं, ये मैं ऐसा नहीं कि आपसे मैं बात कर रहा हूँ, मैं इसलिए बोल रहा हूँ, मैंने ना बहुत कम ऐसे लोग देखे हैं जिनका ऑप्शंस का बहुत हिट रेशियो जाता है। सोनी बैठी है, उनकी एक कंपनी में एक, एक और उनकी कुलीग है अवनी भट्ट, उनके ऑप्शंस बहुत अच्छे जाते हैं। सोनी के भी जाते हैं, शिवांगी के भी होते हैं और आपके तो खैर अच्छे ही होते ही हैं। तो सर आपका ऑप्शंस का ट्रेड आज का कौन सा है?
मॉर्निंग डिम्पी जी, uh, सबसे पहले तो धन्यवाद।
Morning sir, thank you.
uh, और uh, कोशिश यही रहती है कि ऑप्शंस में जहाँ तक हो सके कि uh, जो भी व्यूअर्स हैं उनका मुनाफा हो।
Yes,
रिस्क रिवॉर्ड हमेशा one is to two maintain करते हैं। तो आज का जो कॉल ऑप्शन हमने आइडेंटिफाई किया है वो है L I C housing finance का।
बिल्कुल। हम्म
मोमेंटम वाले स्टॉक्स पे फोकस करना चाहिए। इस पर्टिकुलर काउंटर में पिछले कुछ दिनों से मोमेंटम देखने को मिल रहा है, एक high top and high bottom formation भी बनता हुआ नजर आ रहा है। तो L I C housing finance का 610 का कॉल ऑप्शन जो करंटली 22 रुपीज के आसपास ट्रेड हो रहा है, 17 रुपीज का स्टॉप लॉस यहाँ रखना होगा, 32 रुपीज के टारगेट्स होंगे। इसका लॉट साइज 2000 का है, इसीलिए ध्यान रखना होगा कि जो अगर स्टॉप लॉस हिट होता है तो रिस्क होगा इसके अंदर 10,000 रुपीज का, और अगर टारगेट हिट होते हैं तो यहाँ पे 20,000 तक के रिवॉर्ड बनते हुए नजर आ सकते हैं। अंडरलाइन की बात करें तो Feburary सीरीज के लिए अंडरलाइन LIC housing finance का हम 625 से 635 की ओर जाता हुआ नजर आ रहा है। यहाँ पे इस मोमेंटम को प्ले करने के लिए 610 का कॉल ऑप्शन लॉन्ग करके चल सकते हैं।
बढ़िया सर, मैं आपको ना एक मिनट के लिए रोकूंगा। देखिए आपके सेंट्रम ब्रोकिंग है और सोनी पटनायक की जीएम फाइनेंशियल्स है, एक बार दोनों को एक बार विंडो पे आप एक साथ दिखाएं।
<laughs> बिल्कुल
नीलेश जैन को, दोनों के पास अलग अलग टर्मिनल्स, दोनों की अप्रोच एक ही है। और आपको एक और चीज़ भी यकीन नहीं हो रहा होगा, स्ट्राइक भी एक ही आया। सोनी का जो टारगेट है 610 का है, अगर नहीं हो रहा हो यकीन तो आप थोड़ा सा यूट्यूब को पीछे कीजिए। मैंने थोड़ी देर पहले भी पता किया था कि सोनी 600 आ गए, प्रॉफिट बुक करे कि नहीं करे, आपने कहा नहीं 610 पे बनो। अब आपके पास मैं एक और ऑप्शन दे दिया नीलेश ने भी, वो ये कह रहे हैं कि आपको अगर ऐसा लगता है ना तो आप 610 की कॉल ले लो, वो भी रिस्क रिवॉर्ड आपको अच्छा दे रहे हैं और 20,000 तक का प्रॉफिट है, 10,000 तक का लॉस होगा। तो ये दोनों लोग अलग अलग हाउसेस में काम करते हैं, लेकिन अप्रोच एक ही है, आपका फ़ायदा आप तक पहुंच जाए कैसे न कैसे करके। और हमारी कोशिश भी ये होती है कि आप तक वो सारी चीज़ें ले आएँ ताकि आपको ज़्यादा मेहनत ना करनी पड़े और आराम से तसल्ली से आपको प्रॉफिट हो जाए। नीलेश बहुत शुक्रिया, thank you very much. Soni आपका भी शुक्रिया। सोनी ने पहले राउंड का प्रॉफिट कराया, नीलेश आगे का बैटन पकड़ रहे हैं और हो सकता है उम्मीद करता हूँ कि अच्छे प्रॉफिट आपको ऑप्शंस के अंदर मिल जाएंगे। Nilesh thank you very much आज का ट्रेड बताने के लिए। एक स्टैंडर्ड डिस्क्लोजर भी है, सेबी के बिहाफ से भी मैं बता रहा हूँ, इसमें 10 में से 9 लोग डेरिवेटिव्स में इसलिए लॉस कर जाते हैं क्योंकि वो ऑप्शंस ले तो लेते हैं लेकिन वो काटते नहीं जब स्टॉप लॉस कटे तो काटते दीजिए, नहीं तो ये पूरा पैसा एक ही दिन में साफ करने की कैपेसिटी भी रखता है। ठीक, तो ये एक स्टैंडर्ड डिस्क्लोजर भी है।
बिल्कुल। और डिम्पी लगातार हम लोग जो है ना बजट पे एक्सक्लूसिव खबर बता रहे थे। थोड़ी देर पहले हमने इंफ्रा की खबर की बात की, तमाम इंफ्रा स्टॉक्स में तेजी है। अब एक एसीजी जेट को लेकर एक्सक्लूसिव खबर जो कल आप रात में चर्चा कर रहे थे मीटिंग में कि इस पर कुछ बड़ी खबर आने वाली है, पूरी खबर समझते हैं तुरंत।
हम्म, हाँ,
हमारे साथ जो है राजेश सिंह जुड़ चुके हैं, सीनियर एडिटर है ET Now Swadesh के, और बजट और सरकारी कंपनियों के बारे में इनसे बेहतर कोई नहीं जानता है।
हम्म हम्म।
राजेश सर, क्या है एसईजेड को लेकर क्या बड़ी खबर? और गुड मॉर्निंग।
गुड मॉर्निंग मनीष। देखिए एसईजेड में सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये था कि एसईजेड लगभग 20-25 सालों से बनाए गए थे एक्सपोर्ट प्रमोट करने के लिए, लेकिन उस हिसाब से इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं बने, यानी एसईजेड को कनेक्टिविटी नहीं मिला, चाहे वो पोर्ट कनेक्टिविटी हो या रोड कनेक्टिविटी हो। तो अब हालत ये हो गए हैं कि एसईजेड में यूनिट्स तो लग गए हैं लेकिन उनको एक्सपोर्ट ऑर्डर्स नहीं मिल रहे हैं। ऐसे में अब सरकार क्या ये रही है कि उनको डोमेस्टिक इंडस्ट्री में बेचने के लिए अलाउ किया जाए और उसके लिए इंसेंटिव पे इंटेंसिव दिया जाए। पहले बात हो रही थी कि एक नई बिल लाई जाएगी, देश बिल, जिसके तहत ये किया जाएगा, लेकिन फिर उसे ड्रॉप कर दिया गया। अब हमें ये सूचना मिल रही है कि शायद बजट में सरकार ये अनाउंस करे कि एसईजेड को प्रमोट करने के लिए उनको जो टैक्स इंसेंटिव दिए गए थे, अगर वो टैक्स इंसेंटिव सारे लौटा देते हैं, सरकार को वापस कर देते हैं जो टैक्स की छूट दी गई थी, तो उन्हें डोमेस्टिक मार्केट में अपने प्रोडक्ट को बेचने की छूट दे दी जाएगी। तो जो एसईजेड में प्रोड्यूस हो रहे हैं प्रोडक्ट्स, उन्हें डोमेस्टिक मार्केट में बेचे सकेंगे और उनकी कॉन्टिन्यूटी रहेगी। उनको आपको याद होगा कि पिछले महीने ही 6 दिसंबर को सरकार ने एक ये भी नोटिफिकेशन निकाला था कि एसईजेड में जितने भी कमर्शियल यूनिट्स हैं उनको डोमेस्टिक मार्केट के लिए, डोमेस्टिक इंडस्ट्रीज के लिए, डोमेस्टिक यूज के लिए भी रेंट पे देने की छूट दे दी गई थी। क्योंकि अगर आप देखिए तो 81% जो नॉन एसईजेड के थे वो भरे थे, लेकिन 93% खाली थे कमर्शियल स्पेस से। तो इससे काफ़ी फायदा उनको हो रहा है कि उनको अब रेंटल इनकम आने लगा है। अब अगर ये कर देते हैं कि वो डोमेस्टिक मार्केट में अपने प्रोडक्ट को बेचने भी लगे तो उन्हें डबल फायदा होगा और वो अपने प्रोडक्शन को बढ़ा सकते हैं और एसईजेड को एक सस्टेनेबल लेवल पे लाया जा सकता है। फिलहाल एसईजेड में जो इन्वेस्टमेंट हुए हैं उसके हिसाब से उनको, उन कंपनियों को रिटर्न नहीं मिल पा रहा। मनीष।
ये ये बात राजेश सर आपने बिल्कुल ठीक की। मैं आपको ना एक सिर्फ एक चाइना का एग्जांपल दूँ। चाइना में भी ना एस का कल्चर है मनीष, राजेश सर भी अच्छे से जानते हैं।
हम्म
उन्होंने उसी एस के कल्चर से अपने अपने एरियाज़ को ना बहुत अच्छे से प्रमोट किया है।
डेवलप किया,
ऐसा नहीं है कि इंडिया में प्रमोट नहीं हो सकता, हो सकता है। कई बार क्या होता है कि समय आता है हर चीज़ का। मेरे को लग रहा है कि एस को लेकर सरकार बहुत गंभीर है और राजेश सर की बात सुन के मेरे को ऐसा भी लग रहा है कि इसका कोई ना कोई निवारण निकाला जाएगा। देखो, या तो आप ज़मीनों का वापस वापस कैलकुलेशन डालो, या तो आप जो हो गया है उसको और ठीक करो। ज़्यादा आसान तरीका है कि जो हो गया उसको ठीक कर दो, तो वही हो सकता है आगे चल के हो।
ठीक है,
जैकॉप उसमें से एक और शेयर है। और जैकॉप मैं इसलिए नहीं बता रहा कि एस वाला मामला इसके साथ जुड़ा हुआ है, जैकॉप इसलिए भी बताना चाहता हूँ क्योंकि नवी मुंबई के अंदर जिस तरह की डेवलपमेंट हो रही है और उस तरह के एरिया को जिस तरह से कनेक्ट किया जा रहा है ना, ये सारी की सारी कंपनीज अपने आप में ना री रेटिंग के कैंडिडेट बन जाते हैं। तो राजेश सर बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच. पहले तो एस वाली खबर बताने का, और दूसरा जैकॉप धीरे धीरे करके अब ऊपर भी आ गया है, करीब एक परसेंट तो ऊपर हो ही चुका है। आगे बढ़ते हैं, एक जरा टेक्निकल कॉल ले लेते हैं। प्रशांत भी हमारे साथ आ गए। प्रशांत जी, आज को मैं आपको सुबह सुबह ढूंढ रहा था, आप आए, आपसे एक बात क्वेश्चन हुआ, फिर आप चले गए, कहाँ गए थे सर आप?
जी डिम्पी जी कुछ काम से ब्रेक लिया था, अभी मैंने फिर से ज्वाइन कर लिया है, सॉरी बोलिए।
ठीक ठीक है ना सब कुछ बढ़िया ना, सब कुछ घर में परिवार में सब ठीक है ना सर?
जी जी बिल्कुल, जी जी ऑल ओके, जी ऑल ओके ओके।
ठीक, ग्रेट सर। अब मेरे को ना सर आपसे दो क्वेश्चन पूछने हैं, क्योंकि मैं थोड़ा समय भी आपसे ज़्यादा लूंगा, आपसे मैं पहले बात नहीं कर पाया। एक तो पहले मेरे को ना जैकॉब के बारे में जरा आप बता दो, ये आपको शेयर ठीक लग रहा है क्या? और उसके बाद फिर मैं आपकी ट्रेडिंग कॉल्स पता करता हूँ।
जी डिम्पी जी यहाँ पे मैं थोड़ा सा वेट करूंगा। अभी करंटली हम तीन सौ पिचासी, थ्री एटी फाइव पे ट्रेड कर रहे हैं। ये स्टॉक 390 के ऊपर सस्टेन करे, एक दिन का क्लोज बेटर होगा 390 के ऊपर, तभी इसको लेना चाहिए। इसकी वजह क्या है, तो ये पिछले कुछ दिनों से लोअर टॉप्स लोअर बॉटम्स बना रहा है, तो ये 390 के ऊपर क्लोज हो जाए तो 20 दिनों के एवरेज के ऊपर भी आएगा, तो मैं थोड़ा वेट करूंगा 2% मूव के लिए। और 390 के ऊपर मेरी इसमें सलाह होगी कि इसको बाय करना चाहिए। स्टॉप लॉस होगा हमारा 375, 375, और वहां से आप कंफर्टेबली 425 तक के टारगेट देख सकते हो।
जैकॉब आपने बता दिया सर, और ऑलरेडी जैकॉब देखिए आप जब भी हमने एस वाली जो खबर आपके सामने, देखिए मैं एक और चीज़ आपको क्लियर कर देता हूँ, आप ना अपने वित्तीय सलाहकारों से पूछते रहिएगा। देखिए हम तो आपको ना बहुत सारे मेहमानों से बहुत सारे शेयर बताएंगे, पता भी करवाएंगे। आप ना अपने कन्विक्शन के हिसाब से, वैल्यू के हिसाब से, अपना कंफर्ट के हिसाब से आपका भी भागीदारी होना ज़रूरी है। अगर आप हैं तो बिल्कुल ठीक है। और स्टैंडर्ड डिस्क्लोजर भी है, जो रिपोर्ट्स आ रही हैं कई बार सोर्स बेस्ड होती हैं बजट से पहले, तो हम ये आपको बता दें सोर्स बेस्ड इंफॉर्मेशन थी हमारे पास। और इसका ना एक ट्रिगर कैसे हुआ, कल ना कॉमर्स सेक्रेटरी ने एक जगह पर बयान दिया, वहाँ से ट्रिगर हुआ है कि हाँ एस वाला कुछ मामला सरकार गंभीरता से ले सकती है और सरकार इस पर बात करेगी। देखते देखते दो परसेंट ऊपर है, सात रुपये चल चुका। जब हमने कार्यक्रम की शुरुआत की थी ज़्यादा नहीं था ये।
और डिम और डिम्पी जरूरी नहीं है कि हर बार ऑप्शन का ट्रेड किया जाए, कैश में भी एक से बढ़कर बढ़कर एक शेयर निकलते हैं जिसमें अच्छे जहाँ
देखो मार्केट ना बटा हुआ है ना मनीष जी, ऑप्शंस का ट्रेड है आपके पास, न्यूज़ का ट्रेड है आपके पास, अर्निंग्स का ट्रेड है आपके पास, वैल्यूएशन का ट्रेड है आपके पास, डिस्काउंटिंग का ट्रेड है।
जहाँ मौका मिले अपना
तो जहाँ जहाँ आपको चीज़ें मिलती हैं वहाँ आप करो।
मौका मिला
आप देखो इसकी और पीयर कंपनीज भी सारी ऊपर जा रही है।
सब में खरीदारी आ गई, सब में तेजी आ गई।
तो ये है, आप, मैं ये नहीं कहता कि आप सभी शेयर्स लो, मैं ये कहता हूँ कि जहाँ आपका आपका कन्विक्शन बैठता है वो ज़रूर लो, है ना।
लो
तो अब आते हैं जरा प्रशांत पे वापस से। प्रशांत जी जरा मेरे को अपने आप ओपनिंग के ट्रेड बता दीजिए, आपने बाजार खुलने के बाद जो देखे हैं।
डिम्पी जी एक स्टॉक जो मुझे लग रहा है अगले कुछ दिनों के लिए और कुछ इनफैक्ट महीनों के लिए पोजिशनली लेना चाहिए वो होगा आरसीएफ। यहाँ पे स्टॉप लॉस रखेंगे स्पॉट क्लोजिंग 165, 165, और मैं 220 तक के टारगेट्स एक्सपेक्ट कर रहा हूँ, हायर एक्सपेक्ट कर रहा हूँ, बट फिलहाल रिस्क रिवॉर्ड के हिसाब से 220 का टारगेट मान के चलेंगे। और नेक्स्ट पिक मेरा एक इनिशियली सुबह के लेवल में था शॉर्ट टाटा केम पे 1025 के स्टॉप लॉस से, बट अभी वो रिस्क रिवॉर्ड जस्टिफाई नहीं कर रहा है तो इसको छोड़ना चाहिए, ऑलरेडी ये नीचे आ चुका है।
आते हुए टाटा कैम का कुछ फटाफट अब जो है कुछ रैपिड फायर राउंड करते हुए वापस से महानगर गैस लिमिटेड देखिए एक शानदार मजबूती देखने को मिली है, दिन के ऊपरी स्तर के आसपास शेयर पहुंच रहा है। क्या राय होगी आपकी शेयर पे?
कुछ
जी देखिए एमजीएल अच्छा खासा अपमूव है, कहीं भी कोई स्टॉक को लगता हुआ नहीं नजर आया मेरे हिसाब से। यहाँ पे लॉन्ग पोजीशन है तो बने रहें, नहीं है तो बिल्कुल क्रिएट करें। 1440 और 1470 के दो लेवल्स के लिए, और जो स्टॉप लॉस है ये 1385 के पास लेके चलें।
तो यहाँ बने रहिए, मजबूती देखने को मिल सकते हैं। वाटर विभाग में देखिए वहाँ मजबूती देखने को मिली, करीब चार परसेंट की मजबूती के साथ ये कारोबार कर रहा है। सुबह का मजबूत खुला और वहाँ से धीरे धीरे जो है इसमें तेजी बढ़ती हुई जा रही है। क्या राय होगी शेयर पे कुछ?
मनीष एक सेकंड होल्ड करिएगा प्लीज। हाँ जी, देखिए यहाँ पे मुझे लग रहा है प्रेशर है, बना हुआ रहेगा। 20 डे मूविंग एवरेज के नीचे ट्रेड कर रहा है, तो आई थिंक 635 जब तक नहीं क्रॉस होता इस स्टॉक को वेट एंड वॉच लिस्ट पर रखें। बियॉन्ड that we'll see, एक बार जब ये स्टॉक क्रॉस करेगा उस लेवल को फिर देखेंगे क्या करना है।
आते हुए सीधे थे वाटर विभाग पे। पीवीआर में देखिए आज मजबूती देखने को मिल रही है वापस से करीब डेढ़ परसेंट की मजबूती के साथ ये ट्रेड कर रहा है पीवीआर। क्या आपको लग रहा है खरीदारी करनी चाहिए यहाँ पे?
नहीं, मेरे हिसाब से इसे अवॉइड करें, ये डेड कैट बाउंस हो सकता है, काफी ओवरसोल्ड टेरिटरी में चला गया था स्टॉक, तो पीवीआर मेरे लिए फिलहाल अवॉइड है।
तो पीवीआर आपके लिए सीधे तौर पे अवॉइड है, जिसमें कि अभी के लिए आपको इसमें दूर रहने की सलाह है। बजट की तरफ हम बढ़ रहे हैं, एक, एक सेक्टर है जिसके लेकर बहुत ज़्यादा उम्मीद की जा रही है, उसमें हमने देखा कि तेज़ी देखने को मिली, अब थोड़ा धीमापन है। एच एल देखिए डिफेंस स्टॉक्स में, इसमें आज थोड़ी हल्की वापस से खरीदारी लौटती हुई दिखी। जब हमने देखा था कुछ स्टॉक्स में पिटाई हुई थी सरकारी कंपनी में, तो उसमें एच एल भी था, वापस से मोमेंटम इसमें जनरेट हो रहा है। क्या आपको लगता है इसमें किसी को खरीदारी करनी चाहिए इस लेवल पे?
हाँ, बिल्कुल, बट मेरे हिसाब से यहाँ पे थोड़ा पोजिशनल बेट लेके चलना चाहिए। स्टॉक ने एक ब्रेकआउट दिया, फिर कंसोलिडेशन मोड में गया है, तो मेरे हिसाब से यहाँ पे एक पोजिशनल बेट अगर कोई लेके चल सकता है तो बिल्कुल यहाँ पे 3100 तक के लेवल्स के लिए you know एक पॉजिटिव व्यू बनता है। किसी भी तरीके का कोई डिप आता है स्टॉक में तो वो एक अक्यूमुलेशन अपॉर्चुनिटी होगी। 2850, 2800 तक भी स्टॉक में अगर नीचे गिरावट मिलती है तो मेरे हिसाब से अक्यूमुलेट करना चाहिए। तो ये बाय ऑन डिप्स का कैंडिडेट है and it's more of a positional candidate. और अपसाइड पे मैं 3100 और उसके ऊपर के लेवल्स देखता हूँ आने वाले कुछ महीनों में।
ठीक है, देखते ही देखते निफ्टी के अंदर 234 पॉइंट की तेज़ी हो चुकी है और हमने आपको 200 पॉइंट पे भी कहा था कि एक बार ट्रेलिंग स्टॉप लॉस लगाओ, वॉल्यूम मत बढ़ाओ। अगर आप वॉल्यूम बढ़ाओगे ना तो फिर आपका पैसा जल्दी टिकेगा नहीं, फिर आप बोलोगे मैंने को निकलना है बाहर। तो आपने जो 20% आज लिया है ना उसका अच्छे से फ़ायदा उठाओ। 80 पॉइंट पे आज गैप के साथ खुला था और अभी 236 पॉइंट पे है। ये कवरिंग का पहला साइन होता है। ट्रैप हो गए, फिर वो जोर मारते हैं, फिर आप पकड़ते हो, फिर जोर मारते हैं और जीत जाते हो। जरा बैंक निफ्टी दिखाओगे आप, ऑलमोस्ट इसमें 25 पॉइंट दूर रह गए हैं। वो जो पैंतालीस पाँच सौ के मैं जिक्र आपसे मनीष जो कर रहा था, आप देखो 475 पे हम आ गए, ऑलमोस्ट हाई है, 600 पॉइंट ऊपर है।
बिल्कुल।
बैंक निफ्टी का अफेक्ट थोड़ा डिले आएगा, आना भी चाहिए।
पैंतालीस तीन सौ के आसपास हमेशा हाँ।
आप जो चीज़ अति करोगे ना, अति जल्दी चलाओगे, अति जल्दी कवरिंग कराओगे, वो खतरनाक है। आप पकने दो अच्छे से, उसके बाद जब पक जाएगा फिर आप उसके बाद एंटर करना। और मैं फिर से बोलूँगा कि पैंतालीस पाँच सौ, इक्कीस पाँच सौ, जिनके भी लग रहा है कि प्रॉफिट्स हो गए उनको फ्री होना है, वो फ्री हो जाएं। नए टारगेट छियालीस हज़ार के बैंक निफ्टी के होंगे और इक्कीस आठ सौ के निफ्टी के होंगे, लेकिन वो कंडीशन अप्लाइड है, आपको ट्रेलिंग स्टॉप लॉस के साथ बढ़ना है ताकि आप कमा के ही निकलो, घाटा तो हो ही नहीं। ठीक है, ये पॉइंट मेरे को नोटिस करवाना था। एक काम मैं आपको और नोटिस करवाना चाहता हूं, वो वॉलेटिलिटी इंडेक्स दिखाओ जरा, विक्स दस परसेंट ऊपर है, बाजार चल रहा है। एथिकली एकेडमिकली ये होना चाहिए कि विक्स को टूटना चाहिए, विक्स तो दस परसेंट ऊपर है। ये शॉर्ट कवरिंग पे भी आता है और कई बार नई सीरीज में आप जब बहुत ज़्यादा शॉर्ट्स लेके आते हो ना, तो उसको कवरिंग में भी विक्स की वजह से ऊपर आना पड़ता है, तो वो कवरिंग विक्स करवा रहा है आपका। आज का मैं बोलूँगा जो सुपरस्टार HDFC रिलायंस तो है ही है, दिखाओ जरा एक बार HDFC और रिलायंस को दोनों को, ये तो है ही है। और जो तीसरा छुपा रुस्तम है जो बाजार में शॉर्ट कवरिंग का ट्रिगर को दबा रहा है, उसका नाम है इंडिया विक्स। आज इंडिया विक्स आपकी हेल्प कर रहा है अपने नेचर को बदल के, क्योंकि शॉर्ट्स जो आ गए थे नई सीरीज में उसको कवरिंग करवा के, अगर ये दस परसेंट नहीं होता कवरिंग आती ही नहीं, बहुत स्पीड से नहीं आती। खैर हम।